अगमेंडीनो अगमेंडीनो दे ग्रेटिस सेल्स्मेन इन दे वर्ल्ड के बेस्ट सेलिंग लेखक दुनिया का सबसे महान चमतकार करोडो लोगों ने औग मेंडिनो के क्लासिक The Greatest Salesman in the World की प्रसंसा की है मेंडिनो के इस नई पुस्तक में इस्वर का संदेश है आपके नाम कहानी आसान परंदु दमदार है यह आपके विचारों और कारियों को प्रभावित करेगी सुरू से आखरी तक आपके दिल को छूलेगी और लंबे समय तक आपको याद रहेगी आप कभी नहीं भूलेंगे चार आसान नियमों को जो आपको बताएंगे कि आप अपने जीवन में किस तरह चमतकार कर सकते हैं काच के जेरेनियम को जो आपका दिल तोड़ देगा कूडे घर में बने पारकिंग स्थल को जहां मेंडीनों का जीवन और आपका जीवन दुबारा सुरू होता है उस रैग पिकर को जो इनसानों को तब तक बचाता है जब तक उन्होंने बचने की उम्मीद छोड़ दी है इस रहश्य को कि आप अपना खोया हुआ आत्मगौरब को हासिल कर सकते हैं दुनिया का सबसे महान चमतकार ओग मेंडीनों आज दुनिया में सबसे अधिक पढ़े जाने वाले प्रेणा दायक और सेल्फ एल्फ लिखकों में से एक है उनकी 14 पुस्तकों की 18 भासाओं में धाई करोड से अधिक प्रतियां बिख चुकी है हजारों लोगों ने ओग मेंडीनों को इस बात का स्रे दिया है कि उन्होंने अपने जादूई सब्दों से उनके जीवन में चमतकार कर दिया और उनके जिंदगी बदल गई नॉनमेन विंसेंट पील ने कहा है एक पुस्तक जो हर पढ़ने वाले के दिल और दिमाग को बुलंदियों तक ले जाएगी महान प्रिनादयक लेखक आपको अपनी महानतम कहानी सुनाते हैं एक अद्वुत कहानी जो आपको बांधे रखती है या आपको सुख और सफलता के रोमान्चक नए रहस बताती है दुनिया का सबसे महान चमतकार लेसन वन पहली बार मैंने उसे कब देखा? जब वो कबूतरों को दाना डाल रहा था वैसे देखा जाए तो परुपकार के इस साधारन से काम में कुछ भी औसाधारन नहीं था बहुत से बुड़े लोग सैन फ्रांसिसको के घाट पर या बॉस्टन में, कॉमन में या टाइम स्क्वेल के फुटपात पर और हर सहर के दरसनी इस्थानों पर कबूतरों को दाना डाला करते हैं परुंतों ये बुड़ा आदमी ऐसा उस समय कर रहा था जबकि बर्फ का तुफान कहर डा रहा था अपनी कार के रेडियो पर मैंने मौसम विभा के यह रिपोर्ट सुनी कि सिकागो और उसके आसपास के इलाकों में रिकॉर्ट और 26 इंच बर्फ गिर चुकी है मैंने उसे पहले बार तब देखा जब मैं अपनी कार के डगमगाते हुए पिछले पहिये के साथ पारकिंग स्थल के तरफ जाने की कोशिस कर रहा था जो मेरे ओफिस के पिछवाडे में था वो तुफानी भर्फ में ऐसे खड़ा हुआ था जैसे उसे खबर ही न हो वो बड़ी तनमैता के साथ अपने भूरे थैले में से ब्रेड के टुकड़े निकाल कर चिरियों के जुंड के सामने डाल रहा था चिरियों का जुंड उसके घुटनों तक के फौजी ओवरकोट के चारों तरफ मंड़ा रहा था मैंने उसे आवाज करते विंसिल्ड वाइपर्स के बीच से देखा जब मैंने अपनी थुड़ी को स्टेरिंग वील पर टिका लिया मैं उस समय अपनी कार का दरवाजा खोलने के हिम्मज जुटा रहा था क्योंकि बाहर वर्फ का जूरदार तुफान था पार्किंग का गेट खोलने के लिए मुझे नीचे उतरना ही था उस बुड़े आदमी को देखकर मुझे सिंट फ्रांसेस के मूर्दिया याद आ गई जो अकसर दुकानों में रखी रहती है बर्फ उसके कंदो तक के बालों को पूरी तरह ढग चुकी थी और उसकी दाड़ी में भी घुश चुकी थी उसकी भावों में भी बर्फ के टुकडे फसे हुए थे जिसकी वज़ा से उसके सामले नयन नक्ष को और भी उभर रहे थे उसके गले के चारों तरफ एक चमड़े के रसी थी और इससे लटकता हुआ एक लकड़ी का क्रॉस था जब वो चिडियों को दाना डालता था तो उसका क्रॉस इधर से उधर जूलता था उसकी बाई कलाई में एक कपड़े के रसी बंधी थी जिसका दूसरा चोड उसके बुढ़े कुट्टे के गले में बंधा था बर्फ कल दोपर से गिर रही थी जब मैंने बुढ़े आदमी को देखा तो उसके चहरे पर मुस्कान खिल गई और वो चिडियों से बाते करने लगा मैंने मौन सहानुभुती से अपना सिर हिलाया और दरवाजे के हैंडल के तरफ अपना हाथ बढ़ाया घर से ऑफिस तक की 26 मिल लंबी यात्रा में मुझे तीन घंटे लग गये थे अंगिनत रुके हुए ट्रकों और कारों को पार करते हुए आखिरकार मुझे विन्थ्रॉप स्ट्रिट तक पहुचा ही दिया यह पागलपन ही था कि मैं ऐसी सुबह को भी अपनी काम पर जानी की कुसिस करूँ परंतु पिछले तीन सब्ता से मैं अमेरिका का टूर कर रहा था और अपनी पुस्तक दे ग्रेटेस सेल्समेन इन दे वर्ल्ड को प्रमोट कर रहा था इसके अलावा मैंने रेडियो और टेलिवीजन के 49 कारेक्रमों में तथा दो दर्जन अखबार वालों को दिये इंटर्व्यू में लोगों को बताया था कि लगन सफलता के सबसे महत्वपून रहसियों में से एक है इसी वज़ा से मैंने ठान लिया था कि मैं प्रकृति के क्रोध के सामने भी हार नहीं मानूँगा यहीं नहीं आने वाले सुक्रवार को Board of Directors की मीटिंग भी थी Success Unlimited Magazine के President होने के नाते मुझे इस सोमवार और इस सब्ता के हड अपने पिछले साल का लिखा जोखा तयार करना था और हड डिपार्टमेंट के प्रमुक के साथ मिलकर अगले साल के प्रोजेक्शन तयार करने थे मैं तयार रहना चाहता था जैसे कि मेरी आदत थी ताके जब मैं Board Room की लंबी टेबल पर बैठा हूँ तो कोई भी और प्रत्यासित सवाल मुझे परिशानी में न डाल सके पार्किंग स्थल एक उजड़े हुई जगह पर था और इसका हुलिया हर 24 घंटे में दो बार बदलता था साम और रात को यहां पर ऐसी गारियां आती थी जिने कोई भी समझदार सेकेंड हैंड कार डिलर ततकाल बीच देता इन कारों के मालिक इस्थानी अपार्टमेंट में रहते थे और उनके पास इस सक्री सड़क पर पार्किंग की कोई दूसरी जगह नहीं थी हर सुबह यह सभी कारे एक साथ बाहर निकलती और इस्थानी और आसपास की फैक्टरियों के तरफ चल पड़ती थी उनकी जगह पर मर्सिटीज, कैडिलेक, कावरवेट्स और बीम डबलू जैसी सांदार कारे आ जाती थी जिन में वकील, डॉक्टर और लॉयल यूनिवर्सिटी के विद्यारती इस सहर में अपने बिजनस के लिए आते थे सच कहा जाए, तो यह पार्किंग स्थल एक बद्नुमा दाग था, जो उस इलाके में रहने वाले हर नाग्री के मुँपर तमाचे की तरह था मैं पिछले कई सालों से वहाँ अपनी गारी पार्क कर रहा था, परन्तु मैंने कभी नहीं देखा कि किसी परोसी ने यहां का कचरा साफ करने की पहल की हो यहां पर पड़े रदी अकबार, तीन के डिब्बे और खाली सराब की बोतलों के धेर चारी बिमारी के छोटे पहाडों की तरह बढ़ रहे थे सिर्फ एक वज़े से यहां पारकिंग अस्थल काम का था, इसलिए क्योंकि इसके आसपास 10 ब्लॉक दूर तक दूसरा कोई सारवजनिक पारकिंग अस्थल नहीं था परन्तु आज यह उतना बुरा नहीं लग रहा था आज पार्किंग स्थल के सारे पाप टीम फूट बर्फ के नीचे दफन हो गए थे और इसे देखकर मुझे कैलिफोर्निया का पैसिफिक ग्रव बीच याद आ गया जहां कल तक जो कारे कहलाती थी आज वे बर्फिले टापो के तरद दिख रही थी जाहिर था आज इस रिलाके का कोई भी आदमी नौकरी करने के लिए नहीं गया था सब वे यहां आए होंगे और उन्होंने अपनी दफन होई कारों को देखा होगा और इसके बाद या तो वे बस से अपने काम पर गए होंगे या फिर वे वापस विस्तर में घुज गए होंगे पार्किंग स्थल का प्रवेश दवार दो खंबो के बीच था जो एक दूसरे से नौ फूट की दूरी पर थे दूर पर एक बड़ा सा लोहे का बार गेट रखा हुआ था पार्किंग स्थल पर जाकर अपनी कार पार करने के लिए आपको इस गेट को उठाना होता था और इस गेट को उठानी के लिए आपको सफेद धादू के बक्से में दो quarter के सिक्के डालने पड़ते थे सिक्कों के अंदर पहुंचते ही gate अपने आप उठ जाता था और आप अंदर दाखिल हो जाते थे फिर कार के पहिये के गुजरते समय किसी तरह का यांत्रिक संदेश मसीन तक पहुंचता था और gate अपने आप बंद हो जाता था पार्किंग स्थल से निकलते समय भी आपको दो और quarter की जरूद परती थी यदि आप रोज चार quarter डालने के जंजट से बचना चाहते थे तो आपको 20 डॉलर परती माँ पर एक विशेश शावी मिल जाती थी इस शावी को एक पीले बक्से में डाल लगाते ही गेट खुल जाता था कबूतरों को दाना खिलाने वाले वृद आदमी की तरफ से ध्यान हटाने के बाद मैंने गलव कंपार्टमेंट से अपनी गेट की निकाली बर्फ मेरी कार के दरवाजे के निचले हिस्ते से उपर तक आ चुकी थी इसलिए मैंने जमी हुई बर्फ को धक्का दिया और अन्मने धंग से बाहर निकला ततकाल मुझे इस बात का एहसास हो गया कि मैं मूर्ख था क्योंकि ऐसे बुरे मौसम में भी मैंने लो कट वाले खुले जूते पहने थे बुरे आदमी ने दाना खिलाने के काम को थोड़ी दिर रोक कर मेरी तरफ दिखा और फिर हाथ हिला दिया कुत्ता भी एक बार भौका और फिर अपने मालिक के समझ में ना आने वाले सब्दों को सुनकर खामोस हो गया मैंने उसके तरफ सिर हिलाया और एक ठके हुई मुस्कुराहट दी बर्फ गिरने के सूर में मेरी गुड मॉनिंग अजीब सी लग रही थी बदले में मैंने जो आवाज सुनी वा अब तक की मेरी सुनी हुई सबसे गहरी और दमदार आवाज थी ऐसा लग रहा था जैसे वा आवाज आसपस की इमार्दों से गुंच कर वापस लोट रही हो एक बार जब डैनी थामस रेडियो कमेंटेटर पॉल हर्वे से मिलें तो डैनी ने कहा था आपको इस्वर की तरह होना ही चाहिए क्योंकि आपकी आवाज इस्वर जैसे लगती है इस आवाज को सुनकर मुझे अपने मित्र पॉल की आवाज कोरस में गाने वाले किसी बच्चे की आवाज की तरह लगी इस सुन्दर दिन में मैं आपका अभिवादन करता हूँ उसके सब्दों को काटने की ना तो मुझ में सकती थी ना ही इच्छा मैंने पीली बक्से में अपनी चाभी घुमाई जब तक की मसीन चालू नहीं हो गई इसके बाद मैं आधा सोता और आधा जागता हुआ अपनी कार के तरफ बढ़ा मेरी पीछे मैंने सुना कि हज्जारों सुभों के तरह गेट की खुलने की आवाज आ रही थी तक के मेरी कार अंदर दाखिल हो सके परनतु जब मैं अपनी कार में बैठा और गेर बदलकर पार्किंग इस थल में जमी गहरी बर्फ में गारी अंदर ले जाने के कोशिस की तो गेट तेज आवाज के साथ वापस बंद हो चुका था मैंने कुन्ठा के साथ आ भरी अपनी कार को फिर पीछे किया और कार का दरवाज़ा एक बार फिर खोल कर ठंडी बर्फ में एक बार फिर पीले बक्से की तरफ गया और अपनी चाबी को फिर से घुमाया गेट एक बार फिर उठा परन्तु आदा उठकर ही वह फिर से गिर गया अधीर होकर मैंने एक बार फिर चावी घुमाई इतनी तेजी से कि वह लगबब तूठी गई परन्तु फिर वही हुआ ऐसा लग रहा था जैसे बर्फ गिरने की नमी से कोई वायर सौट हो गया था अब मैं अपनी कार को पार्किंग इस्थल तक नहीं ले जा सकता था और अगर मैं इसे सडक पारी खड़ी रहने देता तो यह तैथा कि ट्राफिक पुलिस वाले इसे उठा कर ले जाते मैं वहीं खड़ा रहा मेरे घुटने तक बर्फ थी और मैं अपनी आखों से बर्फ के टुकड़े को साफ करते हुए इस मुर्खतापून यात्रा के लिए खुद को कोश रहा था इस समय मैं लगन के महत्व के बारे में अपने लिखी और कही तमाम बातों पर संका कर रहा था तब ही कबूत्रों को दाना डालने वाला अजनबी ने मेरे आत्मद्या के विचारों में बाधा डाली मैं आपकी मदद कर सकता हूँ इस आवाज में कुछ अजीब सी बात थी इसमें सचे दिल से मदद का प्रस्ताव भी था और एक तरह का आदेश भी छुपा हुआ था वो मेरे करीब आया और मैंने उसके चहरे को गोर से दिखा उसका चहरा दुबला था चहरे पर समय की रिखाएं साफ जलक रही थी और उसकी आँखे बड़ी और भूरी थी वो अलगवक साथ फुट लंबा होगा क्योंकि मेरी लंबाई भी कम नहीं है मैं मुस्कुराया और अबराहम लिंकन के तरह दिखने वाले इस अदमी के तरफ देखकर अपने कंधे उचका दिये धन्यवाद पर मुझे नहीं लगता कि हम कुछ कर सकते हैं उसकी आँखों और चहरे पर एक गर्म और नम्र मुस्कान आ गई जैसे कि मैंने किसी इनसान के चहरे पर आज तक नहीं देखी थी फिर उसने जिद्धी गेट की तरफ इसारा करते वे कहा या कटिन नहीं होगा आप एक बार फिर से चावी को बकसे में घुमाईए जब गेट उठेगा तो मैं इसके नीचे पहुंच जाऊंगा इसके बाद मैं इसे अपने हाथों से पकड़ लूँगा और तक तक पकड़े रहूँगा जब तक कि आपकी कार ना बुजर जाए फिर मैं इसे नीचे रख दूँगा या केट बहुत भारी है उसकी हाँसी पूरे पार्किंग इस्थल में गूंच गई मैं बुढ़ा जरूर हूँ परन्तो मुझ में अभी बहुत जान बाकी है और वैसे भी अपके समस्या को हल करने के लिए हमें अपनी तरफ से पूरी कोशिस करना चाहिए कारलायल ने लिखा है कि हर महान काम पहले असंभव न जराता है कारलायल हाँ कारलायल थामस कारलायल 19 सदी के अंगरीजी साहित के निबंधकार मुझे यकीन नहीं हो रहा था मैं बर्फीले तुफान में खड़ा था बर्फीली हवाए मेरे चेहरे को चीरती हुई जा रही थी मेरे पैर बर्फ से धसे हुए थे और लपब जम से गए थे मेरा पूरा हुलिया किसी हिम पुरुष की तरह हो रहा था जबकि 70 साल का लंबे बालो वाला हिप्पी मुझे अंगरीजी साहित पर लेक्चर दे रहा था मेरे पास दूसरा कोई चारा भी नहीं था मैं अपने विकल्पों पर चिंतन करने का बहुत बड़ा पच्छधर हूँ परन्तो मैंने यह भी सीखाये कि कई बार और कई परिस्थितियों में आपके पास विकल्प होते ही नहीं है मैंने धीमी से धन्यवाद दिया और इंतजार किया बुढ़ा आदमी फेंस के पास गया और अपने कुट्टे को वहाँ पर बान दिया फिर वो मेरे पास लोटा और सिर हिला कर मुझे इसारा किया लगवग सम्मूहित होकर मैंने उसके मौन आदेश का पालन किया और अपनी चावी को बॉक्स में घुमाया गेट बार आवाज करती हुई उपर की तरफ चल पड़ी इसी समय बुड़ा आदमी इसके नीचे पहुँच गया और जैसे ही गेट बार नीचे की तरफ आने लगी उसने इसे कसकर पकड़ लिया अगले कुछ मिनुटों में क्या हुआ इस बारे में मुझे ठीक से पता नहीं है हलाकि मैंने अक्सर याद करने की कोसिस की है साथ मैं जल्दबाजे में किये गए हलके नास्ते और लंबी यात्रा की कीमत चुका रहा था मुझे चकर से आ रहे थे और मेरी आँके चकरा रही थी जैसे किसी ने मेरे पढ़ने के चसमे के उपर वैसलिल की परत लगा दी हो हर चीज धून भी नजर आ रही थी जब मैं अपने सामने खड़े अजनमी पर नजरे जमाने की कोसिस कर रहा था तो मेरे सरीर में एक अजीब सा कम बन हुआ गेते हुई बर्फ के बीच से मैं उसके सीने पर जूड़ रहे लकड़ी के क्रोस को देख सकता था उसलिल इसी से यह भ्रम पैदा हुआ लंबे वाल, दारही, सिर के उपर 45 डिग्री पर फैले हुए हाथ गेत बार, क्रोस बार अपनी सलीब को अपने ही हाथ में उठा कर गौल गात की तरफ बढ़ रहा मुझरिम उसकी आवाज ने जिसमें अब जल्दबाजे की जलक थी मेरी कल्पना की उडां को एक ही जटके में जमीन पर ला दिया जल्दी करो, कार अंदर लो, कार अंदर लो मैं अपनी कार में घुशा, गियर लगाए और एक्सलेरीटर पर धीमे धीमे दबाव डाला कार के टायर घुमे और मैं धीरे धीरे अजनवी को पार करता हुआ बार के नीचे से घुश कर गिट पार कर गया मैंने कार को आहिस्ता से एक निश्री जगा पर पार किया और इंगिशन लॉक किया मेरे हाथ काप रहे थे फिर मैंने हाथ बढ़ा कर अपनी अटेची उठाई दर्वाजा खुला और बर्फ में सीर के बल गिर गया मैं उठा अपने कप्रों पर से बर्फ ज़ाड़ी और कार को लॉक किया मैं बुड़े आदमी को धनवाद देने के लिए गेट की तरफ मोड़ा पारकिंग इस्थल में मेरी मदद करने वाला कहीं भी नजर नहीं आ रहा था लेसन टू वो मुझे वसंत रितु तक दुबारा नहीं दिखा यह सुक्रवार की बात थी जो इतने लंबे होते हैं कि खत्म होने का नाम ही नहीं लेते मासिक पत्रिका के प्रकासन समंदी मेरी समझाय बढ़ रही थी यही वज़ा थी कि रात की बतियां बुझ जाने के बाद जब सभी अपने अपने घर चले गए थे मैं ओफिस में अकेला और हारा हुआ बैठा था सारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी मैं बैठा हुआ मेज पर रखी घड़ी की टिक टिक सुन रहा था मैं घर तक की यात्रा में मिलने वाले ट्रैफिक से डर रहा था इस वक्त भी इडिन्स एक्स प्रिश्वे में रास्ता जाम होगा एक पर फिर वही परिशान करने वाले सवाल मेरे दिमाग में कौनने लगे तुम इतनी ज़्यादा मेहनत क्यों कर रहे हो क्या तुमें लगता था कि नंबर वन पर पहुँशने के बाद तुमारी जिन्दगी आसान हो जाएगी तुम इस्तिफा क्यों नहीं दे देते पुष्टक से मिलने वाली रोयल्टी तुमारी तनक्वा से चाल गुना ज़्यादा है अब तुम क्या या साबित करने की कोशिस कर रहे हो कि यह पत्रिका सफल है तुम किसी ऐसे जगा क्यों नहीं चले जाते जहां सांती हो और वहां तुम बैठ करके तमाम पुस्ट के लिख सको जिनको लिखने के प्रबल इच्छा तुमारे मन में है इन सवालों का तार्किक उत्तर केवल यह था कि अपनी आदत और अपने आत्मगौरव की वज़़ से नया कर रहा था मैंने सक्सस अनलिम्टेड मैक्जिन को 4000 के मासिक सर्कुलेशन और 3 करमचारियों से संभाला था आज की तारीक में इसका सर्कुलेशन 2 लाग था और इसका स्टाफ 34 हो गया था परंतु मैं जानता था कि अब भी हमारे देश में 12 करोर संभावित ग्रहक थे और उन्हें अपना ग्रहक बनाने की चुनौती अब भी मेरे सामने थी फिर मैंने यह याद करने की कोशिस की कि किसी ने लिखा था गहमंड की सुरुवात स्वर्ग में होती है गहमंड धर्ती पर जारी रहता है गहमंड का अंत नर्क में होता है मुझे याद नहीं आया मेरी यादास खराब थी मैंने अपने पढ़ने वाले चसमे को अपनी अटैची में डाला अपने जैकेट और टॉप कोट उठाया लाइट बंद की और ओफिस में ताला लगाया ब्रॉडवे और डेवन के कोने पर जलती स्ट्रीट लाइट को छोड़ कर हर तरफ अंधेरा था मैं धीमे से रूट फोटोग्राफस की खिड़की के पास से गुजराब और अपने बिल्डिंग के पीछे बने पार्किंग स्थल पर पहुँच गया जहां पीले और नारंगी रखके अच्छर चमक रहे थे अपनी कार पार्क कीजिए सिर्फ 5 सिंट में पार्किंग स्थल में अब आसपस की कारे पूरी तरह कबजा कर चुकी थी मैं पार्किंग स्थल में अभी आधी दूर तक गया होंगा कि तभी मैंने उसे देखा पार्क किये हुई एक कैनल ट्रक के पीछे उसका लंबा सरीर धीमे से हिला और अंधेरे के वावजूद मैंने उसे पहचान लिया मुझे उसका कुत्ता बाद में दिखा मैं मुड़ा और उसकी तरफ बढ़ा गुड इवनिंग उसने गहरी आवाज में कहा मैं इस सुन्दर साम को आपका अभिवादन करता हूँ उस बरफीले दिन में आपने मेरी जो मदद की थी उसके लिए धन्यवाद देने का मुझे मौका ही नहीं मिला कोई बात नहीं हम यहाँ पर एक दूसरे की मदद करने के लिए ही तो है मैं उसके कुट्ते को थप थपाने के लिए जुका जो अब मेरी पैंट पर मुह लगाए हुए था फिर मैंने बोड़े आजमी के तरफ हाथ बढ़ाया मेरा नाम मैंडीनो है उसकी बड़ी उंगलिया मेरी उंगलियों के चारो तरफ जकड गई मुझे आपसे मिलकर खुसी हुई मिस्टर मैंडीनो मेरा नाम साइमन पॉटर है और इस चार पैरो वाले मेरी साथी का नाम लेजारस है लेजारस? हाँ या इतना अधिक सोता है कि मुझे पता नहीं होता कि या जिन्दा है या मुर्दा मैं हसा आप मुझे माफ करना मिस्टर मैंडीनो परन्तु आपका पहला नाम या थोड़ा हटकर है आउग आउग आप इसे कैसे लिखते हैं? ओ जी आपका या नाम बच्वन से है? मैं हसा नहीं मेरा असले नाम आउगस्टीन है हाइ स्कूल में मुझे अपनी स्कूल के अकबार के लिए एक कॉलम लिखना था और एक बार मैंने अपने लिख के नीचे अपने हस्ताक्षर EUG लिख कर किये थे इसके बाद मैंने फैसला किया कि मैं अपना नाम बदल लूँ और मैंने इसे phonetics के हिसाब से OG कर लिया तब से मेरा यही नाम चल पड़ा यह दुरलब नाम है इस दुनिया में औग नाम के ज़्यादा लोग नहीं होंगे मुझे बताया गया है कि दुनिया औग नाम के लोगों से भरी पड़ी है क्या आप अभी लिखते हैं? हाँ, आप किस तरह की चीज़े लिखते हैं? पुस्त के, लेक आपके पुस्त के छप चुकी है? हाँ, पांच पुस्त के यह तो अद्वुत है कौन सोच सकता है कि खाली सराब की बोतलों के पास वा किसी लिखक से मिल सकता है? मुझे लगता है कि ऐसी ही जगह पर आप बहुत से लिखकों से मिल सकते हैं, साइमन हाँ, मेरे मित्र यह दुखद है, परन्तु सच है मैं भी थोड़ा बहुत लिखता हूँ परन्तु केवल समय काटने के लिए और आत्म संतोष्टी के लिए बुढ़ा आदमी मेरे करीब आ गया जैसे वो मेरे चेहरे को गौर से देखना चाहता हो आप ठके हुए लग रहे हैं मिस्टर मैंडीनो या मुझे लगता है मैं आपको मिस्टर औ कहकर पुकारू मैं ठका हुआ हूँ, लंबा दिन था लंबा सप्ता और आपको घर पहुँचने से पहले लंबी यात्रा भी करना है हाँ, 26 मेल साइमन पॉर्टर मोडा और उसने अपनी लंबी बहां से पार्किंग स्थल के सामने वाली भूरी इट के चार मंजले अपार्टमेंट के तरफ इसारा करती हुए कहा मैं वहां रहता हूँ दूसरी मंजल पर लंबी यात्रा पर जाने से पहले क्यों न आप मेरे साथ चलें और एक गिलास सेरी पी ले इससे आपके ठकान दूर हो जाएगी मैं अपना सिर ना में हिलाने लगा परंतु उस बर्फीले दिन की तरह आज भी मैंने यह महसूस किया कि मुझे उसका अदिस मानना ही होगा मैंने अपनी कार का दरवाजा खुला उसमें अपना टॉप कोट और केस डाला कार के दरवाजे को ताला लगाया और लेजारस के पीछे पीछे चल पड़ा हम लॉबी से गुजरे जहां जाड़ों नहीं लगी थी हम मेल बॉक्स के पास से निकले जहां पीले प्लास्टिक पर लोगों के नाम लिखे हुए थे इसके बाद हम टूटी फूटी सीडियों पर चड़ने लगे सैमन ने अपनी जेब से चाभी निकाली और इसे लकड़ी के दर्वाजे में लगाया जिसके उपर लाल अक्षरों में 21 लिखा हुआ था उसने दर्वाजा खोला और मुझे अंदर आने का इसारा किया उसने लाइट का स्विच चालू किया और कहा माफ किजेगा मेरा गरीब खाना बड़ा बेतर तीब है लेजारस को छोड़ दिया जाए तो मैं बिल्कुल अकेला रहता हूँ और घर समभाना मेरी योगिताओं में सामिल नहीं है उसे माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं थी लिविंग रूम छोटा जरूर था पर उसमें कहीं कोई कमी नजर नहीं आ रही थी कहीं पर धूल या मकडी के जाले नहीं थे लबब दतकाल ही मेरी नजर किताबोर पर गई जो सैक्रो की तादात में दो बड़े बुक्केसों में जमी हुई थी और बुक्केसों के लंबाई उनके मालिक जितनी ही थी मैंने साइमन को अजीब निगाहों से देखा उसने अपने कंदे उचकाए और अपने मुस्कुरहाट से कमरे में गर्माट भर दी एक बुढ़ा आदमी पढ़ने और सूचने के सिवा करी क्या सकता है अराम से बैठिये मैं अभी आपकी सिरी लिका राता हूँ जब साइमन किचन में गया तो मैं उसके किताबों के तरफ बढ़ा और उनके टाइटल देखने लगा मुझे आसा थी कि ऐसा करने से मुझे इस रहस्चम्य आदमी के बारे में कुछ महत्वकूर्ण जानकारी हासिल हो सकती है मैंने अपने सिर को जुकाया और अपने आखों को किताबों पर जमाते हुए देखा बिल ड्यूरा की सीजर एंड क्राइस्ट जिब्रान की दे प्रॉफिट प्रूटार्क की लाइब्स ओफ ग्रेट मैं फुल्टान की फिजिलोजी अफ दे नर्वस सिस्टम गोल्ड स्टीन की दो अर्गनिजम असले की दो अनेक्स्पक्टेड उनिवर्स सर्विंटीज की दोन कुट्जाट अरस्टू के वर्क्स फ्रैंक्लिन की ओटोबिग्रफी मैं निंजर की The Human Mind कैंपिस की The Imitation of Christ The Talmud कई बाइबले साइमन मेरे पास आया और उसने मेरे सराब के गिलास को मेरी तरब बढ़ा दिया मैंने गिलास लेकर उसके गिलास के पास से रख दिया दोनों गिलासों के टकराने की हल्की आवाज उस सांत कमरे में गूंच गई साइमन बोला हमारी दोस्ती के नाम इस्वर करे यह लंबी समय तक चले और अच्छी साबित हो आमीन मैंने जवाब दिया उसने अपने गिलास से अपनी पुस्तकों के तरफ इसारा किया मेरी लाइबरेरी के बारे में आपके क्या विचार है क्या बहुत बढ़िया कलेक्शन है कास के मेरे पास यह सारी पुस्तके होती आपकी रूची का दैरा बहुत व्यापक है सच पुछा जाए तो ऐसी बात नहीं है यह सब तो second hand book stores में बर्षों तक घंटों गुजारने का नतीजा है इन सभी में कोई साजी बात है जिसे हर पुस्तक बहुत खास बन जाती है खास? हाँ इन में से हर पुस्तक किसी ना किसी तरह से विश्व के महांतम चमतकार के किसी ना किसी पहलों को उजागर करती है और इसलिए मैंने उनका नाम इस्वर के हाथ के पुस्तके रखा है इस्वर के हाथ की पुस्तके? इसे सब्दों में समझाना मेरे लिए मुश्किल होगा बहराल मेरा मानना है कि कई संगीत रशनाएं कई कलाकृतियां, कई पुस्तके और कई नाटक ऐसे होते हैं जिनकी रसना किसी संगीतकार, कलाकार लिखा क्या नाटककार ने नहीं बलकि ईस्वर ने की है इनकी रसना करने वाले लोग तो निमीत मात्र होते हैं जो ईस्वर की आधिसा नुसार रसना कर रहे थे ताकि वो अपनी बात हम तक पहुँचा सके क्या हुआ मिस्टर रॉग साथ मैं उसके सब्दों को सुनकर उचल गया था दो सब्दा पहले ही मैंने नियू यूर्क सिटी में लोकप्रियर रेडियो होस्ट बैरी फावर के मों से ठीक यही वाक्यांस ईस्वर का हाथ सुना था तब जब उसने मुझ पर केंदरित अपने कारेक्रम में जंता के सामने मेरी पुस्तक की तारीफ की थी यानि आपको विश्वास है कि इस्वर आज भी हम लोगों के साथ संबाद करता है जिस तरह की वह पुराने यहुदी प्रॉफिट के साथ करता था मुझे पूरा विश्वास है हजारों सालों से इस दुनिया में अंगिनत प्रॉफिट आये हैं जो इस्वर की इच्छा को विर्प्त कर चुके है एलिजा, एमोस, मोजिस, एकलीज, जसासा, जेरेमिया, सैम्यूल और बहुत से अद्वुत संदेश वहत और इसके बाद जीसस और पॉल और फिर कोई नहीं मुझे यकीन नहीं होता हालाकि हमने प्रॉफिट की हसी उड़ाई उन्हें यातना दी उन्हें परिशान किया जहां तक कि उन्हें मौत के घाट उतार दिया परंतो मैं या मानने को तयार नहीं कि इस्वर ने हमारी तरफ से आखिरकार हार मान ली और वो हमारी जरूरतों को नजनदाज करने लगा इस वज़े से हम में से कुछ को या जरूर लगा जैसे वो मर चुका हो क्योंकि हमने उसकी आवाज इतने लंबे समय से नहीं सुनी इसके बज़ाए मुझे सचमुच विश्वास है कि उसने हर पीड़ी में कुछ खास लोग प्रतिभासाली लोग चमतकारी लोग भेजे हैं जो किसी ना किसी तरह का संदेश लेका राये हैं या संदेश की हर मनुष विश्वा का महांतम चमतकार करने में सक्षम है या इनसान के सबसे दुखत भूल है कि वो इस संदेश को समझ नहीं पाया क्योंकि सभिता के कच्रे ने उसे अंधा कर दिया है दुनिया का ऐसा कौन सा महांतम चमतकार है जो हम कर सकते हैं पहले तो मिस्टर ओग आप मुझे बताए कि चमतकार का अर्थ क्या होता है मेरी नजर में चमतकार वह है जो प्रकृति या विज्ञान के नियमों के विरुद्ध हो इनके किसी नियम का कुछ समय के लिए ठहराओ आपने बहुत सठी को सही जवाब दिया मिस्टर ओग अब आप मुझे बताएं क्या आपको यकीन है कि आप चमतकार करने में सक्षम है क्या आप प्रकृति या विज्ञान के नियमों को कुछ देल के लिए रोक सकते है मैं हसा और मैंने अपना सिर हिलाया बुढ़ा आदमी उठा उसने कौफी टेबल से कांच का छोटा पेपरविट उठाया और इसे लेकर मेरे पास आया अगर मैं इसे छोड़ दूँ तो यह फर्स पर गिर जाएगा है ना मैंने हम ही भरी कौन सा नियम कहता है कि यह धर्ती पर गिर जाएगा गुर्टवा करसन का नियम बेलकुल ठेक फिर बिना किसी चेताउने कि उसने अपने हाथों से पेपर वेट को फिसल जाने दिया फिर बिना कुछ सोचे विचारे ततकाल मैंने अपना हाथ बढ़ाया और पेपर वेट को फर्स पर पहुँचने से पहले ही लपक लिया साइमन ने अपनी बाहें मोड ली और मेरी तरफ मुस्कुराते वे देखकर कहा क्या आपको इस बात का एहसास है कि अभी आपने क्या किया मिस्ट रॉग मैंने आपके पेपर वेट को कैच किया है आपने इससे बड़ा काम किया है आपने गुर्तवाकर्शन के नियम को कुछ देर के लिए ठहरा दिया है चमतकार की किसी भी परिभासा के हिसाब से आपने एक चमतकार अभी हाल कर दिखाया है अब आप मुझे बताए कि आपको इस दुनिया में होने वाला महानतम चमतकार कौन सा लगता है मैंने कई मिनट तक सोचा सैदवे मामले जिनमें मुर्दा लोग एक बार फिर जिन्दा हो जाते हैं मैं सहमत हूँ और दुनिया के ज़्यादतर लोग आपके विचारों से सहमत होंगे परन्तु आप किस तरह इस बात को अपने किताबों से जोडते हैं जिने आपने इकठा कर रखा है निश्यत रूप से इन किताबों में वो ऐसा कोई गुपनिय तरीका नहीं बताया गया है कि मुर्दा लोगों को किस तरह जिन्दा किया जाए बताया हुआ है मिस्टर ओग बताया हुआ है ज्यादतर इनसान मुर्दों के तरह जी रहे है फरक सिर्फ यह है कि कुछ कम मुर्दा है और कुछ ज्यादा मुर्दा किसी न किसी तरीके से इन सभी ने अपने सपनी अपनी महत्वकान चाएं अपनी बहतर जीवन के इच्छा खो दी है आत्मसमान के लड़ाई में उन्होंने घुटने टिक कर समर्पन कर दिया है उन्होंने पनी महान संता के साथ समझोता कर लिया है उन्होंने औसत दर्जे के जीवन से समझोता कर लिया है वे निरासा भरे दिनों और आसो भरी रातों से समझोता कर चुके हैं वे ऐसे मुरदा लोग हैं जो अपने मनपसद कब्रिस्तान में जिन्दा ही दफन हो चुके हैं परन्तु जरूरी नहीं है कि वे लोग इसी स्थिती में रहें उन्हें इनकी दुखत स्थिती से बाहर निकालना होगा हमें एक पर फिर जिन्दा क्या जा सकता है उन्में से हर एक में यह काबिलियत है कि वो विस्व का महानतम चमतकार कर सके उन्में से हर एक मौत के बाद वापस लोट सकता है और इन पुस्तकों में वे आसान रहस्ते तकनिके और उपाय दिये गया हैं जिन्हें अपना कर वे लोग जो चाहे बन सकते हैं और जीवन की सची दौलत हासिल कर सकते है मुझे समझ में नहीं आया कि क्या कहूँ क्या इस पर क्या प्रतिक्रिया दूँ मैं बैठा रहा उसे घूरता रहा जब तक कि उसने खामूसी नहीं तोड़ी क्या आप मानते हैं कि लोग अपनी जीवन में इस तरह का चमतकार कर सकते है में स्ट रॉब हाँ मैं मानता हूँ क्या आपने कभी अपनी पुस्तकों में ऐसे चमतकारों के बारे में लिखा है कभी कभार मैं आपके लिखोई पुस्तक पढ़ना चाऊँगा मैं आपको अपनी पहले पुस्तक की एक प्रती ला दूँगा उस पुस्तक में चमतकार है जब अपने उसे लिखा तो क्या आपको इस्वर के हाथ का अनवह हुआ मैं नहीं जानता साइमन मुझे लगता है कि मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ था साइद मैं उसे पढ़ने के बाद आपको बता पाओ मिस्टर रॉग इसके बाद हम लोग सांतेपूर माहौल में बैठे रहे किसी ट्रक या बस के आने जाने की आवाद से ही इस सांती में व्यवधान परता था मैंने सेरी की चुसक्या ली और मैं काफी रिलाक्स्ट महसूस कर रहा था पिछले कई महिनों में पहली बार मैं दुनिया में इतनी सांती महसूस कर रहा था आखे कार मैंने अपने गिलास को पॉलिस की हुई छोटी सी मेज पर रख दिया जो मेरी कुर्सी की बगल में रखे हुई थी मैंने वहाँ पर दो तस्वीरे देखी जो छोटे कासे के फ्रेम में फिट थी एक तस्वीर किसी बहुत आकरसक महिला की थी जबकि दूसरी तस्वीर मिलिटरी यूनिफॉर्म पहने एक क्यूबक की थी मैंने साइमन के तरफ देखा और मेरे पूछने से पहले ही उसने मेरे प्रस्ण को समझ लिया मेरी पतनी, मेरा पुत्र मैंने सिरह लाया उसकी आवाज इतनी धीमी थी कि मैं काफी कोसितों के बाद उसकी आवाज सुन पाया उसकी आवाज उस छोटे से कमरे में तैर कर मुझ तक पहुँच रही थी दोनों ही मर चुके हैं मैंने अपनी आखे बंद कर ली और एक बार फिर सिर हिलाया उसके अगले सब्द फुसफुसाहट के रूप में निकले डेस्यू उनिसोन चालेस जब मैंने अपनी आखे खोली तो बुड़े आदमी का सिर्व जुका हुआ था उसने अपने दोनों विसालकाय कंदे इकटे भीच कर अपने माते पर रख लिये थे तबी उसे इस बात का एहसास हुआ कि उसने किसे अजनवी के सामने अपने दुख को उजागर कर दिया है वो अतनकर बैठ गया और जहेब कर मुस्कुराया मैंने विसे बदल दिया आप करते क्या हैं साइमन क्या आप कोई नौकरी करते हैं बुड़ा आदमे कुछ पल जिजगा इसके बाद वो एक बार फिर मुस्कुराया और अपने हाथ को फैलाते हुए उसने जवाब दिया मैं एक रैग पिकर या कच्रा बीनने वाला हूँ मिस्टर रॉग मैं सूचता था कि कच्रा बिनने वाले सभी लोग सूप किचन के साथ ही चले गए हैं मुझे लगता था कि 1930 की भूकी रैलियों के बाद से कच्रा बिनने वाले लोग गायब हो चुके हैं सैमन ने अपना हाथ बढ़ा कर मेरे कंदे पर रख दिया और उसे हलके से दबाया मिस्टर ओब परिभासा के अनुसार रैग पिकर वा होता है जो आजीविका के लिए चीछडे और बाकी कच्रा सडकों और कच्रा घरों से उठाता है मेरा अनुमान है कि इस तरह के रैग पिकर अमेरिका में नहीं होंगे क्योंकि इस तेस में हर आदमी के पास रोजगार के साधन है परन्तु अगर परिस्थिद्या बदलती है तो हम एक बार फिर उन्हें देख सकते हैं मुझे नहीं लगता हमारी अपराद किदर बताती है कि हमने जल्दी पैसा कमाने के ज़्यादा तीज और आसान रास्ते खोज लिए है जैसे अपहरन ससस्त्र रड़ कहती और चोरी अब बिल्कुल ठीक कह रहा है मिस्टर रॉग फिर भी कागज और धात्वों के उची कीमतों को देखते हुए मुझे लगता है कि रैग पिकर या कच्रा बीनने वाले की रोजी रोटी अच्छी तरह चल जाएगी बहराल मैं उस तरह का रैग पिकर नहीं हूँ मैं रद्धी अखबारों और अल्यूमिनियम के बियर कैन से ज़्यादा कीमती समान बीनता हूँ मैं इंसानों का कच्रा बीनता हूँ उन लोगों को जिनने बाकी लोगों ने नकार दिया है अपने से दूर छिटक दिया है या जिनोंने खुद को बेकार समझ लिया है उन लोगों को जिनमें महान संभावनाई छुपी हुई है परन्तु उनका आत्म सम्मान जा चुका है और बहतर जिंदगी की आसा भी जिनका साथ छूड़ चुकी है जब मुझे ऐसे लोग मिलते हैं तो मैं उनके जीवन को बहतर बनाने की कोसिस करता हूँ उन्हें आसा की नई किरन और दिसा देता हूँ और उन्हें जीवित मौत के मुझे वापस खीच कर लाता हूँ जो मेरे लिए जिसव का महानतम चमतकार है और हाँ जो ग्यान मैंने इस्वर के हाथ से लिखी पुस्टकों से हसिल किया है उसे मुझे मेरे मैं इसे क्या नाम दूँ विवसाय में बहुत मदद मिली है इस लकड़ी के क्रॉस को देखें जिसे मैं अक्सर पहनता हूँ यह एक युवक ने बनाया था जो कभी एक सिपिंग क्लर्क हुआ करता था एक रात विलसन एवन्यू में उसे मेरी मुलाकात हुई यह यू कहूं कि उसके मुलाकात मुझसे हुई वह नसे में था मैं उसे यहां ले आया ब्लैक कॉफी के कई कप, ठंडे स्नान और थोड़े बहुत भूजन के बाद हमारी बात्चित हुई वह सचमुच हिमत हार चुका था वह अपने आपको पूरी तरह औसमर्थ और अयोगी समझ रहा था उसे लग रहा था कि वह अपनी पत्नी और अपने दो छोटे बच्चों को सहरा नहीं दे पाएगा वह दो नौकरियां कर रहा था वह तीन साल से हर दिन सतरा घंटे काम कर रहा था और अब वो तूटने की गगार पर पहुँच चुका था जब वो मुझे मिला तो वो पूरी तरह बोतल में डूग चुका था उसमें इतनी हिमत नहीं थी कि वो इस जीवित मृत्यू का सामना कर सके उसकी अंतरात्मा उसे कचूट रही थी कि वो इतने अच्छे परिवार का मुख्या होने के काविल नहीं था मैंने उसे विश्वास दिलाया कि उसकी इस्थिती आम है और उसे निरास होने की कोई जरूत नहीं है इसके बाद वो रात वाली नौकी पर जाने से पहले हर रोज मेरे पास आने लगा इकटे हमने सुक और सफलता के कई पुराने और आधुनिक रहस्यों को खोजा और उन पर चर्चा की मुझे लगता है कि मैंने सूलुमन से लेकर इमर्शन तक और जिब्रान तक हर वद्धिवान व्यक्ति का उलेख किया और उसने मेरी बाते ध्यान से सुनी और इसके बाद उसके साथ क्या हुआ जब उसने एक हजार डॉलर बचा लिए तो उसने अपनी दोनों नौकरियां छोड़ दी वो अपने परिवार को अपनी पुरानी प्लाई माउथ कार में लेकर एरिजोना चला गया अब स्कोर्ट्स डिल के ठीक बाहर उसका अपना छोटा सा रोट साइड स्टैंड है वहाँ पर अब उसे अपनी लकडी की नकासी की काफी अच्छी कीमिते मिल रही है कभी कबार वो मुझे पत्र लिखता रहता है और मुझे धन्यवाद देता है कि मैंने उस समय उसे हिम्मत दी जब उसकी अपनी हिम्मत जवाब दे चुकी थी वह कहता है कि मैंने उसकी जिन्दगी बदल दी या क्रॉस उसकी पहले नकासियों में से एक था वह अब सुखी और संतुष्ट वेक्ती है ज़्यादा अमीर तो नहीं परंतु ज़्यादा सुखी देखे मिस्टर ओग हम इसे ज़्यादर लोग अपने लिए कैद खाने बना लेते हैं और जब हम कुछ समय तक उनमें रह लेते हैं तो हमें उनकी दिवारों की आदत पढ़ जाती है हम अपने मन में या गलत फैमी पाल लेते हैं कि हमें जीवन पर इसी कैद खाने में रहना पड़ेगा जब हमें ये विश्वास हो जाता है तो हमारी ये आसा खत्म हो जाती है कि हमारी जिंदगी बदल सकती है हमारे सपने सच हो सकते हैं हम कटपुतलिया बन जाते हैं और जिंदा रहते हुए भी मुर्दो की तरह हो जाते हैं क्या तारीफ के काबिल हो सकता है कि आप किसी महान काम या बिजनेस या दूसरी के सुक के लिए अपने जीवन का बलिदान कर दे परतो यदि आप अपनी जीवन सैली के कारण दुखी और असंतुष्ट हैं तो आपको इस बात का एसास है तो इस तरह रहना एक पाखंड है एक जूट होगा और उस अवस्ता को नकारना होगा जो आपके रचेता ने आपके भीतर स्थापित की थी साइमन माफ कीजेगा पर तो क्या आपको नहीं लगता कि आप दूसरी लोगों के जीवन में अनावश्चक दखल दे रहे हैं और आपको ऐसा करने का कोई हक नहीं है अखिर वे तो आपको ढून नहीं रहे हैं ना आपको उन्हें ढूनना पड़ता है और उन्हें विश्वास दिलाना पड़ता है कि अगर वे कोशिस करें तो वे नए सिरे से जिंद्गी सुरू कर सकते हैं क्या आप इस्वर के भूमिका निभाने की कोशिस नहीं कर रहे हैं मेरी नासमझी और नादाने की वज़़से बुड़े आदमी के चेरे पर साहनुभूती और करूना की जलाग आ गई परंतु उसका जवाब संचिप था और उसमें छमा का भाव भी था मिस्टर ओग मैं इस्वर की भूमिका निभाने की कोशिस नहीं कर रहा हूँ कभी न कभी आप याँ समझ जाएंगे कि अकसर इस्वर इनसान के भूमिका निभाता है इस्वर बिना इनसान के कभी कुछ नहीं करता और जब भी उसे चमतकार करना होता है वो हमेशा इनसान के माध्यम से ही चमतकार करता है वो उठा जैसे वो हमारी चर्चा को अचानक खत्म करना चाता हो यह एक ऐसी तक्निक है जिसे मैं आपके आफिस में चर्चा खत्म करने के लिए अपसर इस्तमाल करता हूँ जब मैं बाहर निकलने लगा तो मैंने उससे हाथ मिलाते हुए कहा महमान नवार जी और सेली के लिए सुक्रिया इसे मुझे खुसे मिली मिस्टर रॉग जब आपको मौका मिले तो आप कृप्या अपनी पुस्तक की एक प्रति मुझे दे देना घर की तरफ जाते हुए लंबी यात्रा में मेरे विचारों में एक सवाल बार बार कौनता रहा अगर वो बुद्धिमान बुढ़ा रैग बिकर मानवी एक कचले को बचाने का विसे सग्य था तो वो मुझ पर अपना समय क्यों बरबाद कर रहा था मैं तो एक संपन और सफल कंपनी प्रेजिडेंट था जो पचास पर तीसर टैक्स की रिंज में आता था और जिसने अभी हाल एक नेशनल ब्रेस्टेलर पुस्तक लिखी थी लिसन फूर वो मुझे एक महिने तक नहीं दिखा ओफिस बंध होने का समय गुजर चुका था मैं अकेला ओफिस में बैठा हुआ था मैं उस डाक से जूज रहा था जो मेरी अनुपस्थिती में इकट्थी हो गई थी मैंने ओफिस के बारी दरवाजे की खुनले की आवाद सुनी और मैं तनकर बैठ गया जो भी आदमी अन्त में बाहर गया था उसने गेट लॉक करने का कश्ट नहीं किया था इस इलाके में इन दिनों डकैतियां बहुत हो रही थी तबी लैजारस मेरे ओफिस के दरवाजे से अंदर आता हुआ दिखा वह कई हरकते एक साथ कर रहा था उसकी पूछ हिल रही थी कान उठ और गिर रहे थे दुखी आखे रो रही थी जीब बाहर निकल रही थी वह उस रसी को खीच रहा था जो उसके मालिक ने थाम रखी थी बुढ़े आदमी ने मुझे गले लगाया मिस्टर ओग आप आ गए यह बहुत अच्छा रहा लेजारस और मैं दोनों ही आपको लेकर चिलती थे मैं किताब के सिलसिले में बाहर गया था साइमन मुझे लगता है कि कोई मेरी जिंदगी बदलने की कोशिस कर रहा है क्या ऐसा भले के लिए हो रहा है मैं नहीं जानता सैद आप मुझे यह बता पाए मैं जानता था कि आप सहर में नहीं हैं मिस्टर ओग हर दिन मैं खिड़की से जहांक कर आपकी छोटी भूरी कार को तलास करता था ना कार नजर आती थी ना मिस्टर ओग नजर आते थे और इस सुबह मुझे कार देख गई मैं इतना खुस हुआ मैं आपसे मिलना चाहता था और मैं आपको परिसान भी नहीं करना चाहता था मैंने पूरे दिन अपने भीतर हिमच जुटाई तब कहीं जाकर मैंने आपसे यहां आकर मिलने की गुस्थाखी की मुझे खुसी है कि आपने ऐसा किया मैं आपसे खुद ही मिलने आया होता क्योंकि मैं आपको अपनी पुष्टक के बारे में एक खबर दीना चाहता था अच्छी खबर मुझे अभी विश्वास नहीं है कि यह मेरे साथ हो रहा है बुढे आदमी ने सिरह लाया और गर्व से मेरे कंधे को थप थपाया फिर वो लैजारस को मेरे कोट रैक तक लेग गया और वहाँ पर उसे रसी से बांद दिया कुट्टे ने अपनी नाप को भारी गलीचे में घुशा दिया और अपनी आखे बंद कर ली आप बहुत सांदार दिख रहे हैं साइमन मैंने इससे पहले आपको कभी सूट और टाइमें नहीं देखा मेरे आगंतुक ने सर्म से अपनी लंबी उंगलियां अपने सिल्वटो भरे जैकेट पर मलते हुए और कंधे उचकाते हुए कहा मैं किसी कंपनी मैं किसी कंपनी प्रेस्डेंट से मिलने के लिए फटे हाल कपड़ों में तो नहीं आ सकता है ना क्यों नहीं मुझे लगता है कि आप रैक विकर लोग हर तरह के वेश में काम करते हैं और साइद CIE के तुल्ना में आपकी घुस पैट जीवन के जादा छेत्रों में है आप लोग बिना डिपार्टमेंट वाले देवदूत हैं उसकी चहरे पर मुस्कान आना सुरू हुई थी कि मेरे देवदूत कहते ही वह गायब हो गई उसने अपने आपको संभाला और थोड़ा मुह बना कर कहा कि वल एक लेक ही इतनी मर्म उसपरसी बात कह सकता है बहराल हम रैग पिकर्स का हाल बुरा है मानावता के कचरगर में जनसंख्या विस्पोट हो रहा है और हम अपने काम को ठीक से नहीं कर पा रही है कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि सायद आपकी मैगजिन का प्रकासक डवल्यो क्लिमिंट स्टोन भी एक रैग पिकर है हम दोनों बॉस के पोट्रेट की तरफ देखने लगे पोट्रेट मेरी डिस्क के दाहिनी तरफ दिवार पर लगा हुआ था और मेरे बॉस मेरी तरफ देखकर मुश्कुरा रहे थे मुझे लगता है कि यह सही है जाइवन उन्होंने मुझे सोला साल पहले कच्रे के धेर से उठाया था मैं उस समय निरास था, अकेला था और बोटल में अक्सर डूबा रहता था बड़ी अजीब बात है पारी कामों का बहुत थोड़ा सा हिस्सा ही अकभारों में छपा है साइमन ने सिरह लाया ऐसा इसलिए है क्योंकि हम रैग पिकर्स बाइबल के उस आग्या का पालन करते है जो लायट डगलस ने अपने पुस्तक मैगनिफिसेंट अबसेसन में लिखी है यानि कि भलाई करो और अपना मुह बंद रखो उसकी जोरदार हसी मेरे ओफिस में भर गई मेरा यही मतलब था परन्तु मैंने कभी इस बात को इस तरह से नहीं सुना मुझे लगता है कि मैं अब भी मैथ्यू के लिखे इसा मसी के सिध्धान्त को ही प्राथ मिक्ता दूँगा सैमन क्या आप जानते हैं कि जब मैगनिफिसेंट अबसेसन पुस्तक छपी थी तो पूरे संसार में बाईबल के विक्री बढ़ गई थी ऐसा क्यों मिस्टर ओग? क्योंकि हर आदमी बाईबल के उस अंस को ढूणना चाता था जो कि इस पुस्तक की थीम था डगलस ने बुद्धिमानी का परिचय देते हुए पूरी पुस्तक में कहीं भी उसका उलेक नहीं किया था लगवग एक साल या इससे भी अधिक समय तकिया पूरे देश का सबसे लोकप्रिय मनुरंजन था कि लोग बाईबल में उस अंस को ढूणते थे इस वज़ा से मैगनिफेसेंट आपसेशन बेस्ट सेलर बन गई जिन लोगों को वह वाके मिल गया उन्होंने उस अध्याय और पंक्पी को अपने तक ही रखा मानो यह कोई नायाव रहस्य हो जिसे हर आदमी को खुदी खोजना पड़ता हो हम उस तरह के खेल को आज भी सुरू कर सकते हैं मिस्टर रॉग हाँ, हम ऐसा कर सकते है क्या आपको वह अंस मालूम है साइमन बुरा आदमी मुस्कुराया वो पूरी तरह तनकर अपनी पूरी उचाई तक खड़ा हुआ मेरी डेस्क के पार से मेरी तरफ देखा और अपने दाहिने हाथ के मुठी इस तरह बनाई कि केवल उसकी अनामी का उंगली मेरी तरफ इसारा कर रही थी और उसकी बाते सुनकर मैं सिहर गया ध्यान रखो के तुम दूसरों के सामने दान मत दो ताकि वे देख न सके वरना तुम्हें परमपिता की तरफ से कोई पुरसकार नहीं मिलेगा जो स्वर्ग में बैठा हुआ यह देख रहा है इसलिए जब तुम दान दो तो अपने दान का बिगुल मत बजाओ जैसा की पाखंडी लोग सिनेगौग में और सडकों पर इसलिए करते हैं ताकि लोग उनकी तारीफ करें यह मैं तुम से सच कहता हूँ कि उन्हें उनका पुरसकार मिल जाता है इसके वज़ाए जब तुम दान दो मुझे पूरा विश्वास है कि इन वाक्यों को किसी और ने बहतर तरीके से नहीं कहा होगा बहार पर दिये बरवचन को छोड़ कर जो 2000 साल पहले दिया गया था मैंने अपने मित्र के लिए कॉफी का कब भरा और हमने इधर उधर के चर्चा की वो इस दोरान कब हाथ में लिए मेरे ओफिस में चहल कदमी कर रहा था वो दिवार के पास ठहरा जिस पर ओटोग्राफ की हुए फोटोग्राफ लखे थे अपने नामों को जोर से पढ़ा हर नाम को पढ़ने के साथ उसकी आवाज के पिछ बढ़ जाती थी और इस तरह वो यह जताना चाहता था कि वो कितना प्रभावित हुआ है वो बुढ़ा चालाग आदमी मुझे चिढ़ा रहा था और मुझे यह अच्छा लग रहा था यह लोग आपके दोस्त है इन में से कुछ है बाकी लोगों ने सोचा होगा कि हमने उन पर जो लेक लिखा है उस पर वे अपनी करतग्यता दिखा दें मैं जेम्स स्टीवर्ट को पसंद करता हूँ उनकी सभी खिल में अच्छी है क्या आप उन्हें जानते हैं मैं उन्हें कई साल पहले जानता था मैं दुधिये विसोयुध में उनके B24 समू में बंबारी किया करता था क्या वे बहादूर थें? बहुत बहादूर उन्होंने उस समय अपने युध को पूरा कर लिया जब हमारे बं फेकने वाले को पूरी सुरक्षा उपलब्ध नहीं थी और वे हम सबसे ज़्यादा पी भी सकते थे अच्छा सैमन मेरे ओफिस का अजायजा लेता रहा सैद वो इसकी तुलना अपने पुराने दमिस्क वाले ओफिस से कर रहा था उसके सूट में से कपूर की हलकी सी गंधा रही थी और सूट पुराना होने के बावजूद उसने इस सैली और गरीमा के साथ पहना हुआ था कि यह कल्पना करना असान था कि वो उस बड़ी सी मेज के बीशे बैठ कर अवसकता अनुसार करमचारियों को सला देता होगा और जरूरत पढ़ने पर अपने करमचारियों को डाटने फटकारने से परहिस नहीं करता होगा आखिरकार उसने अपना कॉफी का कप रख दिया और कहा मैं अब और इंतजार नहीं कर सकता आपके अच्छे खबर क्या है मिस्टर ओग मुझे पूरा विश्वास है साइमन कि मेरी जिंदगी में आपके आते ही मेरी किस्मत खुल गई आपके रैग विकर के वेश के नीची साइद देवदुद छुपा हुआ है आपके घर पर हमारी आखरी मुलाकात को याद करे जब हमने मेरी पुस्तक के हीरो और आप में अद्वुत समानताएं खुजी थी मैं वह बात कैसे भूल सकता हूँ अच्छा जब मैं घर पहुँचा तो मुझे अपने प्रकासक फ्रेडरिक फेल का संदेश मिला उन्होंने बताए कि एक बड़ी पेपर बैक कंपनी सोमवार को उनसे वाइस प्रेसेडेंट चार्ल्स ननबर्ग और मुझसे मिलना चाहती थी ताकि इस पुस्तक के रेप्रेंट अधिकार खरीदने की संभावना पर चर्चा की जा सके इसलिए रविवार की रात मैं न्यू यॉर्क की तरफ रवाना हो गया क्या आप नर्वस्या चिंतित थे? ज्यादा नहीं कम से कम उस रात तो नहीं परंतु अगली सुबा न्यू यॉर्क में मैं सुबा छे बजे उठ गया एक बजे के मिटिंग का इंतिजार करते हुए मैंने बहुत सारी सिगरेट और एक टन कॉफी पी होगी इसके बावजूद मैं फिफ्ट एविन्यू पर प्रकासक के बिल्डिंग में एक घंटे चल्दी पहुँच गया इसलिए मैंने ऐसा कुछ किया जो मैंने बहुत लंबे समय से नहीं किया था सामने ही एक चर्च थी मुझे उसका नाम याद नहीं परंतु वह खुला था और मैं उसके अंदर चला गया और अपने क्या किया मैंने प्राथना की मैं वेदी के पास गया अपने सेर को जुकाया और प्राथना की अपने प्राथना किस तरह की उसी इकलोते तरीके से जो मुझे आता है मैंने कोई चीज नहीं मांगी मैंने सिर्फ इस्वर से सही मार्ग दर्शन मंगा और यह कहा कि वो मुझे आने वाले इस्थिती का सामना करने का साहस दे मुझे ऐसा लगा जैसे कोई आवाज कह रही हो तुम इतने समय से कहां थे ओग और मुझे पता ही नहीं चला कि मैं कब रोने लगा सौभागे से आसपास कोई नहीं था फिर में मुझे महसूस हुआ कि मेरा वैभार कितना मुर्ख तापून था क्या आपको पता है आप क्यों रो रह थे मुझे लगता है कि चर्च में जाते ही मुझे बच्वन में अपनी मा के साथ महां बीते रईवार याद आ गए मेरे हाई स्कूल से निकलने के बाद जब मेरी मा की मौत हार्ट रेक से हुई तो मेरे दुनिया जैसे थम गई मेरे लिए वे बहुत खास थी जब मैं ग्रेड स्कूल में था तभी उन्होंने मुझे ये विश्वास दिला दिया था कि मैं एक लेखक बनने जा रहा हूँ मुझे अब भी याद है कि वे मेरे उन लेखों की समिक्षा किया करती थी जिनें लेकर मैं घर आता था हमारा रिष्टा इतना बढ़िया था कि वे मेरे लेखन की रसनात्मक आलोचना किया करती थी और मैं हमेशा इसे स्विकार करता था उनकी आलोचना से प्रिरित होकर मैं अधिक मेहनत करने का संकल्प करता था जब मैं अपने हाई स्कूल के पीपर का न्यूज एडिटर बना तो उन्हें इतना गर्व हुआ जैसे मैं न्यूज यूर्क टाइम्स का एडिटर बन गया हूँ वे चाती थी कि मैं कॉलिज जाओं परन्तु 1940 में हम बहुत संकट में थे फिर उनकी मौत हो गई और मैं एयर फोर्स में सामिल हो गया आप कभी कॉलिज नहीं गये मिस्ट रॉग नहीं बुड़े आदमी ने मेरे आफिस को एक बार फिर देखा और अपना सिर हिलाया अद्वुत उस चर्च में और क्या हुआ और कुछ भी नहीं आखिरकार मैंने खुद पर काबो पा लिया और तब तक अपोईमेंट का समय हो चुका था इसलिए मैं चर्च से निकला सड़क पार की और प्रकासक की लॉबी में पहुँच गया जब मैं लिफ्ट से 26 वी मंजिल पर पहुँचा तो मैंने अपने आपको एक लंबे हॉल में पाया जहां दुनिया के सबसे प्रसिद्ध लिखोकों के पोश्टर लगे हुए थे जिनकी पुश्ट के इस फर्म ने प्रकासिद की थी मेरे दिमाग में सिर्फ यही वीचार आया मा, हम सफल हो गए हम यहाँ पर सर्वस्रिष्ट लोगों के बीच पहुच चुके हैं और पबलिशिंग एक्जेक्योटिव के साथ आपके मिटिंग कैसी रही रुमान चक, लंबी मेज थी, लंबा कमरा, कई लोग, कई चेहरे जैसा हमें बाद में बताया गया कि वे लोग पेपर बैक राइट्स लेनी का फैसला पहले ही कर चुके थे वे सिर्फ यह जानना चाहते थे कि क्या वे पुस्तक के साथ मुझे भी प्रमोट कर सकते हैं बालजॉक, डीकेंस, टॉल्स्टॉई ये लोग उस इंटर्वियों में फील हो गए होते सैदब सही है, बहरहाल मैंने उनसे दस मिनट तक चर्चा की उन्हें बताये कि यह पुस्तक किस तरह लिखी गई और मुझे लगता है कि मेरा इंप्रेशन ठीक ठाक रहा बुढ़ा आदने मेरे सांदार प्रदर्शन के वर्नन का आनन्द ले रहा था वो रुमांचेत होकर आगे के तरफ जुका और दोनों हाथों से मेरी तरफ इसारा किया कि मैं अपनी बात आगे जारी रखूँ आखिरकार बोड के चेर्मेन ने मेरे प्रकाशक फ्रेड फेल के तरफ देखा और पूछा की पेपर बैक राइट्स के लिए हम कितना धन चाहते थे मिस्टर फेल ने अपनी सांदार आवाज में बताया कि उन्हें उतने ही डॉलर चाहिए जितनी इस पुस्तक की हार्ड कवर कॉपी बिकी है और उस वक्त तक हम लोग तीन लाख पच्चास हजार हार्ड कवर प्रतियां बेच चुके थे टेबल पर लोगों के मुख खुले के खुले रह गए और चेर्मेन ने कहा कि उन्हें इतनी उची मांग की उमीद नहीं थी फिर उन्होंने थोड़ा समय मांगा और अपने वाइस प्रेजिडंट के साथ कमरे से बाहर चले गए मुझे लगता है कि वे केवल कुछ मिनट में ही लोट आएं जब वे वापस आए तो चेर्मेन मिस्टर फेल के पास आए उन्होंने अपना हाथ बढ़ाया और दोनोंने हाथ मिलाए इस तरह सौधा हो गया यह इतनी असानी से हो गया हाँ मिस्टर ओग आप तो आप माला माल हो गये उतना ही नहीं जितना कि आप समझते हैं मिस्टर फेल को इसमें से आधा मिलेगा और फिर हम दोनों को ही इंकम टैक्स में बहुत सा पैसा देना पड़ेगा परन्तु मिस्टर ओग आपको हाड कवर सेल से पहले ही बहुत सी रॉयल्टी मिल चुकी है है ना हाँ क्या आप जानते हैं कि एफ स्कॉट फिजेरोल्ट को दे ग्रेट गैट्सवी के छपने के तीन साल बात रॉयल्टी में सिर्फ 5 डॉलर और 15 सेंट भी ले थे और जब उसकी मौत हुई तो यह अधुत पुष्टक आउट ओफ प्रिंट हो चुकी थी नहीं मुझे मालूम नहीं था साइमन और गलत मत समझना ऐसा नहीं है कि मैं कृतक यह नहीं हूँ दरसल मैं यकीन नहीं कर पार रहा हूँ की यह सब मेरे साथ हुआ है साइद यह चर्च में मेरी प्राथना के वज़र से हुआ और मेरे दोस्त साइद आपकी मा की प्राथनाओं की वज़र से भी अब आप बताए कि बाकी महीने भर आप कहां रहें चुकि फीपर बैक संसकरन अगले वसंद तक नहीं आएगा इसलिए फेल ने फैसला किया कि वो हाड कवर पुष्टक का इस गर्मी में बहुत प्रचार करेगा इसलिए मैं तीन सबता तक रेडियो, टेलिवीजन और अखभारों में प्रमोशन टूर पर चला गया मैं 14 सहरों में गया 90 से ज़्यादा इंटर्वियो दिये और मुझे इसमें बहुत मजाया यहां तक कि किताब के दुकानों में आटोग्राफ देने के काम में भी मैं बहुत खुश हूँ और मुझे आप पर गर्व है मिस्ट रॉग हम कुछ देर दो दोस्तों की तरह अपनी जीत की खुश्या मनाते रहे इधर उधर की बातों के बाद मैंने आप उछने की हिम्मद जुटा ही ली साइमन, क्या आपने मेरी पुस्तक पढ़ने का मन बनाया हाँ, जिस रात आप मुझे दे गए थे उसी रात मैंने पुस्तक पढ़ डाली यह बहुत सुन्दर पुस्तक है पिपर बैक में तो यह लाखो करोडों की संख्या में विकेगी दुनिया को आपके पुस्तक की जरूरत है मिस्टर रॉग, यह मेरे लिए प्रयाप्त था, दुनिया अपनी पुस्तक समिक्षाओं में इस पुस्तक की चाहे जितनी तारीफ कर ले मेरे लिए यह सबसे बड़ी तारीफ सी साइमन उठा और कहा आईए, हम इस जस्ट मनाना चाहिए आपकी खुसकिस्मती के नाम पर एक सेरी, मैं उसके साथ चला गया, जब हम लोग अपनी कुर्चों पर बैठे और साइमन ने गिलास में सेरी डाली, तो साइमन ने ओफिस में हो रही चर्चा को आगे बढ़ाया, मिस्टर रॉग आपके महान सेल्समें और मेरे जीवन की समानताओं ने मुझे कई रातों तक सूने नहीं दिया और इतने संयोगों के बाद यह संयोग तो बहुत बड़ा था कि हाफित की पत्नी और मेरी पत्नी का नाम भी लीशा ही था कोई कम्प्यूटर भी इस तरह का मैंने यह पुस्तक तब लिखी थी जब मैं आपके बारे में जानता तक नहीं था परंतो जब मैंने यह पुस्तक लिखी तब तक आपके साथ ये घटनाए घट चुकी थी मैं नहीं जानता कि लोग इसे क्या नाम देते हैं परंतो फिर भी यह सोचने में भयावा लगता है क्या आपको यकीन है कि यह सिर्फ सैयोग है बुड़े आदमी ने आ भरी और अपना सिरह लाया कालरिज ने लिखा है कि सैयोग इस्वर का दूसरा नाम है जब वो खुलकर किसी मामली में अपने हस्ताक्षर नहीं करता मुझे यह विचार पसंद आया और अगर यह इस्वर का रहष्च है तो इसके बारे में हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते और इसलिए मैं इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहूंगा मैंने इसका जिक्र किसी से नहीं किया है इस बात पर कौन विश्वास करेगा हम खुश किसमत है कि हम एक साथ हैं मिस्टर ओग हमने सांते पून महाल में सेरी पी जह सांती ऐसी थी जो उन्ही दो लोगों द्वारा अनुभो की जा सकती थी जो एक दूसरे को सच्चे दिल से चाहते हैं एक ऐसी सांती जिसमें अपनी दोस्ती का एसास दिलाने के लिए सब्द बोलने के जरुवत नहीं थी मैं नहीं जानता था कि साइमन क्या सोच रहा था परन्तु मैं उसे एक सुझाओ देने की हिमद जुटा रहा था एक ऐसा सुझाओ जो मेरे दिमाग में तब आया जब मैं पीपर बैक प्रकाशक से मिलने के बाद न्यू यॉर्क लोट रहा था न्यू यॉर्क में मैंने यह सीखा कि अच्छी सेल्फ हेल्प और प्रिणा दैक पुष्ट के बहुत लोकप्रिय हो रही थी चाहे इसका करण देश की दसा हो या प्रकाशन का चक्र हो परन्तु ऐसा लग रहा था जैसे हर प्रकाशक एक और वेक अप एंड लिव या दा पावर ओफ पॉजिटिव थिंकिंग या हाउ टू इन फ्रेंड्स एन इंफ्लुएंस पीपल की तालास कर रहा था ऐसा लगता है कि जब हमारा देश नीचे की तरफ जाता है तो सेल्फ हेल्प की पुष्ट के लोकप्रिय हो जाती है और जादतर प्रकाशक भविश्य का पुरवानुमान लगाते वे साइद या सोच रहे थे कि यह देश एक बार फिर नीचे की तरफ जा रहा था मैंने सूचा कि साइमन यह काम प्रकृतिक रूप से कर रहा था मैंने हिम्मत कर ली थी साइमन क्या आपको ठीक ठाक पता है कि आपने रैगपिकर के रूप में कितने लोगों की जिंदिगी बदली है उसके जवाब में कोई हीचक नहीं थी पिछले 13 सालों में 100 पूरे हाँ आप यह कैसे कर सकते हैं क्या अपने डाइरी में रिकॉर्ड रखा है नहीं जब मैंने यह काम सुरू किया तो सुरुवात में हलाके मेरे इरादे तो नेक थे परन्तु मदद करने के मेरे तरीके उतने ठीक नहीं थे मुझसे कई गलतियां हो जाती थी मुझे डर है कि अपने सुरुवाती मामलों में मैंने फाइदे के बज़ाए नुकसान ही ज़्यादा पहुँचाया था मैं उन्हें जीवित मौत से कुछ हद तक बाहर तो निकाल लाया परन्तु अपने अज्यान के कारण मैंने उन्हें फिर से उसी गर्थ में चले जाने दिया आप यह समझ लें कि मैं उनमें से हर एक से अलग तरीके से विवहार कर रहा था क्योंकि मुझे लगता था कि हर एक का व्यक्तितुत अलग होता है बात में मुझे एसास हुआ कि हलाकि हम लोग अलग हैं हलाकि हम में से हर एक अनूठा है परन्तु हम सभी को जो चीज असफल कराती है वो एक ही है आत्मसम्मान का अभाव आत्मसम्मान का या अभाव एक सास्वत बिमारी है जो चिंटा, अपरादगोध या हीन भावना के वज़ा से पैदा होती है मनू विसलेशक के अधिकान स्विद्यार्थी इन तीन आम भावनात्मक समझ्याओं को अच्छे तरह जान जाते हैं इस शेत्र का ग्यान न होने के कारण मैं या बात बड़ी मुश्किल से सीख पाया गटर में, कच्रे के ढेर में और फिर अपनी पुष्टकों से और जब आपने आम समझ्याएं पता कर ली तो क्या आपने कोई ऐसा स्टैंडर्ड तरीका भी खोजा जिससे सभी को लाब हो सके हाँ, इनसान ने जब से अपने पैरों पर चलना सुरू किया है तब से वो आत्म सम्मान की ना सुलजने वाली गुत्थी को सुलजाने की कोशिस कर रहा है वो धिमान लोग इस विमारी और इसके इलाज के बारे में हजारों सालों से लिखते चले आ रहे हैं यह सभी लोग एक से समधान सुझाते हैं पर तो हम उनके सुझाओं को नजनदाज कर देते हैं जब मुझे सच्चाई समझ में आई तो मैंने इस अपार्टमेंट में अपने पुस्तकों के साथ कई महीने बिताएं मैंने सफलता और सुख के सचे रहस्यों को संचेप में ऐसे सब्दों में भरा जो उतने ही आसान हो जितने आसान यह सच्चाईयां थी यह रहसे इतने आसान है कि अपनी समझाओं का जवाब ढूंड रहे जादतर लोग साइध ही इन्हें पहचान पाए साइध ही कभी लोग बाग सुखी और अर्थपूर्ण जिवन जीने के लिए इन्स असान से नियमों का पालन करने का मन बनाए ऐसे कितने नियम है किवल चार महीनों की महनत और पहाड जैसे नोट्स इकटे करने के बाद यह सारे नियम केवल कुछ पेज में समाग है इन्में मेरी महनत का सार है सफलता के असान रहस्यों का निचोड है फिर मैंने खुद को याद दिलाए कि एक औन सोने को हासल करने के लिए कही टन मिट्टी हटाना पड़ता है इसके बाद मैं अपनी खोज को दुनिया तक ले गया और इसका परियोग अपने तरीके से किया और यह नियम कभी असफल नहीं हुए आपके पास अभी वेचार नियम लिखे हुए है जब मैंने अपना काम खत्म किया तो मैं ब्रॉडवे के एक छोटे प्रिंटर के पास गया उन्होंने मेरे बताय फॉर्मिट में इसे टाइप किया और इसकी सो प्रतिया बना दी फिर मैंने हर कॉपी पर एक से लेकर सो तक नमबर डाले आपने यह नियम किस तरह बाटे कहीं ऐसा तो नहीं कि आप हर असफल आदमी को वह कागस थमा देते थे अरे नहीं इनसान तब तक अपने आपको कच्रे के धेर में नहीं फेकता जब तक कि उसे इस बात का एसास न हो जाए कि इस दुनिया में कोई भी सच मुच उसकी परवाह नहीं करता जब भी मैं किसी ऐसे आदमी से मिलता हूँ जिसे मदद की जरूरत है तो मैं पहले तो उसे यह विस्वास दिलाने की कोशिस करता हूँ कि दो लोग हैं जो परवाह करते हैं इश्वर और मैं एक स्वर्ग में और दूसरा धर्दी पर इसके बाद जब मैं उन्हें विस्वास दिला देता हूँ कि मैं सचमुच उनकी परवाह करता हूँ और उनकी मदद करना चाहता हूँ जब मैं मुझ पर भरोसा करने लगते हैं तब मैं उन्हें बताता हूँ कि मेरे पास एक बहुत खास दस्तावेज है जिसमें इस्वर का संदेश है मैं उन्हें बताता हूँ कि मैं उनसे सिर्फ इतना चाहता हूँ कि वे इस्वर के इस संदेश को हर दिन 20 मिनट तक पढ़ें सूने जाने के ठीक पहले और उन्हें यह काम 100 रातों तक लगतार करना है हालाकि इसे पढ़ने में 20 मिनट लगते हैं परन्तो यह एक छोटी कीमत है खास कर उन लोगों के लिए जिनके समय का वैसे भी कोई मुल्ल नहीं है इसके अलावा ऐसा करने से वे यह जान जाएंगे कि किस तरह खुद को कच्रे के धेर से निकाल कर वे लोग विश्व का महांतम चमतकार कर सकते हैं वे जिवित मिर्टियों के जाल से मुक्त होकर फिर से पूरी तरह जिवित हो जाएंगे अपने सपने सच कर पाएंगे और जीवन की सच्चे समर्दी हासिल कर सकेंगे दूसरे सब्दों में इस्वर का संदेश हर दिन उनके गहन अउचेतन मस्तिस्क में जाएगा जो कभी नहीं सोता और इस तरह वे खुद अपने रैक पिकर बन जाएंगे अपनी मदद खुद करने से बहतर कुछ हो ही नहीं सकता इस्वर का संदेश क्या इससे उन्हें डर नहीं लगा खासकर तब जब आपके आवाज और हुलिया ऐसा है जैसा हम अकसर इस्वर के बारे में सोचते हैं आपकी दाढ़ी आपकी कद काठी आपका अंदाज आपकी आवाज मिस्टर ओग आप पहले ये एक तथ भूल रहे हैं मैं इन लोगों को जीवित नर्क से निकालता हूँ वे सूचते हैं कि वे जीवन के लड़ाई हार चुके हैं उन्हें पुरा विश्वास है कि वे अपनी मदद खुद नहीं कर सकते वे उस आदमी की हर बात मानने को तयार होते हैं जो उनके तरफ मदद का हाथ बढ़ाता है यह हाथ आसा देता है आसा? हाँ क्या आप उस प्रसिद पॉर्फियूम निर्माता की कहानी जानते हैं जिसने अपने रेटार्मेंट डिनर में अपनी सफलता का राज बताया था किसी ने उस से पूछा की उसकी सफलता का राज से क्या था उसने अपने सुरोताओं को बताया की वो अच्छे खुसबू या पैकिंग या वैपारिक प्रचार प्रसार के कारण सफल नहीं हुआ वह इसलिए सफल हुआ क्योंकि वहे इकलोता पर्फियूम निर्माता था जिसने यह जान लिया था कि वह महिलाओं को बहतरीन खुस्बू या ग्लैमर या सेक्जूल आकर्शन नहीं बेच रहा था वह उन्हें जो चीज बेच रहा था वह थी आसा बहुत बढ़िया अब वापस इस्वर के संदेश पर दरसल मिस्टर ओग जब मैं यह दस्तावेज उनकी हाथ में सौपता हूँ तो उन्हें लगता है कि यह संदेश नहीं है बलकि यह इस्वर का मिमोरिंडम है मैंने इस दस्तावेज को ओफिस के मिमोरिंडम के फॉर्मिट में छपवाया है मैं हसने लगा इस्वर का मिमोरिंडम? साइमन? क्यो नहीं? बहुत पहले इस्वर ने दो टेबलिट पर दस कमांडमेंट खुदवा कर मोजिस को माउंट सिनाई पर दिये थे बाद में उसने समराठ बिलसाजर के महल के दिवार पर चेतावनी लिखवाई थी अगर आज वह हम तक कोई लिखित संदेश पहुँचाना चाहे तो आज वह किस तरह से पहुँचाएगा? लिखित संप्रिशन का सबसे आधुनिक रूप क्या है? मेमोरेंडम? बिलकुल विस संचिप्त होते हैं, सास्वत होते हैं, विभारिक होते हैं और उन्हें दुनिया के लगवग हर दीश में पाया जा सकता है हमारा दीश मेमोरेंडम के भरोसी ही चल रहा है या साध उनके बावजूद चल रहा है हर दिन करमचारियों को अपने सुपरवाइजर के नर्देश मेमोरेंडम के रूप में मिलते हैं मेमोरेंडम बुलेटिन बोर्ड पर तंगे रहते हैं पंच प्रेस पर टेप से जुड़े रहते हैं और लाखो करोडों आफिशों में इस मेज से उस मेज पर घूमते रहते हैं मिमोरेंडम इस पीड़ी के लिए बहुत महत्पून है और इसलिए अगर जल्दबाजी से भरी इस दुनिया में कोई किसी जरूरतमन आदमी को ईश्वर का संदेश देना चाहे तो सुख और सफलता के चार रहस्य को बताने का इस से अच्छा साधन क्या हो सकता है कि उन्हें इस्वर का संचिप मेमोरेंडम कहा जाए उसके इस बात ने मुझे इतना हिला कर रख दिया कि मैं यह भूले गया कि मैंने यह मुद्दा क्यों ठाय था मैंने अपने आप से कहा इस्वर की तरफ से मेमोरेंडम साइमन ने मेरी बात सुन ली और किताबों के धेर की तरफ इसारा किया क्यों नहीं? मैंने तुम्हें पहले भी कई बार अपना यह सिधान बताया है कि बहुत से पुस्तकों को लिखने में इस्वर का हाथ रहा है मैंने तो किवल उनके सार को लिया है विचौलियों को हटा दिया है और इस्वर की तरफ से सीथे संदेश दिया है मेरे दोस्त मैं इस तरह के मामलों का विसे सगय तो नहीं हूँ परन्तु जादातर लोग इसे ब्लास्फेमी या इस निंदा कहेंगे बूढे आदमी ने इस तरह सिर हिलाया जैसे कोई वयस्क आदमी किसी बच्चे के सामने हिलाता है जो आसान से बात को नहीं समझ पा रहा है या ब्लास्फेमी या इस निंदा क्यों है इस निंदा तो वह होती है जिसमें इस्वर के बारे में कोई गलत या अप्रिय बात कही जाए मेरे संदेश में तो प्रेम है आधर है और अपने व्यत्तिकत लाब का जरा भी विचार नहीं है और यह काम करता है यह कैसे काम करता है साइमन कहीं आप यह तो नहीं कहना चाते कि सिर्फ 20 मिनट के मेमरंडम को पढ़ने से चाहे वह इस्वर की तरफ से हो या किसी और की तरफ से कोई इनसान अपने जीवन को बहतर बना सकता है बदल सकता है क्या किसी चीज को पढ़ने से हम पर इतना अच्छा या बुरा प्रभाव पढ़ सकता है मुझे याद है कि मैंने हाली में अपराद कमिशन की रिपोर्ट पढ़ी थी जिसमें एक सदेश्चन ने कहा था कि असलील साहिते पढ़ने और अपराद करने की बीच कोई सम्मन्थ नहीं है और जहां तक उसे मालूम है असलील पुस्तक को पढ़कर आज तक कोई भी युवती गर्भवती नहीं हुई और किसी युवक को कोई यौन रोग नहीं हुआ है मिस्टर रोग जिस आदमी ने ऐसी बात कही है वो बहुती मूर्ख है और उसे दुनिया की समझ नहीं है याद रखे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँगी इंसान के विचार उसके कारियों और उसके जीवन को प्रभावित करते हैं मैं मानता हूँ कि एक बार 20 मिनट का संदेश पढ़ने से कोई खास फाइदा नहीं होगा परन्तु इसी संदेश को हर रात सोने से पहले पढ़ने से आपके मस्तश के कई बंद रास्ते खुल जाते हैं और पूरी रात यह विचार आपके अस्तित्व के सभी स्थरों में तह तक पहुंच जाते हैं अगले दिन जब आप जागते हैं तो आप अउचेतन मन से प्रतिक्रिया करना सुरू करते हैं पहले तो आपको इसका आभास नहीं होता कि आप पिछली रात को पढ़े संदेज पर प्रतिक्रिया कर रहे हैं परन्तु धीरे धीरे आप बदलने लगते हैं जब ये संदेज सब्दों और विचारों से परिवर्तित होकर आपके कारियों और प्रतिक्रियाओं में बदल जाता है या असफल नहीं हो सकता बसरते कि आप इसे हर रात पढ़े और अपने दिमाग में बिठा लें परन्तु साइमन हमारे पास हजारों वर्स से दस कमांडमेंट्स हैं और इसके बावजूद दुनिया का हाल इतना बुरा है मिस्टर ओग कमांडमेंट्स को दोस मत दो कितने लोग उन्हें पढ़ते हैं कितने लोग उन्हें जानते हैं मिसाल के तौर पर क्या आप सभी दस कमांडमेंट्स दोरा सकते हैं मैंने अपना सिर इनकार में हिलाया और इस समय तक मैंने अपना मौलिक विचार लगवग छोड़ दिया था जिस बज़ा से मैंने यह चर्चा छेड़ी थी फिर भी मैंने रास्ता खोजने की कोशिस जारी रखी साइमन आप कहते हैं कि आपने सौ लोगों की मदद की आपने यह भी कहा कि आपने दो गौड मेमोरेंडम की सौ प्रतिया छपवाई थी और उन पर नमबर डाले थे इसका मतलब है कि अब आपके पास इसकी एक भी प्रति नहीं बची है हाँ अपनी मास्टर कॉपी को छोड़ कर मेरे पास इसकी एक भी प्रति नहीं है क्या आप इसे दुबारा छपवा रहे हैं मिस्टर ओग मैं बूरा हो चुका हूँ और इस धर्ति पर मेरे दिन अब लगभग पूरे हो चुके हैं और जैसा मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ की रैग पिकर्स अब बहुत कम संख्या में बचे हैं अब समय आ गया है कि मैं अपने जैसे और लोगों को तयार करने का महान प्रयास करूँ ताकि मेरे मरने के बाद भी मेरा काम चलता रहे किस तरह साइमन? मैं आपके सामने एक प्रस्ताव रखना चाहूँगा मैं चाहूँगा कि इस्वर के मेमोरन्णम के मास्टर कॉपी की किस्मत में जो लिखा है वो पूरा हो जाए जो सायद पहले से ही तै है कैसे? आपकी पुस्तक के अंत में दुनिया का महानतम सेल्समेन जो मेरी ही तरह बूरह था सफलता के दस ताड़ पत्रों को एक खास आदमी को देता है क्या या उचित नहीं होगा कि आपकी पुस्तक के हीरो और मेरी बीच इतनी रहस्मई समानताओं और सन्योगों के बाद हमें एक और समानता हो जाए सायमन मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझा अगर आप चाहे अगर आपको मंजूर हो तो मैं इस्वर के मेमोरिंडम की मास्टर कॉपी एक खास आदमी को देना चाहूंगा आपको अगर या आपको अच्छा लगे अगर आपको विश्वास हो कि इससे दूसरों को मदद मिल सकती है जैसा कि मुझे विश्वास है तो आप इसे अपनी अगली पुष्टक में च्छापवा सकते हैं इस तरह यह पूरी दुनिया में जाकर हजारों सैद लाखों लोगों को लाभ पहुचा सकता है जो आपके पुष्टक के माध्यम से इसे पढ़ेंगे एक बुढ़ा रैग पिकर अपनी संख्या बढ़ाने का इससे बहतर तरीका किस तरह खोच सकता है क्या उसने मेरे मन की बात समझ ली थी या यह भी एक और असंभो सा संयोग था कि वह अपने मेमरनम को मुझे सौपने का प्रस्ताव उसी वक्त रखे जब मैं उससे यह सौपने का अगरह करने वाला था मैं नहीं जानता था कि क्या कहूँ मैं नहीं जानता था कि क्या कहूँ साइमन मैं इससे सम्मानित महसूस कर रहा हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके संदीज को जनता तक पहुँचा सकूँ इसके लिए आपसे उपयुक तोर कोई हो ही नहीं सकता परन्तु जल्दबाजी में इस बारे में कोई भी फैसला मत करना कुछ दिनों तक मेरे प्रस्ताव पर विचार कर लीजिए अभी बहुत समय पढ़ा है और हाँ अगर आप इस्वर के मेमुरेंडम को स्विकार कर लेते हैं तो मैं आपसे किसी भी सम्माने तलेखा की तरह बदले में पारिस्रमिक भी लूँगा पैसा? ठीक है नहीं नहीं आप समझे नहीं मैं पैसे के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ अगर आप चाते हैं कि इस्वर का मेमुरेंडम आप तक पहुँचे तो पहले तो आपको मुझसे यह वादा करना होगा कि दुनिया को सौपने से पहले आप इसे अपने नीजी जीवन में उतारेंगे आप अध्भूत और समवेदन सी लव्यक्ति हैं परन्तु आपकी आँखों में ऐसा कुछ है जो मुझे बताता है कि सफलता के बावजूद आपको अब तक सांती या संतुष्टी या पूर्णता नहीं मिली है दुनिया आपकी प्रसंसा करती है परन्तु आप अपनी प्रसंसा नहीं करते आपके हाव हाव से लगता है कि आप में भी मोक निरासा की वह भावना है जिसे मैं अच्छे तरह वाकिफ हूँ आप में कोई चीज अधूरी है और मुझे डर है कि अगर आप अपनी दुनिया को नए सिरे से नहीं रचेंगे तो देर सबेर आप विस्फोटक हो जाएंगे अगर आप विस्फोटक हो जाएंगे तो दुनिया वाले आपको कच्रे के ठेर पर डाल देंगे और आपको बचाने के लिए या बोढ़ा रैग बिकर वहाँ नहीं होगा ऐसा नहीं होना चाहिए रोकथाम का एक ओंस इलाज के एक पॉंड जितना है इसलिए जब आपको इसवर का मेमरंडम मिले तो आपको इस बात के लिए तयार होना पड़ेगा कि आप सबसे पहले तो इसके सहारे सुख और मन की सांती की अपनी तलास पूरी करें इसके बाद और केवल इसके बाद आप इसे उन लोगों तक पहुँचाएंगी जो यह संदे सुनने के लिए तयार हैं उन लोगों के पास जिनके पास देखने के लिए आखे हैं और सुनने के लिए कान है और खुद के मदद करने की इक्षा है ठीक है साइमन, मिस्टर ओग, आप में महान संभावन आए हैं, आप में दुरलब प्रतिभा है, आपको बर्बाद नहीं होना चाहिए, मैं जानता हूँ कि मेरे रहते ऐसा नहीं हो सकता साइमन, आपके सब्ध मुझे बहुत विनम्ब, बहुत बौना महसूस करा रहे हैं आप बौने नहीं हैं मेरे दोस्त, देखिए, देखिए तो सही, मैंने आपके पुस्तक को कहां रखा है, मैंने अपना सिर घुमाया और उसके हाथ के इसारे की तरफ निगाह डाली, उसका इसारा लिविंग रूम में रखे, किताबों के उच्छे धेर की तरफ था, जहां इस्वर के हाथ वाले किताबे रखी थी, वहां किताबों के धेर पर सबसे उपर मेरी पुस्तक रखी हुई थी लिसन फाइफ पूरी गर्मी और सरद रितु में इस्वर के मिमरंणम के बारे में दुबारा कभी चर्चा नहीं हुई इस दोरान हमारी दोस्ती धीरे धीरे और गहरी होती गई और प्रेम के बंधन में बदल गई हर साम मैं सैमन के घर चला जाता था और कई बार तो लंच में भी यह मेरे सप्ता की प्रमुख घटनाए होती थी सैमन का साधा सा घर मेरे लिए हर काम के दिन में सांती का जरना था सब्ता के आखिर में छुट्टी के दिनों में मुझे उसे दूर रहने का एहसास सताता रहता था परन्तु न जाने क्यों मैंने किसी और से उसके बारे में चर्चा नहीं की अपने परिवार को भी उसके बारे में नहीं बताया नहीं Success Unlimited में किसी से उसका जिक्र किया साइमन मेरा अभिभावक, मेरा अध्यापक, मेरा बिजनस अलाकार, मेरा साथी, मेरा मार्ग दर्सक, मेरा पुजारी, मेरा पादरी, मेरा गुरू, मेरा डल्फिक औरिकल सब कुछ था मैं अपने बिजनेस आमंत्रन ठुकरा देता था और सामाजी कारेक्रमों को छोड़ दिया करता था क्योंकि मैं उसके साथ समय गुजारना चाहता था मैं वाकई उसके पैरों के पास बैठ कर उसकी बात सुनता था और वो हर विशे पर मुझे उसी तरह लेक्चर दिया करता था जैसे कोई टीचर अपने विद्यार्थी को देता है उसका ग्यान अथा था उसका अनुभव व्यापक था वह प्रेम, राजनीती, धर्म, साहित, मनो विज्ञान, प्रकृती और कई रहस्य में विश्यों जैसे परा भौतिक अनुभूती, जो तिस और भूत प्रेतों को हटाने जैसे विश्यों पर भी बोला करता था बीच-बीच में ऐसे सवाल पूछ लेता था या ऐसी बात कह देता था ताकि वह बोलता रहे जिस विश्यों पर मैं उसके विचार जानना चाहता था, उसे मैं बड़ी सफाई से चर्चा में सामिल कर देता था फिलोस्फी और मनुष्य के विवहार पर उसकी ज्यान के गहराई देखकर मैं हैरान था वह मनुष्य की संतुष्टी की आदत, आत्म सम्मान के अभाव और औसत दरजे में बने रहने की आदत की आलोशना करता था वह मानता था कि यह दुनिया में जीने का आम तरीका बन गया है उसने एक बार मुझसे पूछा कि क्या मुझे एहसास है कि उसकी बाते सुनने का अर्थ है प्री रैगबिकर कोर्स में हिस्सा लेना ठीक उसी तरह जिस तरह की लोग pre-medical या pre-law course करते हैं फिर जल्दी से उसने मेरी उपस्थिती की प्रसंसाभी की और मुझे याद दिलाया कि मेरी ही तरह के लोग अंतता सर्वस्रिष्ट रैग विकर बनते हैं जो खुद कच्रे के ढेर पर रह चुके हैं और अपनी कबर में से निकल कर फिर से जीवित हुए हैं पाँच महिनों तब मैं देश की सबसे अच्छी उनिवसिटी में अध्धन करता रहा प्रोफिसर साइमन पॉटर मुझे पढ़ाते रहें मैं सुनता रहा और सीखता रहा जब उन्होंने मुझे अपने फैवरिट लोगों के बारे में बताया जिन में से कुछ जीवित थे और कुछ मर चुके थे उन्होंने रोचक और अंजाने प्रसंग और उध्धरन भी सुनाएं ताकि उनके सबसे प्रबल विसय को नाटकिये बनाया जा सके कि हम सभी में अपने जीवन को बहतर बनाने की प्रियाप्त योगिता है और इश्वर ने हमें किसी ऐसे गड़े में नहीं डाला है जहां से हम उपर नहीं उठ सकते और अगर हम असफलता और आत्मदया के कैद खाने में खुद को बंदी बना लेते हैं तो हम ही जेलर हैं किवल हमारे ही पास अपनी स्वत्मत्रता की चाभी है उसने कहा कि जादतर लोग जोखिम लेने से घबराते हैं अंजाने काम करने या अंजानी छेतरों में जाने से डरते हैं बहुत कम लोग ही आगे बढ़ने के लिए जोखिम लेते हैं परंतु ये मुठी भर लोग भी लगतार अपनी इस प्रबल भावना से लड़ते हैं जो उनसे बार-बार कहती है कि वे फिर से अपनी पुराने सुरक्षा के कैद खाने में पहुँच जाए चाहे उनकी पुराने जिंदगी कितनी ही निरासा जनक क्यों न हो। सैमन ने बताय कि अमेरिका के महानतम मनोवग्यानिकों में से एक अबराहम मास्लो ने इसे जो ना कॉम्पलेक्स का नाम दिया था जिसका अर्थ था और सफलता की संभावना से बचने की आंत्रिक इच्छा वो निरने लेने का बहुत बड़ा हिमाईती था उसका कहना था कि लेने के बाद आप अपने पीछे के सारे पुल जला दे सैमन ने मुझे वह प्रसंग सुनाया जिसमें महान सिकंदर ने ऐसी ही स्थिति का सामना किया था एक बार सिकंदर अपनी सेना को लेकर दुस्मनों की ससक्त सेना से लड़ने जा रहा था दुस्मन के सैनिकों की संख् सिकंदर के सैनिकों से बहुत अधिक थी चुकि विजे की संभावना चीन थी इसलिए सैनिक आगामे युद्ध को लेकर उत्साहित नहीं थे जब वे समुद्र से जा रहे थे तो उनके मन में या डर था कि वे जीवित नहीं लोटेंगे जब सिकंदर की सारी सेना दुस्मन के क इनारों पर उतर गई तो सिकंदर ने आदेश दिया कि उसके सारे जहाजों को जला दिया जाए जब वापस लोटने की एक मातर संभावना के प्रतीक उसके जहाज जल रहे थे तो सिकंदर ने खड़े होकर अपने सैनिकों से कहा देखो तुम्हारी जहाज जल गए हैं उनक जवानों जब हम घर जाएंगे तो हम दुस्मन के जहाजों में बैटकर घर चलेंगे सैमन या नहीं मानता था कि किसी को ऐसा काम करना चाहिए जो उसे दुखी करता हो या जिसमें उसका मन न लगता हो उसने अपने तर्ग के पक्ष में फाकनर का कोटीशन देते हुए कहा जीवन के अत्यनत दुखत बात यह है कि जिस इकलौती चीज को हम हर दिन आट घंटे कर सकते हैं वो है काम हम एक दिन में 8 घंटे खा नहीं सकते नहीं एक दिन में 8 घंटे पी सकते हैं नहीं एक दिन में 8 घंटे तक सेक्स का आनंद ले सकते हैं हम 8 घंटे तक सिर्फ काम कर सकते हैं यही कारण है कि इंसान अपने आपको और बाकी सब को दुखी बनाता है फिर इस विशिस्ट लेक्चर का संच्छिब देते हुए उसने कहा कि जो कम आपको दुखी करता हो उस काम को छोड़ देना चाहिए यह सच नहीं है Mr. Aug कि लुढ़कता हुआ पत्थर काई इकठी नहीं करता लुढ़कता हुआ पत्थर काई इकठी नहीं करता लुढ़कता हुआ पत्थर काई इकठी कर सकता है और इसके अलावा और चीजे भी इकठी कर सकता है उसने Mark Twain का उधारन देते हुए बताया कि अनुवो में हमारा विश्पास आम तोर पर जरूरत से जादा होता है मेरे सामने तस्वीर खीच गई जैसे Samuel L. Clements ने अपने सलवटो भरे सफीद सूट में कह रहे हो हमें साधान रहना चाहिए कि हम अनुवो से इसमें छुपी बुद्धिमानी की बात निकालने परन्तु उस बिल्ली के तरह नहीं जो एक गर्म स्टोप पर बैठ गई थी वह दुबारा गर्म स्टोप पर फिर कभी नहीं बैठेगी और यह अच्छा है परन्तु वह फिर कभी ठंडे स्टोप पर भी नहीं बैठेगी उन लोगों के प्रती उसे कोई सानुभुती नहीं थी जो अपनी बधाली या बदकिस्मती के लिए सारिरिक बहाने या माहौल के बहाने बनाते थे उसने मुझे याद दिलाए के मिल्टन अंधा था, बिथोवन बहरा था, रूस्वेल्ट को पोलियो था, लिंकन गरीब थे, चायको वस्की का विवा दुखत था आईजेक हेज के सुरुवाती साल भयावा गरीबी में गुजरे, हेलन केलर न सुन सकती थी और न देख सकती थी और आरजी मूर भी कच्री घर में से उपर उठे, उन्होंने बताया कि जॉन बन्यन ने पिल्ग्रिमीज प्रोग्रेस तब लिखी थी, जब वे जेल में थे चार्ल्स डिकेंस ने बर्तनों पर लेवल चिपकाए, रॉबर्ट बन्स और यूलिसिस एस ग्रांट ने अपनी सराब खोरी की आदत से संघर्ष किया और बेंजमीन फ्रैंकलिन ने दस साल की उम्र में ही स्कूल छोड़ दिया, फिर उसने एड़ी रिकेंवेकर का किस्सा सुनाया एड़ी दूतिय विस्युधि के दोरान समुद्र में 21 दिन तक पटियों पर तैरते रहे उन्हें बचाने के बाद जब उनसे किसी ने पूछा कि उन्होंने इस घटना से सबसे बड़ा सबक क्या सीखा तो उनका जवाब था मैंने सबसे बड़ा सबक यह सिखा कि अगर आपके पास पीने के लिए ताजा पानी है और खाने के लिए भोजन है तो आपको किसी और चीज की सिकायत कभी नहीं करना चाहिए साइमन का तरक था कि किसी व्यक्ति में ऐसा कोई दोस नहीं होता जिससे वह लाब न उठा सके और एक बार उसने मुझे यह चोटी कहानी सुनाई एक बार एक सुन्दर हिरन अपने सिंगों पर मुहित हो रहा था और अपने बचसूरत पैरों को हिकारत भरी नजरों से देख रहा था परन्तु तभी एक सिकारी आया और हिरन के बचसूरत पैरों के वज़ा से वह सुरक्षित इस्थान पर पहुँच गया बाद में उसके सुन्दर सींग किसी जाड़ी में फस गए और सिकारी ने उसे मार डाला सैमन ने मेरी तरफ घूरते हुए कहा मिस्टर ओग जब भी आप देखे कि आप खुद को लेकर दुखी हो रहे हैं तो इस छोटी सी कहावत को याद कर लें मैं दुखी था क्योंकि मेरे पास जूते नहीं थे जब तक कि मुझे सड़क पर वह आदमी नहीं दिखा जिसके पैर ही नहीं थे वह अमुर्थ सब्दों का वर्नन करते समय हमेशा रंगीन साद्रिशों का प्रियोग करता था एक बार जब मैंने उससे प्रेम का वर्नन करने के लिए कहा तो उसने कहा कई साल पहले इंडियाना पोलिस की रेस में एक बेहतरीन ड्राइवर अल अंसर फिसल गया और दिवार से जाटक राया वो अपनी जलते हुई कार में बेहोस पड़ा था कि तवी कुछी सेकेंड में वहाँ पर दूसरी कार भी फिसली और उसकी कार के पास ही रुख गई इसके बाद कई और कारे भी गुझरी, जिनमें से कुछ तो दूसरी कार के विलकुल करीब से गुझरी तफी अपनी कार से बाहर निकल कर, गैरी बेटन हौसन ने अंसर की कार तक पहुचकर उसे बाहर निकाला और आग की लप्टों से सुरक्षित निकाल लिया मिस्टर बेटन हासन यह बात पूरी तरह भूल गए थे कि वे एक रेस में हिस्सा ले रहे थे जिसके लिए उन्होंने बहुत सा धन खर्च किया था और महीनों की तैयारी की थी साइमन के लिए यह कारे पेम का जीता जाकता सबूत था आटो रेसिंग के दुनिया में साइमन का एक और फेवरिट था स्टर्लिंग मॉस थोरों के सुत्र वाकिका उधरन देते हुए साइमन ने बताये के मनुष्य का जन सफल होने के लिए हुआ है असफल होने के लिए नहीं बोड़े आदमी ने इसके बाद मास के सपस्ट बृतिस लजे की नकल उतारते हुए कहा कि मनुष्य कोई भी लख्ष हासिल कर सकता है बसरते कि वह उसकी कीमत चुकाने के लिए तैयार हो उसने मास के प्रसिद्ध कोटेशन को दोहराया मुझे सिखाया गया है कि आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं अगर आप इसे पाने के लिए बाकी चीजों का त्याग कर सकें चाहे आप जो भी करना चाहें आप उसे कर सकते हैं बसरते की आप उसे बुरी तरह से करना चाहते हैं और मैं इसमें विश्वास करता हूँ मैं विश्वास करता हूँ कि अगर मैं एक मिल की दूरी चास सेकेंड में पूरी करना चाहूँ तो मैं ऐसा कर सकता हूँ मुझे जीवन की बाकी सभी चीजों को भूलना और छोड़ना होगा परंतु मैं चार मिनट में एक मिल दौड सकता हूँ मुझे विस्पास है कि अगर आद्मी पानी पर चलना चाहे और जीवन में बाकी सभी चीजों को छोड़ दे तो वो यह काम भी कर सकता है और हाँ साइमन हमेशा कहता रहता था कि जादतर लोग जीवन में बहुत जल्दी ही हार मान लेते हैं मिस्टर ओग कलिफॉर्निया के सुनूमा में ड्राइविंग सिखाने के लिए बहुत बढ़िया स्कूल है इसका नाम है बॉब बॉन्डिूरा स्कूल उसने सिखाने वाले कहते हैं कि हमारे देश की सडकों पर ज़्यादतर ड्राइवर जब देखते हैं कि एक्सिडेंट होने वाला है तो वे अपनी कार को बहुत जल्दी छोड़ देते हैं जब टक्कर होने वाली होती है तो वे ब्रेक लगा कर या स्टेरिंग घुमा कर अपनी कार को या खुद को बचाने की कोशिस करने लगते हैं जबके टक्कर की गंभीरता को कम करने के लिए इस बीच बहुत कुछ किया जा सकता था वे हार मान लेते हैं और वे इसकी कीमत चुकाते हैं यही हाल जादतर लोगों का है जो आम जीवन में भी ऐसा ही करते हैं फिर वा खड़ा होकर भी की तरह अपनी दोनों उंगलियों को फैलाता था और विंस्टन चर्चिल के वह सब्द कहता था जो उसके हिसाब से सफलता का महानतम रहस्य है और यह रहस्य सिर्फ छे सब्दों का है कभी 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 हिमत मत हारो हलाकि चर्चा के दोरान वह अकसर दूसरे विस्यों पर चला जाता था परन्तु आखिर में वह हमेशा अपने प्रीय विस्यों पर लोट आता था कि मनुष्य में आत्म सम्मान कितना कम होता जा रहा है जिसका परिणाम यह होता है कि वह जिंदा रहते हुए भी मुर्दों के समान जीवन बिताता है उसे उन जीवित मृत्यों से सबसे अधिक कुंठा होती थी जो आखिरकार आत्महत्या में बदल जाती थी इन मौतों को वह रोक नहीं सका क्योंकि जैसा उसका कहना था वह हर कहीं नहीं रह सकता था और इस दुनिया में प्रियाप्त रैक्पिकर नहीं थे मिस्टर ओग अपनी घड़ी की तरफ देखें अपने दिवाब में इस समय को बिठा लें और फिर इसे याद रखें कल रात इसी समय तक इस देश में 950 लोग अपनी जान लेने की कोसिस करेंगे जरा सोचिये और क्या आपको मालूम है सो से अधिक लोग अपनी कोसिसों में सफल भी होंगे फिर उसने कुर्सी की बाह पर हाथ मार कर आगे कहा यहीं पर बात खत्म नहीं हो जाती अगले 24 घंटों में 40 लोगों को हेरोईन की लख लग जाएगी सैती सराब के वज़े से मरेंगे और 4000 लोग कल इसी समय तक मानसिक रोगों से ग्रस्थ हो जाएगे इसके अलावा और भी तरीकों से हम यह बताते हैं कि हम यह भूल चुके हैं कि हम कितनी अद्भुत रचना है अगले 24 घंटों में लगवक 6000 बीमार और दुविधाक रस्थ लोग सराब के नसे और असमाजिक विवहार के लिए हिरासत में लिया जाएगा और 150 लोग तेज गाडिया चला कर यह साबित करेंगे कि उनकी नजर में उनकी जान कितनी कम कीमती है जिस वज़ा से उनकी और दूसरे लोगों की जान चली जाएगी मिस्टर ओग क्या आप जानते हैं कि इस स्थिती का करण क्या है यह यहां और पूरे विसो में क्यों फैलती है और बढ़ती जा रही है मैंने अपना सेरह लाया और इंतजार किया क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हम आज जैसे हैं हम उससे बहतर हो सकते हैं हाँ यह सच है की जादा तर इंसान इस शुपय होई भावना को सब्दों में बयान नहीं कर सकते परंतो हर इंसान के भीतर ऐसी कोई चीज मौजूद होती है जो उसे जानवरों से पूरी तरह अलग करती है और यही चीज जो लगबग हमारी दूसरी अंतरात्मा होती है हमें अपने नीरस जीवन के और प्रत्यासित छनों में याद दिलाती रहती है कि हम अपनी संपून संभावना के हिसाब से नहीं जी रहे है या तारकिक है कि अगर हम जानते हैं कि हम बेहतर कर सकते हैं और हम बेहतर नहीं कर रहे हैं अगर हम जानते हैं कि हमें अधिक भौतिक चीजे कमाना चाहिए और हम ऐसा नहीं कर रहे हैं अगर हम जानते हैं कि हमें ज़्यादा मुश्किल और तंख्वा वाली नौकरी करना चाहिए और हम नहीं कर रहे हैं तो उस आदमे के बारे में हमारी राय अच्छी नहीं होती जो इस तरह असफल हो चुका है और उस पर हमारे नाम का लेबल लगा हुआ है धीरे धीरे हम उस क्या आदमी से नफ़रत करने लगते है क्या आप मास्छो के बारे में जानते हैं मिस्टर उग। उनकी लिखी हुई बाती मैं ज़्यादा नहीं समझ पाया हूँ सायमन अगर आप धीरे धीरे और सोचते हुए पढ़े तो मास्टलों को समझना आसान है मास्टलों ने एक बार लिखा था कि लोग दो तरह के काम करते हैं या तो अच्छे और बढ़ियां काम जिनकी वज़े से उनमें आत्मसमान बढ़ता है या फिर घटिया और निंदनिये काम जिनकी वज़े से वे खुद को निरर्थक किसी के द्वारा ना चाहा जाने वाला और निंदनिये महसूस करते हैं मेरे विचार से मासलो आगे तक नहीं गया मेरा मानना है कि अधिकांस लोग बिना कोई घटिया या निंदनिये काम किये ही खुद को निरर्थक किसी के द्वारा ना चाहा जाने वाला और निंदनिये समझने लगते हैं अपने काम में लापरवाही, अपने हुलिये के बारे में परवाह न करना जीवन में अपनी स्थिती में सुधार करने के लिए थोड़ी ज़्यादा दिर तक न पढ़ना या काम न करना या अनावशक स्राप पीना या हजार तरह के दूसरे मुखता पुन छोटी-छोटी काम करना उनमें आत्म समान की कमी पैदा कर देता है वे अपने पहले से घायल आत्म छवी को और भी घायल कर देते हैं और अपने आप से और ज़्यादा नफरत करने लगते हैं हमें से अधिकांस में केवल मरने की इच्छा नहीं होती हमें असफल होने की इच्छा भी होती है कई बार साइमन एक लेखक के द्वारा दूसरे लेखक के दिये गए कोटेशन का उलेखती करता था हम सब दुखी हैं मिस्टर ओग हेंडरी मिलर टॉस्ट्रोई के इस वाके से बुरी तरह प्रभावी था अगर आप दुखी हैं और मैं जानता हूँ कि आप दुखी हैं परन्तु साइमन हमें से ज़्यादता लोग सिर्फ इसलिए दुखी हैं क्योंकि हमारे पास समस्याए हैं मैं आपको अभी इस सहर के एक अस्पताल में ले जा सकता हूँ जहां बहुत से लोग भरती हैं और वे बहुत सुखी लोग हैं वे हर समय हस्ते रहते हैं वे अपनी समस्याओं का सामना नहीं करते और उनकी खिर्कियों पर छड़ लगी हुई है मैं सुझाओं नहीं दे रहा हूँ कि हम एक असंभव सी हमेशा सुख से भरे जीवन की कल्पना कर ले जो हमारे सामने समस्याओं ही ना आने दे या असंभव है समस्याओं चाहे छोटी हो या बड़ी हमेशे हर एक के सामने आएंगी और तब तक आती रहेगी जब तक हम जीवित रहेंगे नॉर्मन विंसिन पील ने एक बार कहा था कि उन्होंने एक ही बार ऐसे लोगों को दिखा था जिनके पास समस्याओं नहीं थी जब वे कबरिस्तान गए थे नहीं सुख हर दुख का इलाज नहीं है हम लोग अपनी समस्याओं का सामना करने में इतने अक्षम क्यों है साइमन हम इतने दुखी क्यों है जबकि सुखी रहने के सारे साधन हमारे चारो तरफ बिखरे हुए है क्या यह भी ओरिजिनल सीन की तरह का कोई साप है जो उससे भी बड़ा साप सिद्ध हो रहा है हम दुखी क्यों है मैं आपके कही बात को दोहराना चाहूंगा हम इसले दुखी है क्योंकि हमें आत्म सम्मान नहीं है आत्म गौरों का भान नहीं है हम इसले दुखी है क्योंकि हम यह नहीं मानते कि हम एक विशेष चमतकार हैं इस्वर की खास रचना है हम जानवर बन चुके हैं एक संख्या बन चुके हैं पंचकाड, नौकर, अप्राधी बन चुके हैं हम सीसे में देखते हैं और हमें वे इस्वरिये विशेस्ताइं नहीं दिखती जो पहले बहुत स्पष्टता से नजराती थी। हमने अपने आप में विश्वास करना छोड़ दिया है। हम उन नवन बंदरों में विक्षित हो चुके हैं, जिनके बारे में डेजमंड मौरिस ने लिखा था। या कब हुआ? मैं ठीक से तो नहीं जानता, परंतु मेरी एक परिकल्पना है, मुझे लगता है कि सैद्य कौपर्निकस के साथ सुरू हुआ है। कौपर्निकस? पॉलिंड का खगोल सास्त्री? हाँ, दरसल वह एक डॉक्टर था, खगोल विज्ञान तो उसका सिर्फ सौक था। कौपर्निकस से पहले, लोग या विश्वास करते थे कि वे इस्वर की बनाई सरस्टी के केंदर में हैं, और उपर बनाई गई रौसनिया, उन्हें आनंद और प्रकास देने के लिए हैं, परंतु कौपर्निकस ने या सिध कर दिया कि हमारा ग्रा किसी चीज के केंदर में नहीं है, और प्रित्वी ढूल और पत्थर की छोटी सी गेल है, जो अंतरिक्ष में घूम रही है, और इसे प्रित्वी के आकार से कई गुना बड़ा आग का गोला अपनी कैद में रखे हुए है, इसने हमारे अहंकार को बहुत बड़ा धक्का पहुँचाया, हमने इस प् को नहीं माना, हम सुन्ने को भी तयार नहीं हुए, और फिर, चार सो साल बात हमारा आत्म गौरव एक बार फिर बुरी तरह घायल हुआ, ग्रेट ब्रितेन में एक प्रतिभासाली नेश्रलिस्ट डार्विन ने यहां बताया कि हम लोग इस्वर की विशे संतत्ति नहीं है, बलकि हमारी जड़े जानवरों में है, जिन से हमारा विकास हुआ है, उसने हमारे आत्म गौरव के घाव पर नमक छड़कते हुए यह भी कहा कि हमारी उत्पत्ती जानवरों से हुई है, हमारे लिए यह कड़वी गोली निगलना बहुते कठिन था, कई स्थानों पर तो इ इंसान इसे आज भी नहीं निगल पाए हैं, परन्तो यह कई लोगों के लिए वर्दान साबित हुआ, क्योंकि अब विज्ञान मनुस्य के पास्विक विभार को जान रहा था, और उसे मानिता दे कर उसे माफ कर रहा था, आखिरकार जब हम केबल जानवर हैं, तो आप हम स क्या आसा कर सकते हैं, इस तरह हमारी आत्म छवी, हमारा आत्म गौरव, हमारा आत्म प्रेम, दुख और नर्क की तरफ की सीवी पर कुछ पायदान और गिर गया, डार्विन ने हमें जानवरों का परमिट दे दिया, डार्विन के बाद, डार्विन के बाद, फ्रायड, इस इस आदमी ने हमारे आत्मगौरव के घर की कुछ और खिर्टया तोड़ दी। फ्रैड ने हमें बताया कि हम अपने कई कामों और विचारों को नियंतरित करने में असमर्थ रहते हैं और उन्हें समझने में भी असमर्थ रहते हैं क्योंकि वे प्रेम और घ्रना और दमन से जुड़े हमारे बचपन के अनुभों से उत्पन होते हैं हमने अपने बचपन के अनुभों को अपने आउचितन मस्तिस्क में गहराई से दबा दिया है हमें इसी बात की जरूरत थी अब हमारे पास विश्व के सबसे प्रतिभासाली मेडिकल अधिकारी का लाइसिंस था जिसकी मदद से हम अपने साथ और दूसरों के साथ जो चाहे कर सकते थे हमें अपने कामों के लिए किसी तारकिक स्पष्टी करन की जरूरत नहीं रह गई थी सिर्फ काम करो और परिनामों को लिए अपनी पिता या अपनी माता को जिम्मिदार ठहरा दो साइमन, मैं यह निश्यत करना चाहता हूँ कि मैं आपकी बात समझ गया हूँ आप यह कहना चाहते हैं कि एक समय ऐसा था जब मनुष्य अपने इस्वर से ज़्यादा करीव था जब उसे यह विश्वास था कि वो सचमुच एक अद्भुत रचना है एक ऐसी रचना जिसे इस्वर ने अपने स्वरूप में गढ़ा है परन्तु धीरे धीरे मनुष्य ने ऐसी खोज की जिससे उसका अपनी उच्च अवस्था के बारे में भर्म तूट गया और आखिरकार वो यह सोचने लगा अगर हम लोग इस्वरिये नहीं है अगर हम इस्वर के संसार के केंदर में नहीं है अगर हम सचमुच केवल पसू है और अगर हम अपने कई कामों को समझ नहीं सकते या नियंत्रित नहीं कर सकते तो फिर हमारा महत्व उतना ही है जितना की हमारे बगीचे में लगी खरपतवार का अगर हम वास्तों में बहुत महत्वपूर्ण नहीं है तो फिर हम अपने आप पर किस तरह गर्व कर सकते हैं और अगर हमें अपने आप पर गर्व नहीं है तो फिर हम खुद को पसंद कैसे कर सकते हैं और अगर हम अपने आपको पसंद नहीं करते तो फिर ऐसे आदमी के साथ जिवन किस तरह गुजार सकते हैं इसलिए क्यों न हम अपने आप से मुक्ति पालें हम ज़्यादा पीज गाड़ी चलाएं या ज़्यादा सराब पिएं या ज़्यादा खालें या जान बुझकर ऐसे गलत काम करें ताकि हमें नौकरी से निकाल दिया जाए और हम कोने में बैठ कर अपने अंगुठे चूशते हुए खुझ से कह सके कि हम महत्मिहीन है इसलिए इस बात की क्या परवा करना क्या आपका यही मतलब है बिल्कुल अब मेरी बारी थी अब मैं आत्मगौरव के कफन में एक और किल ठोकना चाहता हूँ साइमन चाहे इसे जब भी सही साबित किया जाए क्या आप प्रोफेसर एडवर्ड जूई और पिट्सवर्ग यूनिवर्सिटी में उनके फाउंडिशन फॉर्दर स्टडी ओफ साइकल से परीचित है हाँ कई साल पहले मैंने उनके फाउंडिशन की मासिक पत्रिका साइकल्स के बहुत से पुराने अंक खरीदे थे मैंने उन अंकों को यही कहीं पैक करके रख दिया था आप उनके बारे में क्या कहना चाते हैं मिस्टर ओग प्रोफेसर डूई ने अपनी जीवन के 40 साल एक अध्धन में लगा दिये है वे यह जानना चाते थे कि हर चीज एक चक्र में होती है चाहे वो भुकंप हो या अच्छी फसल हो या स्टॉक मार्केट की कीमितों में उच्छाल हो या सूरे के धबों में बढ़ोतरी हो या और भी सेक्रोड चीजे हो मैं जानता हूँ प्रोफेसर ड्यूई तीन सार पहले मुझसे मिले थे और उन्होंने कहा कि वे सक्सस अनलिम्टेड में मेरे लेखों से प्रभावित हुए थे उन्होंने मुझसे पूछा था कि क्या मैं उनके साथ चक्रो पर एक पुष्टक लिखने में सहयोग करूँगा जिसे आम आदमी समझ सके मैं उनके आगरा से इतना सम्मानित महसूस करने लगा कि मैंने आउसर को लपक लिया मैंने एक साल तक उनके फाइलो और नोट्स और चार्ट का अध्धन किया और आखिरकार हमने एक पुष्टक तयार की जिसका सिर्शक था Cycles Mysterious Forces That Trigger Coming Events मिस्टर ओग मैं आपको जितना जानता हूँ मैं आपके ज्यान से उतना ही चमितक्रित होता जाता हूँ मैं भी आपके बारे में यही बात कर सकता हूँ साइमन बहरहाल प्रोफेसर ड्यूई का विश्वास है कि हमारे कामों और नजरियों को कोई बाहरी तत्व प्रभावित करता है उनका मानना है कि इस बात की प्रबल संभावना है कि ग्रहों की स्थितियां इंसानों के कारियों को सामोहिक रूप से प्रभावित करती है जिससे हम कई बार लड़ने पर विवस हो जाते हैं, कई बार हम प्रीम करने लगते हैं, कई बार हम लिखने या पेंट करने लगते हैं, और संगीत की धुन तैयार करने लगते हैं, और इस दौरान तारकिक द्रिष्टी से हम सूचते हैं कि हम यह काम कर रहे हैं, उनका कहना है कि हम किसी धागे से बंधी, कटकुतलियों की तरह हैं, और अगर इस धागे को काट दिया जाए, तो हम अपनी पूरी संभावना तक नहीं पहुँच सकते, नहीं हम अपने आत्मगारों को फिर से हासिल कर सकते हैं, मुझे आपका प्रोफिसर पसंद आया, मिस्टर ओग, अब अगर आप इन संभावनाओं पर पले बढ़े हो, कि आप एक धूल के कन की तरह हैं, आपका अपने भागे पर बहुत थोड़ा नियंत्रन है, या बिलकुल भी नियंत्रन नहीं है, और फिर आपको हर दिन ऐसी घटनाओं से जोजना पड़े, जो आपकी व्यक्तिक्ता को न अपने परिवार के सुख अपने भविश्य को लेकर चिंतित रहते हैं, और इसमें आप वो डर भी जोड़ दे कि यह दुनिया प्रदूशन की गटर बन चुकी है, और किसी भी सुबह या नस्ठ हो सकती है, जब यह सारी चीजे होती है, तो आप किस तरह आत्मगौरव का अनभोग कर सकते हैं, क्योंकि आपका ज़्यादतर समय और प्रियास तो सिर्फ जिन्दा बचे रहने के लिए हो रहे हैं, आप अपने बारे में अच्छा या उंचा किस तरह सूच सकते हैं, आप किस तरह सुखी हो सकते हैं, आप में पसंद किये जाने लाएक कौन सी बात रह जाती है, इस तरह के जीवन में कौन सी महान चीज है, इस तरह के जीवन को धरती पर स्वर्ग की संग्या कौन दे सकता है, मुझे लगता है कि आप मुझसे ऐसे प्रश्न पूछ रहे हैं, जो अपने आप में खुद जवाब है, सैमन की भावे तन गई, उसके कंदे वस लंबी चर्चा से ठक गया हो, फिर उसके चहरे पर एक मुस्कुराहट खिल गई, उसकी आँखे चौड़ी होई, और उसने अपनी आवाज उची कर ली, फिरोधा भासी जवाब यह है मिस्टर ओग, कि हमारे खिलाफ इतनी सारे सक्तियों के होने के बावजूद, हम चा रहता है, इसलिए हम अपनी असफलताओं पर सर्मिन्दा होकर रोते हैं, और उसत दर्जे के आम गढ़े में अपने क्रमसा पतन पर सर्मिन्दा होते हैं, हम रेनिशा यूग के उन चित्रों के तरह हैं, जिनमें कुछ पापी आत्माई, नर्क की आग में जोकी जा रही है, और वे अपने हाथ उठा कर मदद मांग रही है, वह मदद जो उन्हें आम तोर पर नहीं मिलती, क्या कोई आसा है साइमन, क्या इतने अंधेरे में एक छोटा दिया जलाने से सचमुच कोई लाब हो सकता है, आसा तो हमीशा रहती है, जब आसा खत्म हो जाएगी, तो दुन तो हम अंधेरे से, अंधेरी रात को भी, दिन से अधिक रौसन कर सकते हैं, मैंने सैतान के वकील की भूमिका निभाना सुरू कर दिया, परंतु क्या मानव जाती उस मोर पर नहीं पहुँच गई है, जहां इसमें सुधार की सारी संभावना ही समाप्थ हो गई है, आम आद इस दुनिया में हर तथा कतित सफलता की अगर एक कहानी है, तो दुखत और सफलताओं की एक हजार कहानिया है, और जनसंक्या वढ़ने के बाद भी यह अनुपात बदलता नजर नहीं आता, मिस्टर ओग, मुझे हैरानी है कि आप ऐसा कह रहे हैं, आप साध सफलता और और युगों की तरह ही माप रहे हैं, आप जो कह रहे हैं, वो आप कह ही नहीं सकते, अगर आपको विश्वास होता की सफलता की माप सिर्फ बैंक बैलेंस से होती है, तो आप अपनी पुस्तक लिख ही नहीं सकते थे, ऐसा मैं नहीं समझता हूँ, परंतु मैं आपको बता दू कि कई कारेक्रमों में मुझसे इंट्रव्यो करने वाला इस तरह का सवाल पूछता है चुकि उसने मेरी पुस्तक नहीं पढ़ी होती इसलिवा सोचता है कि मैंने भी एक और रारा पुस्तक लिखी है जिसमें पाठो को बताया गया है कि सफल कैसे हुआ जाए जिसे हमेशा अमेरी का प्रयवाची समझा जाता है हमें इस बात को तो मानना ही पड़ेगा कि अमीर और सफल इस देश में प्रयवाची माने जाते हैं मैं जानता हूँ यह दुखद है परन्तु सच है फिर जब आप टेलिविजन कैमरे के सामनी या समझाने के कोशिस करते हैं कि आपके पुस्तक का आर्थे खलाब से कोई लेना देना नहीं है और इसका लच्छ तो मानसिक सांती या सुख प्रदान करना है तो आम तोर पर सामने वाला व्यन्यात्वक हसी हसने लगता है इसके बाद वो आप पर ऐसे सवालों के गोला बारी सुरू कर देता है जिनके जवाब देना मुश्किल हो जाता है उदाहरन के तोर पर ठीक है वे लोग कहते हैं कि सुख और मानसिक सांती के बारे में बाती करना आप के लिए बहुत अच्छी बात है परन्तु क्या आप ऐसे आदमी के चेहरे पर मुश्कान ला सकते हैं जिसके नौकरी अभी हाल में छुटी हो जिसके घर में पांच भूखे बच्चे हो और जिसके घर के फ्रिज में खाने के लिए कुछ भी न हो आप जुग्गे में रहने वाली उस युवा विध्वा मा के मन और आत्मा को कैसे सांत करेंगे जिसे उसके माहौल ने कुछल दिया है और वो तीन बच्चों को पालने के लिए संघर्च कर रही है आप किस तरह एक मरते हुए आदमे को विश्वास दिलाएंगे कि वो अब भी अपने बचे हुए जीवन का अनंद ले सकता है आप उस ग्रणी को क्या कहेंगे जिसे पूरा विश्वास है कि उसका जीवन बरतन साफ करने और बिश्टर बिशाने तक ही सिम्मट कर रह गया है आपने जो समस्याइं बताई है मिस्टर रॉग इन में से कोई भी आसान नहीं है परन्तों मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूगी इन में से हर एक या दुनिया में हर एक के भीतर एक पाइलेट रॉस्मी जल रही है कई लोगों में या बहुत हद तक बुझ गई होगी परन्तों मैं आपको या बता दूँ या पूरी तरह कभी नहीं बुझती कभी नहीं जब तक हमारे सरीर में जिन्दगी की एक भी सांस है तब तक आसा है और रैग पिकर्ष इसी विश्वास के सहारे काम करते हैं हमें एक मौका तो दीजिए और हम आपकी पाइलेट लाइट को इंधन परदान करेंगे चाहे या कितने ही धीमी क्यों न हो इनसान का तंत्र आश्चरजनक रूप से जटिल और लचीला है या अपने आपको जीवित मौत के मौँ से निकाल कर एक बार फिर जीवित हो सकता है बसरते की इसे औसर दिया जाए और सही रास्ता दिखाया जाए और यही पर आप जैसे रैक पिकर्षका काम करते हैं जीवित मौत के सिकार लोगों में बानवता के औसफर लोगों में आम तोर पर मैंने पाया है कि जादतर लोग तब तक सहायता स्विकार करने के इच्छुप नहीं होते नहीं वे सहायता स्विकार करने के लिए तयार होते हैं जब तक कि वे पूरी तरह रसातल में न पहुंच जाएं उस बिंदू पर पहुंचने के बाद वे जान लेते हैं कि उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है इसलिए वे मेरी आसान तक्नीक को ज़्यादा अच्छे तरह अपनाते हैं ताकि वे नया जीवन शुरू कर सकें ताकि वे विश्व का महांतम चमतकार कर सकें ताकि वे अपनी जीवित मौत की कैद से बाहर निकल सकें क्या आपने इमर्शन को पढ़ा है मिस्टर रॉग मैंने हाई स्कूल के बाद इमर्शन कभी नहीं पढ़ा कितने सर्म की बात है इमर्शन को 30, 40 और 50 साल के लोगों द्वारा पढ़ा जाना चाहिए स्कूल कॉलेज के बच्चों द्वारा नहीं इमर्शन ने लिखा है हमारी सक्तियां हमारी कमजोरियों से उत्पन होती है हमारी सक्तियां हमारी कमजोरियों से उत्पन होती है जब तक हमें चोट नहीं पहुंचती हमें काटे नहीं चुपते हमें डसा नहीं जाता तब तक हमारा क्रोध जागरत नहीं होता जब किसी आदमी को धक्का दिया जाता है, सताया जाता है, हराया जाता है, तो उसके पास कुछ सीखने का असर होता है वो अपनी बुद्धीमता में व्रधी करता है, अपनी बहुदरी जान लेता है, तत्यों का ज्यान हसिल करता है, अपने अज्यान के बारे में जान लेता है, दंव के पागलपन से मुक्त हो जाता है, सैयम और वास्त्विक कुसलता सीख लेता है परने तो क्या आपका अंतिम लक्ष एक असंवा स्वाप नहीं है? क्या आप भी डॉन कृजोट की तरह इस जीवन के यथार्थ से पलायन करने की कोशिस नहीं कर रहे हैं? और क्या आपको इस बात की चिंता नहीं है कि आपका भी वही हस्र हो सकता है जो कि क्विजोटका हुआ था पुराने मुल्य, पुराने सिधान्त आज काम नहीं करते आपको उन्हें फिर से अर्थपुन बनाने के लिए पूरे माहौल को बदलना होगा साइमन, आप दुन्या को बदलने के बारे में बात कर रहे हैं इसकी बार-बार कोशिस हुई है, हमारे पास मार्टिस या सहीदों की लंबी सुची है जिन्होंने इसी तरह की कोशिस की थी और असफल हुए थे वे असफल नहीं हुए जब सपिसाली रोम उसके सामने ढ़ा गया तो पॉलिनस नामक बुद्धिमान व्यक्ति अपने मानसिक संतुलन को बनाए रखने के लिए एक छोटे मंदिर की देखवाल करता रहा उसके बुद्धिमता पून सब्द आपको किसी भी पुस्तिकाले में मिल जाएंगे वो बुरह और समझदार रैक्पिकर था सही तब असफल नहीं होते जब उनके दिल धड़कना बंद कर देते हैं अगर वे असफल होते तो हम लोग यहां पर बैठकर अपने साजे लक्ष यानि कि दुनिया को बहतर बनाने के लक्ष की संभवना पर विचार नहीं कर रहे होते एक ऐसे दुनिया जिसमें इस्वर के बनाए सभी प्रानी बहतर तरीके से जी सके बुड़ा आदमी अपनी जगह पर वापस लोटा और उसने मेरे घुटने पर अपना हाथ रख दिया मिस्टर ओग क्योना दुनिया को बदलने की कोशिस करें क्योना दूसरों को यह सिखाएं कि वे अपने जीवन में चमतकार कर सकते हैं आदमी अप स्रिस्टी के केंदर में नहीं रहता इस बात का क्या महत्व है जब तक कि वो अपने सुन्दर संसार की रशना मन्चाहे ढंग से कर सकता है आदमी इस बात के परवा क्यों करे कि उसके उत्पत्वी जानवरों से हुई है जबकि वो जानता है कि उसके पास ऐसी सक्तिया है जो किसी और प्रानी के पास नहीं है और उसे इस बात से फर्क क्यों पढ़ना चाहिए कि उसके कुछ कारे उसके बच्वन के अवचितन अनुभों के कारण होते हैं जबकि उसके पास अपने मस्तिस को नियंत्रित करने की सकती है और इस तरह वो अपना मुकदर खुद लिख सकता है किवल मनुष्य ही अपने तक्दीर से किवल मनुष्य ही अपने तरीके से या अंतिम फैसला कर सकता है कि वो अपने जीवन को किस तरह जीए उसने बहुत गहरी और अर्थपून बाते कही थी इसलिए यह जरूरी हो गया था कि मैं चर्चा को रोग दूँ या फिर मूड को कम से कम हलका कर दूँ ताकि मैं उसकी बातों को बचा सकूँ इसलिए मैंने सिग्रेट सुलगा ली और उसे जाल में फसाने की कोशिस करते हुए कहा साइमन जोतिसी आपकी इस बात पर विश्वास नहीं करेंगे कि इंसान में अपने भागे को नियंद्रित करने की सक्ती होती है उसने दुखी अंदाज में सिर हिलाया और फिर मुस्कुराया जोतिसी, नीम हकीम, हाथ देखने वाले, अंक जोतिसी, पारलोकिक विसेस अगे हर पीड़ी के अपने कई सुरक्षा कवच होते हैं बुड़े आदमी ने मेरे बालों को बिखीरते वे कहा क्या आपको सेक्सपियर की अच्छी समझ है मिस्टर रॉग ज्यादा नहीं, प्रिये बूटस, दो सितारों का नहीं है, बलकि हमारा है लेसन सिक्स, मैंने उसके 89 बड़े पर तौफा देखकर उसे आश्चर चकित कर दिया सुरुवाती चर्चाओं में उसने मुझे अपना जन दिन बताया था मुझे जन दिन याद रहा, इस बात से उसे इतनी हैरत हुई कि उसकी जान ही निकल गई मुझे सौपिंग करने से नफरत है, परनतु मैंने दो सनिवार तक सौपिंग की ताकि मैं साइमन के लिए कोई अद्वुद और महतपून तौफा खरीच सकूँ आखिरकार मुझे वुड फिल्ड में मार्सल फिल्ड के दुकान पर वात आफ़ा मिल ही गया इटेलियन कास्ट ग्लास का जेरेनियम प्लांट दो फूट लंबे इस पौधे में रंग भी थे और पत्तियां भी इसे देखकर या लगता ही नहीं था कि यह कांच का पौधा था जब तक कि आप इसे चोकर ना देखें ऐसा लगता था जैसे इसे किसी वगीचे में बड़े जतन से उगाया गया है साइमन की खिड़के के पास एक बॉक्स था पूरे ब्लॉक में उसी की खिड़के के बाहर ऐसा बॉक्स था उसका कहना था कि जब वो यहाँ पर रहने के लिए आया था तभी उसने इसे बना कर बाहर टांग दिया था हर साल वो इसकी मरमत करता था और इसमें ताजी हरे रंग से पींट करता था हर वसंत में वो उस बॉक्स में जेरेनियम प्लांट के अंगिनत बीज डाल देता था क्योंकि जेरेनियम प्लांट उसका फैब्रेट प्लांट था यह पौधे आसमान के तरफ उठने का अपना संगर्स सुरू करते थे फिर वे पीले पढ़ने लगते थे और आखिरकार सूप कर मर जाते थे उसने मुझे बताये कि पिछले साल उसने अपने किसमत को बदलने की कोशिस की और गर्मी की सुरूबात तक ठहर कर थोड़े बड़े पौधे खरीदे दो सब्ता बाद वे भी भूरे पढ़कर मुर्जा गए परन्तो उसने हार नहीं मानी वो फैसला कर चुका था कि वीजों की एक केटलोग से अगले वसंत में नए वीज खरीदेगा बूरे आदमी का कहना था कि दमिस किया सेक्सिन होसन में जेरेनियम पौधे के साथ कभी कोई समस्या नहीं आई एक पर उसने इस बात का लंबा वर्नन किया कि वो किस तरह जाड़े के आने से पहले अपने प्रीय पौधे को खोदा करता था और उन्हें बेस्मेंट में सूपने के लिए रख देता था और वसन्त में उन्हें फिर से मिट्टी में गाड़ देता था उसने हस्ते वे बताया कि जीवित वस्तूओं को नया जीवन सुरू करने के छेतर में या उसकी सुरुवाती सफलताई थी उसके लगाए हुए कुछ जेरेनियम पीस साल से अधिक की उम्र के थे पर तो सिकागो में नहीं सैमन इसके लिए प्रदूशन को जिम्मेदार ठहराता था कोई चीज मौत की इस बारिस में कैसे जिन्दा रह सकती है जबकि उपर से और सड़क पर चलती कारों से इतना प्रदूशन हवा में है बाहर देखे मिस्टर ओग अज पुर्णवासी है क्या आप इसे देख सकते हैं? नहीं, हम लोग अपने ही पैदा किये हुए कच्रे में डूबे हुए हैं हम इसमें नहाते हैं हम इसमें सांस लेते हैं हम इसे खाते हैं यहाँ तक कि मैं जो पानी अपने पौधे को देता हूँ उसमें भी ऐसे रसायन है जो कौक्रोज को मार सकते हैं आज किवल पौधे और पक्षी मर रहे हैं कल ना जाने क्या होगा? परंतु मुझे विश्वास है कि आखिकार मैं जेरिनियम के पौधे को उगा ही लूँगा और मानव जाती समय रहते जाग जाएगी और इस विश्व को एक विशाल कच्राघर बनने से बचा लेगी ऐसा संभव बनाने के लिए रैग पिकर्श की सेना की जरूरत होगी साइमन इस ग्रह को बचाने के लिए हर इनसान को अपना रैग पिकर खुद बनना होगा उसे मुक्ती के लिए अपने परोसी पर निरभर नहीं रहना चाहिए मेरा यकीन कीजिए Mr. Aug एक ना एक दिन ऐसा जरूर होगा सेल्समेन ने काच के पौधे को सुन्दर कागज में लपीट कर गिफ्ट रैप कर दिया जब साइमन ने दर्वाजा खुला तो मैंने बड़े सुनहरे बॉक्स को उसके हाथों में दे दिया और इतना ही कहा हैपी बर्ड दे प्रिये दोस्त उसने बक्सा लिया उसका मूँ खुला का खुला रह गया उसने मूँ से सब्ध नहीं निकल रहे थे फिर उसकी आँखों के कोने में आसु बहने लगे उसने बक्से को फर्च पर साउधानी से रख दिया और मुझे गले लगा लिया आखिरकार उसने अपने हाथों में मेरे शेहरे को भरते हुए मेरे माथे को चूम लिया मिस्टर ओग 35 साल में पहली बार किसी ने मुझे बड़े गिफ्ट दिया है आपको कैसे पता चला कि आज मेरा जन दिन है एक रात को आपके मुझे निकल गया था आप बक्से को खोल कर तो देखिए मैं ऐसा नहीं कर सकता यह इतना सुन्दर लग रहा है कागज बहुत ही सुन्दर है इसे फाड़ा नहीं जाना चाहिए यहां केवल कागज है आगे बढ़िए, खोल दीजिए साइमन ने जुक कर बड़े बॉक्स को अपनी तरफ खीचा ताकि उसके पैर बक्से के दोनों तरफ पहुँच जाए पहले तो उसने साउधानी से रिबन खोले फिर उसने अपनी उंगलियां कागज के नीचे डाली और धीरे धीरे कागज हटाया इसके बाद उसने अपना पॉकेट नाइफ निकाला और अंदर के कवर हटाये उसने अंदर देखा और उसकी भृकुटियां तन गई फिर उसने टीसू पेपर हटाना सुरू किया जो पौधे के चारो तरफ लिप्टा हुआ था वह बच्चों की तरह रूमान्चित था और अनुमान लगा रहा था कि अंदर क्या होगा इस तरह का उत्सा केवल क्रिस्मस के समय देखने को मिलता है आखेकार उसने सारे कवर हटा दिये और काटन से काच के अपनी तौफे को बाहर निकाल लिया जेरेनियम? मुझे यकीन नहीं हो रहा है इतना सांदार पौधा मैंने जितने भी पौधे देखे हैं या उनमें सबसे सुन्दर जेरेनियम प्लांट है और या असली नहीं है हे इसवर या काच का बना है मिस्टर ओग आपने या अद्बुत कला करती कहां खोजी और देखिये इसके रंग को तो देखिये एक बार जेरु सेलम में मैंने इसी तरह के रंग के जेरेनियम प्लांट को दिखा था मैंने इसे इसके मालिक से खरीदने की कोशिस भी की थी परन्तु मैं सवल नहीं हुआ इतना सांदार तौफा इतना महंगा तौफा मिस्टर ओग मैं क्या कह सकता हूँ कुछ भी ना कहें साइमन मैं खुश हूँ कि आपको या पसंद आया या तकिवल प्रेम का एक छोटा सा प्रतीक है और या उन लंबी चर्चाओं के लिए धन्यवाद का प्रतीक भी है जिनमें आपने ग्यान और आसा पर मुझसे घंटो बाते की है हैपी बर्दे और इस्वर करें कि आप 89 साल और जीएं अब तक वो अपने पैरों पर था और पौधे को लेकर इधर से उधर घूम रहा था वो उसे रखने के लिए आदर्श इस्थान की तलास कर रहा था उसने इसे कौफी की टेबल पर रखा पीछे आया कुछ मिनुटों तक इसे देखा अपने सेर को हिलाया और इसे वहां से हटा दिया फिर उसने इसे टेलेविजन सेट के उपर रख कर देखा नहीं फिर अपने परिवार की तस्वीरों के पीछे मेज पर रख कर देखा पहले से बहतर परंतु अब भी आदर्श नहीं उसे तौफे को इधर से उधर ले जाते हुए देखकर मेरे मन में अचानक एक खयाल आया साइमन दरसल इस जेरेनियम के लिए एक हिसान आदर्श है वो अनिच्छा से ठहरा जैसे मैंने उसकी आनंद में बाधा डाल दी हो कहा में स्टर रॉग देखिए यह काच का बना है इसमें प्रदूसन से इसे कोई नुकसान नहीं होगा क्यों न इसे आप बाहर रखें अपने खिड़की के बॉक्स में इस पूरे सहर में ऐसा कौन होगा जिसकी खिड़की में लाल जेरेनियम लहला रहा होगा इस नवंबर में दिसंबर में जन जब आप पारकिंग स्थर पर अपनी कार पार्क करते हैं मैं ऐसा ही करता हूँ परन्तों या सम्मान मैं आपको देना चाहता हूँ सम्मान अपका क्या मतलब है इस पौधी को वहाँ आप लगाईए ठहरिये जरा मैं अपने आउजार तो लिया हूँ और हम दोनों ने अपन 95 डॉलर के जरेनियम प्लांट को लगाया मैंने खिड़के के बॉक्स की लगबग जमी हुई काले मिट्टी में एक गड़ा किया सायमन ने मुझे पौधा पकड़ाया और मैंने उसे नीचे गार कर उसे मिट्टी से इस तरह ढख दिया कि केवल पौधा ही दिखाई दे फिर सैमन चिलाया अब मेरे पास आखिरकार मेरा जरेनियम है आप देख रहे हैं ना जिसमें लगन होती है वो कभी असफल नहीं होता जिसमें लगन होती है वो कभी असफल नहीं होता आपके सिवा कौन इस तरह का तौफा ला सकता है या तौफा मेरे प्यारे रैक पिकर के मैंने दिखा कि वह अपनी भावनाओं को काबो में रखने के लिए संघर्ष कर रहा था उसकी होट काप रहे थे और उसकी आँखें आधी बंद थी मैं सोच रहा था वह ना जाने किन यादों में डूबा होगा परंतु मैं खामोश रहा आखिरकार उसने अपना सिर हिलाया जैसे वो यादों को हटा रहा हो और उसने कहा दुनिया में इससे बुरी कोई चीज नहीं की किसी बुड़े आदमी के पास उम्र को छोड़ कर कोई और चीज नहो जो यह साबित कर सके कि उसने इतना लंबा जीवन जिया है मैं जानता हूँ कि यह किसने कहा है सेने काने ठीक है ना मिस्टर ओग आप अपने पचास वर्षों की उम्र के मान से बहुत ज़्यादा समाठ है परन्तु आपकी उम्र के मान से आपके पास साबित करने के लिए बहुत कुछ है साइमन आपके बल उनी सालों का हिसाब लगा ले जो अपने एक रैग पिकर की तरह गुजारे है और इतने सारे लोगों की मदद की है हाँ वे लोग कच्रे घर में पड़े मेरे देवदूद थे मैं उनमें से हर एक से प्रेम करता हूँ वे स्वरग का मेरा टिकट है लीसा और एरिक तक पहुँचने का मेरा पासपोट है साइमन मुझे बुढ़े होने के बारे में सेनेका के बज़ाए हेंडरी फोड की कही बात बहतर लगती है कौन सी फोड ने कहा कि अगर आप दुनिया में पचास साल से अधिक की उमर वालों का सारा अनुभव और ग्यान ले ले तो फिर दुनिया में इतना दिमाग और हुनर नहीं बचेगा कि इस दुनिया को चलाया जा सके परंदो मिस्टर ओग फोड ने यह तब तक नहीं कहा था जब तक कि वे खुद पचास साल से अधिक के नहीं हो गए थे और इसके अलावा अठारवी सदी के जर्मन कॉमेडियन रिक्टर की कहावद भी है क्या आप जानते हैं मुझे मालूम था कि आप मुझ पर बहारी पड़ेंगे बताईए रिक्टर ने कहा था सुबह के सपने की तरह हम जितना लंबा जीते हैं जिन्दगी उतने ही चमकदार होती जाती है और हर चीज का कारण अधिक साफ दिखाई देने लगता है रिक्टर ने कहा था सुबह के सपने की तरह हम जितना लंबा जीते जाते हैं जिंदगी उतनी ही चमकदार होती जाती है और हर चीज का कारण अधिक साफ दिखाई देने लगता है पहले जो चीजे हमें रहसमई लगती थी अब वे कम रहसमई नजर आती है और पहले जो रास्ते हमें घुमाओदार लगते थे, वे जीवन के अंट में हमें सीधे नजर आने लगते हैं मानो मुझे किसी चुम्बकीय सक्तिने घीचा हो, मैं अचानक अपनी खुर्सी से उठा, सैमन के पास गया, और उसके कदमों के पास बैठ गया, मैंने उसके सुन्दर चेहरे के तरफ देखा और कहा इस्वर का मिमोरिंडम, मुझे लगता है कि मैं उसके लिए तैयार हूँ, अगर आप मुझे यह दे देंगे, तो मैं इसे गौरव और सम्मान की बात समझूँगा मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं इसे दुनिया तक पहुँचाने के लिए अपनी तरफ से हर संभो प्रयास करूँगा हमारे इतिहास में पहले कभी हमें इसकी इतनी ज़्यादा जरूत नहीं थी बुड़े आदमी ने हलके से आ भरी और उसके चहरे पर रहत का भाव साफ जलक रहा था मैं डर रहा था कि साइद आपने मेरे प्रस्ताओ को ना मंजूर कर दिया या फिर इतने महीने गुजरने के कारण आप उस बात को भूल गए आपकी स्विक्रती मेरे लिए इस जेरेनियम से भी बड़ा तौफा है मैंने भी अपने प्रस्ताओ के बारे में दुबारा विचार किया है आपका मतलब है कि अब आपके विचार बदल गए है सैमन नहीं नहीं यह बात नहीं है मैं केवल यह चिंता कर रहा हूगी साथ लोग इसके संदेश को गंभीरता से नहीं लेंगे मिस्ट रॉग क्योंकि यह इतना छोटा, आसान और मोलभूत है इन दिनों ऐसा लगता है कि आत्मसुधार के निर्देश जितने अधिक जटल, अलंकारिक और महंगे होंगे लोग उनकी तरफ उतने ही अधिक आकरशित होंगे डेल कारनेगी, जो रोथिया ब्रांड, नेपोलियन हिल, नॉर्मन विंसेंट पील और आपके डेवलोक्रिल्मेंट स्टोर जैसे लोगों को सिर्फ इसले महत्पूर नहीं समझा जाता क्योंकि वे जीवन की समस्याओं के आसान और काम में आने वाले समाधान सुझाते हैं इसके अलाबा, किसी व्यक्ति को आमने सामने की चर्चा में सला और परामर्श देना एक बात है और पुस्तक में पढ़ना दूसरी बात इस्वर के मेमरिन्नम को पढ़वाने से पहले आमने सामने की चर्चा में आदमी को सही तरीके से तयार गिया जा सकता है क्योंकि आपके व्यक्तित्व की सक्ति आपके संदेश को अधिक ससक्त बनाती है या बिल्कुल ही अलग बात है कि हम इन सब्दों को कागच पर उतार कर किसी के सामने रखते और इससे पहले कोई तयारे ना करे व्यक्तिकत रूप से उसके दिमाग को इस संदेश के लिए तयार ना करे साइध इस वज़ा से या इतना ससक्त नहीं बन पाए जिससे पढ़ने वाला आदमी कारे करने के लिए प्रिवित हो सके साइमन विद्वान परंतु अनुखोहीन आलोचकों का ऐसा छोटा समू हमीशा रहेगा जो आपको दोस देगा कि आप बेहर जटिल समस्याओं के इतने आसान समाधान दे रहे हैं उनकी नजर में इन समस्याओं को केवल मनुविसलेसक की चैंबर में ही ठीक किया जा सकता है पांच साल तक पचास डॉलर प्रतिसपता की दर से की गई थेरेपी से परंतु मैं हर उस इनसान से एक डॉलर ही चाहूंगा जो कार्नेगी, पील, प्रांट, हिल, स्टोन और ऐसे ही अन्य लेखों की पुस्तके पढ़कर क्रेरित हुआ है और बिना उनसे मिले ही उसने अपने जिन्दगी बदल ली है इन लेखों में मेंडीनों का नाम भी जोड़ दें मैं उस समू में कभी न कभी सामिल हो जाओंगा साइमन क्या आप अब भी अपने संदेश को जन्ता तक पहुँचाना चाहते हैं क्या आप अब भी गिनेजुने लोगों के बजाए हजारों लोगों की मदद करना चाहते हैं बिलकुल इस्वर के मेमोरेंडम के सफलता के लिए दू बाते जरूरी है पहली बात तो यह कि इसकी आवसत्ता होना चाहिए और फिर इसका इतना बड़ा वित्रन तंत्र होना चाहिए ताकि यह उन लोगों तक पहुँच सके जिने इसकी जरूरत है मुझे याद है कि लिलियन रौथ ने अपनी पुस्तक I will cry tomorrow में लिखा था कि वे अपनी जीवित मिलत्यू यानी सराब खोरी से किस तरह मुक्त हो पाई वे तब तक ऐसा नहीं कर पाई जब तक कि उन्होंने आखेकार तीन सबसे कठिन सब कहना नहीं सिखा यह सब्द थे मुझे मदद की जरूरत है आपने मुझे खुद बताया था कि लोगों की मदद करने का सबसे अच्छा समय वह होता है जब उनके सारी आसा खत्म हो चुकी होती है और उन्हें सहारा देने वाला कोई नहीं होता साइमन अगर आप सुन सके तो आपको इस दुनिया के हर सहर और हर मुहले में रहने वाले हर स्टेटस और व्यवसाय के लोगों का कोरश सुनाई देगा जो मदद के लिए चिला रहे हैं इस वक्त आपके संदेश की इतनी ज़्यादा जरूरत है कि हम इसका अनुमान नहीं लगा सकते अमीर हो या गरीब स्वेथ हो या अस्वेथ सुन्दर हो या कुरूप भीड हो या अकेला इंसान सबको मदद की जरूरत है ऐसे करोड़ लोग हैं जो मानते हैं कि जीवन उनका जीवन स्वर्ग नहीं बलकि नर्क है धर्ती पर नर्क साइमन ने अपना सिर घुमा लिया था और वो बहुत ध्यान से मेरी बाते सुन रहा था जैसे आम तोर पर मैं उसकी बाते सुना करता था उसने कोई जवाब नहीं दिया और इसलिए मैं आगे बोलता रहा सफलता के लिए जिस दूसरी चीज की जरूरत है वो यह है कि मेमरेंडम को उचीद सोकेज और वित्रन तंतर मिले हलाकि मैंने अभी इसे पढ़ा नहीं है परन तो मैं आपसे यह वादा करता हूँ मैं इस्वर के मेमरेंडम को अपनी अगली पुस्तक में सामिल करूँगा और मैं आपके बारे में भी लिखूँगा और मैं इस पुस्तक का नाम रखूँगा यानि दुनिया का सबसे महान चमतकार हम दुनिया को बताएंगे कि यह चमतकार कैसे किया जाए किस तरह अपने जीवन को नए सीरे से ढाला जाए और जीवित मृत्यों से बाहर निकला जाए आप मेरे लिए यह सब करेंगे आपके लिए तो करूँगा ही परन्तों उन सब लोगों के लिए भी करूँगा जो जीने का एक मौका चाहते हैं और उन्हें यह एसास भी नहीं है कि वे ऐसा आसानी से कर सकते हैं अचानक उसकी जोरदार हसी पूरे अपार्टमेंट में भर गई मिस्टर ओग मुझे प्रेसिडेंट के रूप में अपने पुराने दिन याद आ गए ज्यादतर मेमरेंडम के कारवन कौपिया ही होती है जो उस ओफिस या संगठन के अलग-अलग लोगो या डिपार्टमेंटों को दी जाती है इस वर के मेमरेंडम की कौपियां क्या हम पूरी दुनिया में बाटेंगे क्यों नहीं हमारी इस कंपनी यानि दुनिया में 4 बिलियन कर्मचारी है जो बहतर जीवन के प्रमोशन के लिए संगर्स कर रहे है या अगर वे जान ले कि ऐसा कैसे हो सकता है तो संगर्स करना चाहेंगे हमें उन सभी को एक मौका देना चाहिए ताकि वे दुनिया का सबसे महान चमतकार कर सकें और जब ऐसा होगा तो हमारा स्वर्ग यहीं इसी धर्दी पर उतर आएगा हम उन्हें बता देंगे कि ऐसा कैसे किया जा सकता है मिस्टर ओग हम उन्हें जरूर बताएंगे कि ऐसा कैसे किया जाता है साइमन जब मैं आपके साथ होता हूँ तो वक्त कैसे गुजर जाता है या पता ही नहीं चलता इस बार भी ऐसा ही हुआ है मुझे अब चलना चाहिए क्या मैं आपका मेमरेंडम ले जा सकता हूँ ताकि मैं उसे वीकेंड की छुटियों में पढ़ सकूँ किसी और को उसकी हिचकी चाहट नजर नहीं आती पर मुझे आ गई आज नहीं मेरे दोस्त पर जल्दी ही बहुत जल्दी यह आपके पास होगा मैं जानता था कि दवाओ डालने से कोई फाइदा नहीं होगा ओके गुड नाइट प्रे दोस्त गुड नाइट दोस्त और बड़े पाटी के लिए धन्यवाद जिसे मैं कभी नहीं भूल पाऊंगा आपने सचमच मेरे लिए इस रात एक कैंडल जला दिया है जब मैं पारकिंग स्थल के केट के नीचे से घुचा जिसे उसने लगबग एक सार पहले उस दुफानी दिन में मेरे लिए उठाय था तो मैं घुमा और मैंने उसके अपार्टमेंट के खेकी की तरफ देखा वहाँ पर उसके लिविंग रूम से आदी गरम रौसनी में सैमन के नया लाल जेरिनियम हिलता हुआ दिख रा था लिसन सैवन उस सुमवार को मोटा भुरा लिफाफा मेरी डिस्क पर रखा हुआ था मैं उस दिन को कभी नहीं भूल पाऊंगा एक बार फिर मैं बाहर गया हुआ था मुझसे कहा गया था कि यह मेरी पुस्तक के प्रमोसन का आखरी टूर है इसमें दो सप्ता बारा हवाई यात्राएं दस सहर होटल के दस अजीब बिस्तर सुबा जल्दी उठाने वाले दस फून और सवाल जवाब की अनंत स्रिंखला सामिल थी जो न्यू आर्लियंस से मौन्टेरी तक जारी रही मैं ओफिस जल्दी आ गया था मैंने सूचा था कि एक घंटे पहले पहुँचकर मैं जल्दी से अपनी भरी हुई डाक की बास्कित को निप्टा लूँगा ताजी ब्रो की हुई कॉफी की महक ओफिस में भरी हुई थी केवल वाई नूरामजिक जो हमीशा जल्दी आ जाया करती थी मुझसे पहले आई थी मैंने भुरे लिफाफे को उठाया लिखावट देखकर मैं अतम की थोकर घबरा गया बाई हाथ के उपरी कोने में जहां आमतोर पर रिटर्न एड्रस लिखा होता है वहाँ पर लिखा हुआ था बुढ़े रैकपिकर की ओर से फेरवल गिफ्ट लिफाफे के बीचों बीच फेरा नाम और बिजनेस एड्रस लिखा हुआ था उपरी कोने में दाय हाथ पर टिकट लगे हुए थे एक डॉलर और बीस सेंट के परन्तु टिकट कैंसल नहीं किये गए थे पोस्ट ओफिस की सील कहीं नजर नहीं आ रही थी मेरे हाथ से पैकेट छूट गया और मैं तेजी से बाहर की तरफ भागा जैसे ही मैंने हॉल के तरफ जाने वाला दरवाजा खोला पैट अंदर दाखिल होई जब उसने देखा कि मेरे चेहरे पर हवाईया उड़ रही है तो वेलकम बैक कि उसकी मुस्कुराहट गायब हो गई क्या बात है मैंने उसकी बाहा पकड़कर उसे अंदर की तरफ खीचा फिर मैंने कालीन से घीरे हुए पैकेट को उठा कर पूछा यह पैकेट हमें कब मिला उसने मेरे हाथ से लिफाफा लिया संदेश को पढ़ा और अपने कंधे उचका दिये मैं नहीं जानती आपकी सारी मेल सोफि पर रखी है मैंने इस लिफाफे को पहले कभी नहीं देखा जब मैं सुक्रवार को ओफिस में ताला लगा कर गई थी तब यह लिफाफा यहां नहीं था या आज ही सुबा आया होगा हो सकता है कि इसे कोई संदेश वाथ लाया हो मैंने फोन के रिसीवर को लबबक उखाड़ी दिया और उस पर 24 डाइल किया हमारे सब्सक्रिप्शन डिपार्टमेंट का नंबर सब्सक्रिप्शन मैनेजर बारबरा वायट को तुम मेरा स्वगत करने का मौका ही नहीं मिला बारबरा वाय को मेरे ओफिस में भेजो वाय जल्दी ही दरवाजे पर परिशान से खड़ी थी उसके सुन्दर से चेहरे पर चिंता और अश्र के भाव थे कि आखिर मैंने उसे क्यों बुलाया है वाय क्या आज ओफिस तुमने खोला था हाँ मैं हमेशा ओफिस खोलती हूँ मैं जानता हूँ क्या किसी ने यह पैकेट तुमें दिया था नहीं जब तुम आई थी तब क्या तुमें हौल में कोई अजनभी दिखा था नहीं सिवाए गेट कीपर यानी चारली के आसपास कोई नहीं था मैंने हमेशा की तरह कॉफी बनाई बर्दन भरने का इंतिजार किया अपनी लिए एक कप कॉफी भरी और वापस हॉल के पार चली गई क्यों क्या बात है कोई बात नहीं वाई चिंता मत करो धन्यवाद मैंने पैकट को अपनी डिस्क पर पठका अपनी टॉप कोट को उठाया और ओफिस के बाहर दोड लगा दी सिकागू में जाड़ी के पहली वर्फ गिरने के कारण फुटपात सफीद हो रही थी और मुझे ऐसा याद है कि मैं जब पारकिंग स्थल के पार दोड लगा रहा था तो मैं कई बार फिसला और गिरा परन्तु मैं विंथ्रॉप स्ट्रिट से पार होता हुआ साइमन की अपाटमेंट लॉबी में घुस गया मैंने घंटी वजाने के जहमत नहीं की और स्टीडियों को दो-दो करके चड़ गया जब मैं दूसरी मंजल पर पहुँचा तो मैंने साइमन के अपाटमेंट के दरवाजे को पीटना सुरू कर दिया दरवाजा आखिरकार खुला और मेरे सामने लाल चेहरे वाली एक मोटी सी महिला खड़ी थी जिसके बाल पिन में बंधे हुए थे उसकी गोद में एक रोता हुआ बच्चा था दूसरा छोटा और मोटा बच्चा उस महिला के पुरानी गुलावी नाइटी को कसकर पकड़े हुए था मैंने सोचा साइमन साइद दया के किसी और रैकपिकर मिसन में जुटा हुआ था मिस्टर पॉर्टर से मिलना था कौन? मिस्टर पॉर्टर बुढ़ा आदमी जो यहां रहता है यहां पर पॉर्टर नाम का कोई आदमी नहीं रहता आप क्या कह रही है? वे यहां सालों से रह रहे हैं उनसे कहिए कि ओग मेंडी नो उनसे मिलना चाहता है देखे मेरा नाम जॉनसन है मैं इस कूड़े घर में चार साल से रह रही हूँ और मुझे पता होना चाहिए कि यहां पॉर्टर नाम का कोई आदमी नहीं रहता वो दर्वाजा बंद करने लगी परन्तु मैंने अपनी बहां से दर्वाजे को थाम लिया और कमरे में घुज गया देखिए आप मेरे साथ मजाक मत कीजिए मैं इस अपार्टमेंट में सैक्रो बार आ चुका हूँ साइवन पॉर्टर नाम का एक पुढ़ा आदमी यहां रहता है वो कहां है पर जमा किताबों का धेर भी वहां नहीं दिख रहा था कालीन के जगा एक भद्दा सा नारंगी और नीला लिनोलियम था महिला अब अपने बच्चे को अपने सीने से कसकर चिपका चुकी थी उसने चीखा देखो मैं तुमको पांच सकेंड का समय देती हूँ कि तुम यहां से दफा हो जाओ वरना मैं चिलाने लगूँगी और पुलिस को बुला लूँगी मेरे अपार्टमेंट में इस तरह घुसे चले आने का क्या मतलब है गुंडे कहीं के तुमको या तो जेल में होना चाहिए या पागल खाने में यहां से फॉरन दफा हो जाओ मेरे पैरों में जान नहीं बची थी मेरे पेट में बल पड़ रहे थे मेरे इच्छा हो रही थी कि मैं उल्टी कर दूँ मैं धीरे से दरवाजे के तरफ मुड़ा और अपने हाथ उठाते वे निरासा से कहा मुझे माफ कर दीजिए साथ मैं गलत अपार्टमेंट में आ गया हूँ क्या आप साइमन पॉर्टल को जानती है बुढ़ा आदमी सावला सा बहुत लंबा और उसके पास एक कुत्ता भी है इस बिल्डिंग में ऐसा कोई आदमी नहीं रहता मैं यहाँ चार साल से रह रही हूँ और मुझे मालूम है कि यहाँ कौन रहता है अगले वाले घर में इस तरफ एक छोटी बुड़ी इटेलिन महिला और उसकी पुत्री रहती है उस तरफ एक अस्वेत व्यक्ती अकेला ही रहता है मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि यहाँ पर पॉर्टर नाम का कोई आदमी नहीं रहता और अब मैं चिलाने वाली हूँ मैंने एक बार फिर माफी मांगी और हॉल में वापस आ गया दरवाजा धलाम से बंध हो गया और मैंने उस पर लिखे हुए अपने परीचे परीचित अंक को देखा जिसे मैंने पहले ना जाने कितनी बार देखा था 21 मुझे कमजोरी महसूस हो रही थी और इसलिए मैं अपने विचारों को सू विवस्तित करने के लिए वहीं सीडियों पर बैठ गया वो कहा था क्या मैं सपना देख रहा था अगर ऐसा है तो यह कितना भयानक सपना था मैंने सोचा कि किसी भी छन रोड सरलिंग सीडिया चड़कर उपर आएगा और नाइट गैलरी के एक और संसकरन्द में मेरा स्वागत करेगा तभी मेरे दिमान में एक विचार आया मैं सीडियों से नीचे भागा लॉबी पार की और बेस्टमेंट में पहुँच गया एक सीरे पर मुझे रोसने दिखी एक चाया से आकरती एक कुर्सी पर बैठी हुई थी एक छोटा सा बल्ब जल रहा था क्या आप ही यहां के गेट कीपर हैं? यस सर आप यहां लंबे समय से हैं पूरी रात से मैं यही हूँ नहीं नहीं मेरा मतलब है कि आप यहां कितने समय से काम कर रहे हैं इस फरवरी में 11 साल पूरे हो जाएंगे क्या इस बिल्डिंग में साइमन पॉर्टर नाम का किराएदार रहता है? लंबा आदमी, सावला सा लंबे बाल, दाढ़ी जो अबराहम लिंकन के तरह देखता है उसके पास एक कुता भी है हम इस बिल्डिंग में कुतों को नहीं घुषने देते क्या आप इस हुलिये के किसी आदमी को जानते हैं? नहीं सर क्या आपने इस तरह के आदमी को देखा है? यहां या बाहर सड़क पर? नहीं सर मैं इस बिल्डिंग में रहने वाले हर आदमी को पहचानता हूँ और आसपास रहने वाले हर आदमी को भी अच्छी तरह पहचानता हूँ यहाँ पर ऐसा कोई आदमी नहीं रहता और इस ब्लॉब को तो छोड़ी दें इसके आसपास भी ऐसा कोई आदमी पिछले 11 सालों से नहीं रहा मैं आपको इस बात की गारिंटी देता हूँ क्या आपको पूरा विश्वास है? बिलकुल मैं वापस सीन्यों पर पहुँचा सड़क पार करके पार्किंग इस्थल तक गया और अपनी कार का ताला खुला अन्तता मैं फास्टर एवेन्यू पुलिस स्टेशन गया हलाकि मुझे याद नहीं है कि मैं वहाँ कैसे पहुचा मैंने अपनी कार को दो नीली स्क्वेड कारों के बीच लगाया और स्टेशन के भीतर भाग कर पहुचा मैंने बिसब्री से इंतिजार किया कुछ देर बाद युवा पुलिस सार्जेंट ने मेरी तरफ देखा सार्जेंट मेरा नाम मैंडीनो है और मेरा ब्रॉडवे में बिजनिस है हा सर्ड एक आदमी लापता हो गया है मेरा एक दोस्त 6353 विंथ्रॉप स्ट्रीट के एक अपार्टमेंट में रहा करता था मैं उसे एक साल से भी अधिक समय से जानता हूँ मैं दो सब्ता से बाहर गया था और जब मैं वापस लोटा तो आज सुबह मुझे अपनी डिस्क पर एक लिफाफा मिला जिसमें उसने लिखा था कि या उसकी तरफ से फियरविल गिफ्ट है उस पैकेट में क्या था मैं नहीं जानता जैसे ही मैंने फियरविल सब्ट पढ़ा मैंने उसके घर की तरफ दोड़ लगा दी और और वह वहां नहीं था उसके अपार्टमेंट में कोई दूसरे ही लोग रह रहे थे और उनका कहना था कि ऐसा कोई आदमी महा कभी नहीं रहा और वे ऐसे किसी भी आदमी को नहीं जानते आपको पुरा विश्वास है कि आप सही अपार्टमेंट में गए थे मैं वहाँ सैक्रो बार जा चुका हूँ 21 नमबर का अपार्टमेंट मैंने बिल्डिंग के गेट कीपर से भी बात की वो भी साइमन पॉर्टर नाम की किसी आदमी को नहीं जानता उसका कहना है कि इस नाम का कोई आदमी उस बिल्डिंग में पिछले 11 सालों में कभी नहीं रहा सैमन पॉर्टर लापता हो चुका है क्या आप ठीक ठाक है सर? हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ मैंने सराब नहीं पी रखी है नहीं मैं पागल हूँ मैं इस तरह की पागलपन भरी कहानी कैसे इजाद कर सकता हूँ हमने इससे भी ज़्यादा पागलपन की कहानिया सुनी है बिल्कुल सुनी होगी उस आदमी का नाम क्या था? पॉर्टर सैमन पॉर्टर लगवग 80 साल की उम्र लंबे काले बाल और एक दाड़ी उसके पास एक कुत्ता भी था सार्जिंट ने सिग्रेट जलाई और कई सेक्टिंट तक मुझे गौर से दिखा फिर वा बिना कुछ कहे मुड़ा और पीछे के ओफिस में चला गया लगवग 15 मिनिट बाद वह वापस आया हमने साइमन नाम के या आपके बताय हुलिये के किसी आदमे को कम से कम पिछले तीन सब्ताहों से इस इस इलाके में गिराफ्तार नहीं किया है परन्तो यह एक बड़ा सहर है क्यों न आप कुप काउंटी अस्पताल में पता करें ठीक है और हाँ एक और जगह भी आप पता कर सकते हैं कहाँ विस्ट पार्क के काउंटी मार्ग में मैं अस्पताल के तरफ चल दिया उन लोगों ने सहनुभुती और धहर से मेरी बात सुनी और अपना पिछले 14 दिनों का रिकार्ड चिक किया साइमन नाम का या उसके जैसे हुलिये का कोई भी आदमी वहां किसी भी तरह के इलाज के लिए नहीं आया था उन्होंने भी यही सुझाओ दिया कि मैं मार्ग जाकर पता लगाऊं मैं गया वहां पर उन्होंने मेरी कहानी को गंभीरता से नहीं लिया मानो मैं किसी बड़े डिपार्टमेंट स्टोर में अपनी सिगाय दर्ज करवा रहा हूँ जाहिर था कि ऐसी कहानीों से उनका हर रोज ही पाला पड़ता था गुम हो गये पिता पुत्र, भाई, बहन और प्रेमी उन्होंने अच्छी तरह से अपनी माइक्रो फिल्म फाइलों को चिक किया और आखिरकार एक यूवक अपने हाथ में एक छोटा क्लिप बोर्ट थामे आया सर एक अंजान आदमी है जिसकी सिनाक नहीं हुई है उसकी उम्र और हुलिया आपके बताए हुलिय जैसा ही है क्या आप उसे देखना चाहेंगे मैंने सेर हिलाया और उसके पीछे पीछे चल दिया जब हम सफेद एंटिसेप्टिक की गंद से भरे कॉरिडोर से गुजर रहे थे तो उसने मेरी महा को चुआ और कहा अब बद्वू पर ध्यान ना दे और परिशान ना हूँ अब तक ऐसा कोई दियोडरेंट नहीं बना है जो इस बद्वू को पूरी तरह से खत्म कर सके आखिरकार उसने एक जूलने वाला दरवाजा खोला और हम एक ठंडे कमरे में दाखिल हुए डैत्याकार ड्रायर इस तरह कतारों में जमे हुए थे जैसे फाइल कैबिनेट हो उसने अपने पैड पर लिखे हुए नंबर को देखा और एक ड्रायर का हैंडल खीचा मैंने अपना से घुमाया क्योंकि मैं उस तरफ देखना नहीं चाहता था आखिरकार मैंने हिमत बटोरी और मैं एक बहुत बुड़े आदमी के नग्म सरीर को देख रहा था जिसके लंबे बाल उसके चहरे और सीने पर लिप्टे हुए थे और उसकी आधी आँक खुली हुई थी मेरा दिल धक से रह गया जब मैं उस गरीब अंजान आदमी को गौर से देखने के लिए आगे जुका जो अपने आखरी कचरे के धेर में पड़ा हुआ था वो साइमन नहीं था आखिरकार मैंने साउथ स्टेट के लापता लोगों की सूची में नाम देखा वहाँ भी वही नतीजा निकला जब मैं वापस पारकिंग इस थल पर लोटा तो बर्फ अब भी गिर रही थी मैं बाहर निकला चाबी घुमाई और गेट आसमान में उपर की तरफ उठ गया यह देखकर मुझे याद आया कि किस तरह बर्फ में एक दिन एक अजनवी सुन्दर आदमी मेरे जीवन में आया था और उसने अपने हाथों से ना केवल गेट उठा दिया था बलकि मेरे सामनी संभावनाओं का एक संसार खोल दिया था मैं अपनी कार में दाखिल हुआ अपनी हथेलियों से स्टीरिंग वील को थामा गियर लगाए और कार को पार कर दिया मेरी हालत बहुत खराब दिख रही थी जब मैं आफिस में दाखिल हुआ तो मेरे अपने स्टाफ के लोगों ने अपनी नजरे दूसरी तरफ फीर ली जिसे वे मेरी उपस्थिती से अंजान बनी रहना चाहते हो मैं रिसेप्शन के लाल गलीचे पर अपने पीछे बर्फ के निसान छोड़ता चला गया जब मैं पैट की डिस्क से गुजरा तो मैंने अपने आफिस के तरफ इसारा किया वह उठकर मेरे पीछे पीछे आई दरवाजा बंद कर दो और जड़ा सामने बैठो उसकी भिर्गुट यां तन गई और वह मेरे सामने बैठ गई उसकी आँखे डर और चिंता के वज़ा से फटी हुई थी हे भगवान ओग क्या बात है मुझे लगता है कि मैं पागल होने वाला हूँ पैट अब जरा मेरी बात सुनो तुम विंट्रॉप स्ट्रीट पर ही रहती हो है ना? हाँ, एक ब्लॉक दूर हर सुबा जब तुम आफिस आती हो तो क्या तुम पार्किंग स्थल से ही होकर आती हो? हाँ, क्या तुमने पार्किंग स्थल के आसपास एक अजीब सा बुढ़ा आदमी देखा है? वो अजीब से पुराने कपड़े पहने रहता है और आम तोर पर कबूत्रों को दाना डालता है उसके बाद लंबे हैं और उसके दाड़ी भी है और उसके साथ हमीशा एक कुट्ता भी रहता है पैट ने कुछ देर तक सोचा और फिर अपना सिर हिला दिया आसपा सामतोर पर सराभी टाइप के लोग तो मंडाते रहते हैं परन तो इस तरह का कोई आदमी मैंने आज तक नहीं देखा तुमने कभी नहीं देखा वो बहुत लंबा और बहुत बुढ़ा है कई बार वो अपने गले में लकडी का क्रोस लटकाए रहता है नहीं कभी नहीं आखिर बात क्या है ओग क्या हुआ कुछ नहीं पैट मैं तुमें बाद में बताऊंगा धन्यवाद अच्छा जब तक मैं तुमसे न कहूँ तब तक तुम मेरे फोन सुन लेना जब उसने धरवाजा बंद किया तो मैं वहाँ पर बैठा रहा और अपने विचारों को करीने से जमाने की कोसिस करता रहा विचार जो औतारकिक छवियों की मायावी और छनिक तित्लियों की तरह होते है मेरा सिर दुख रहा था मेरे पेट में अजीव सी अनुभूती हो रही थी क्या मैं पागल हो रहा था क्या इसे तरह नर्वस बिड़ाउन सुरू होता है जब इनसान एक तारकिक विचार को दूसरे से जोडने में असमर्थ होता है कितना भयावा विचार था क्या एक्जुकीटिव सेमिनारों और पुस्तकों में इसी की चेतावनी दी जाती है कि अगर आप अपने सरीर और मस्तिस्क का उनकी सीमाओं से अधिक इस्तिमाल करेंगे अगर आप सफलता की पागलपन भरी दौड में कई जिन्दगियों को एक जिन्दगी में भरने की कोशिस करेंगे तो आपके साथ यही होगा क्या मस्तिस्क आखिरकार आपके विचारों के चैनल बदल कर आपको विवस्थ कर सकता है कि आप ऐसे कारियों और चर्चाओं की कालपनित भूमी पर चली जाएं जहां पात्र स्कूल के बच्चों की भुला दी गई कहानियों में से जीवित हो जाते हैं क्या यही वो अंतिम पलायन है जब दबाव और जिम्मेदारियां बहुत बढ़ जाते हैं क्या साइमन के वल एक सपना था असंभव परन्तु अगर साइमन लगबग हमीशा हर सुबा पार्किंग स्थल के आसपास रहता था तो फिर पैट ने उसे क्यों नहीं देखा और उसके अपार्टमेंट के बारे में क्या कोई मेरे साथ भयानक किस्म का मजाक कर रहा था और इसके अलावा मैंने किसी के साथ उसके विसे में कभी चर्चा क्यों नहीं की और उसके वे भासन प्रीरना और ग्यान और आसा के वे अमुले घंटे और रैट पिकर के बारे में उसके विचार, कच्री के धेर पर पड़ी मानव जाती को फिर से जीवन देने का उसका संकल्फ लोगों को यह बताना कि वे किस तरह दुनिया का सबसे महान समतकार कर सकते हैं हे भगवान, मेरी प्रबल कल्पना सकती भी इस तरह की अजीबों करीब बाती नहीं गड़ सकती थी तभी मुझे अचानक एहसास हुआ कि मेरे हाथ में भूरा लिफाफा है, जिसे मैं उलट पुलट रहा हूँ मैं एक बार, फिर हकीकत की दुनिया में वापस आ गया, भूरा लिफाफा सत्य के साथ मेरी इकलोती कड़ी था सामन के साथ मेरी इकलोती कड़ी, या प्रमान की उसका सचमुच अस्तित्व था मैंने पाया कि मैं पैकेट को इस तरह मल रहा हूँ, जैसे अलादीन के जिराक की तरह, मेरे छोने से बुढ़ा आदमी एक बार फिर प्रकट हो जाएगा, मैं थोड़ा रिलेक्स हुआ, अगर उसने पैकेट भीजा है, तो मैं पागल नहीं था साइमन का अस्तित्व था साइमन, साइमन, भगवान के लिए तुम कहा हो, मेरे साथ ऐसा मत करो, मैंने ऐसा क्या किया है जो तुम मेरे साथ इस तरह का बरताओ कर रहे हो मैं सदमे की कगार पर था और मैं अपने सामनी रखी तीन खाली नारंगी कुर्चों पर बुरी तरह चिला पड़ा आखिरकार मैंने भूरे लिफाफे को लिया इसके कोने को फाड़ा अंदर हांट डाला अंदर से कई टाइप किये हुए कागज निकले जिन पर पीपर क्लिप लगी हुई थी जब मैंने ऐसा किया तो लिफाफे से निकल कर एक छोटी सी चीज मेरी मेज पर गिरी मैंने उसे उठाया आधे इंच सफीद रैग का टुकड़ा जो एक छोटी सेफटी पिन से बधा हुआ था मैंने पिन को निकाला पीपर क्लिप में कागजों के साथ ही मेरे लिए एक पत्र भी था जो उसे लिखावट में था जिसमें की बाकी पीज थे पत्र पर कोई तारीक नहीं थी प्रिय ओग अंतिमिच्छा की वसियत और कारूनी दस्तावीज बनवाने में बहुत वक लगता मैं इस जंजट से बचना चाहता था इसलिए मैं तुम्हें यह पत्र लिख रहा हूँ पिछले साल के दौरान आप एक बुढ़े रैगपिकर के जीवन में प्रीम, साहचर, हसी और यादकार चर्चाओं की सौकात लिका रहे और हाँ एक अमरलाल जेरीनियम भी अपनी चुने हुए व्यवसाई के प्रकृति के कारण रैगपिकर को तौफे पाने की अदत नहीं होती नहीं उनके लिए यह अच्छा होता है कि वे उनसे करीबी रूप से जुड़ जाए जिनकी वे मदद करना चाहते हैं परंतु ऐसे भी समय होते हैं जब सिख्षकों को सिखाया जाना चाहिए, डॉक्टरों का इलाज किया जाना चाहिए, वकीलों को अदालत में बचाया जाना चाहिए, कॉमेडियनों को हसाया जाना चाहिए, और रैगपिकर्स को प्रीम किया जाना चाहिए मैं जानता हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं उतना ही जितना कि मैं आपसे करता हूँ इसलिए या उचित है और सही है कि मैं इस पत्र के साथ इस्वर का मेमोरिंडम की मास्टर कॉपी आपके नाम किये जा रहा हूँ ऐसा करके मैं किवल अपना वादा ही पूरा नहीं कर रहा बलकि उन चमतकारी सर्योगों की लंबी स्रंखला का अंतिम कार्य कर रहा हूँ जो आपकी पुस्तक के महान सेल्समेन और मुझ में है साइद आपने हमारी रिष्टे के बारे में काफी सूचा होगा साइद आप पिछले 12 महीनों को उनके उचित परिप्रिक्ष में रखकर देख पाए होंगे और आप इस अंतिम निसकर्ष पर पहुँचे होंगे कि मेरे लिए इस्वर का मेमोरेंडम लिखना इतना कथिन काम नहीं था जितना कि इसके अस्तित्र को स्विकार करना आपके लिए था चुकि मैं जानता हूँ कि आप एक उतावले इंसान है इसलिए मुझे विश्वास है कि पत्र के इस हिस्से पर आने से पहले आप मुझे खोच चुके होंगे और अब आप मेरे बारे में चिंतित और दुखी होंगे परन्तु चिंता न करें अपने मस्तिस्क से सारे डर और चिंता निकाल दें एक और रैगपिकर के सब्दों में मैं आपसे कहूंगा कि आप दुखी न हो क्योंकि जहां मैं जा रहा हूँ वहां आप अभी मेरे पिछे नहीं आ सकते परन्तु एक दिन आप वहां जरूर आएंगे यह ना भूले कि हमारे बीच एक समझोता हुआ था इस्वर का मेमोरेंडम अब आपके हाथ में है और मेरी इच्छा है कि आप इसे संसार के साथ बाटे परन्तु तभी जब आप इसके सिध्धानतों को मेरे निर्देसों के हिसाब से अपनी जीवन में उतार लें याद रखें सबसे कठिन काम उर्जा या प्रियास के एक ही विस्फोटक जटके में पूरे नहीं होते बलकि अपनी सर्वस्रेश शंताओं के लगातार और लगन से रोज किये के प्रियासों से पूरे होते हैं अपनी जीवन को बहतर बनाने के लिए अपनी सरीर और मस्तिस्क को जीवित मिर्टियों से बचाने के लिए कई सकरात्मक कदमों की जरूरत होती है जिने एक के बाद एक उठाना पड़ता है जबकि आपके नजरे आपके लच्छ पर हमेशा जमी हुई हो इस्वर का मेमोरेंडम नए जीवन के लिए आपका टिकट है यह आपके लिए तब तक कुछ नहीं करेगा जब तक आप अपने मस्तिस्क और दिल को खोल कर इसे प्राप्त नहीं करेंगे अपने आप में यह आपको किसी भी दिसा में एक इंच भी नहीं खिसका सकता निस्क्रेता को तोड़ने की सकती और आपको कहीं भी पहुँचाने की सकती आपके भीतर ही है या सोई हुई है परन्तो या आपके भीतर अब भी मौजूद है इन नियमों का पालन करें और आपकी सत्या एक बर फिर जागरत हो जाएंगी पहला, सबसे पहले तो अपने कैलेंडर में आज की तारीख पर गोला लगा लें फिर पूरे सौ दिन गिन लें और उस तारीख पर भी गोला लगा लें इससे आपके मिसन के लंबाई तै हो जाएगी और हर दिन को गिनने की जरुद भी नहीं रह जाएगी दूसरा इस लिफाफे में आपको एक छोटा सेफ्टी पिन और इससे जुड़ा वर्गाकार छोटा सा सफिद रैग मिला होगा पिन और चितरे इस दुनिया की दो बहुत ही आम वस्तुए है यह आपका रैगपिकर का रहस्यमई तावीज है इस तावीज को अगले सौ दिनों में अपने सरीर पर ऐसी जगा पर पहने जहां यह आपको अक्सर दिखाई दिता रहे ताकि आपको याद रहे कि आप इस्वर के मेमोरंडम में बताय तरीके से जीने की कोशिस कर रहे हैं आपके पिन और रैग एक परतीक है कि आप अपने जीवन को असफलता के पिनों और चितरों से बदल कर नए और बहतर जीवन के खाजाने खोजने जा रहे हैं तीसरा अपने तावीज का अर्थ किसी भी सर्थ पर किसी दूसरे को ना बताएं हलाके इस सौ दिन के मिसन के दौरान कई लोग आपसे इसका अर्थ पूच सकते हैं चौथा हर रात सोने से पहले पूरे सौ दिन तक इस्वर का मिमोरेडनम पढ़ें और फिर सांती से सो जाएं यह संदिज धीरे धीरे आपके उस मस्तिस की गहराई में उतर जाएगा जो कभी नहीं सोता एक भी रात ना पढ़ने का कोई कारण या भाना नहीं चलेगा आपको इसे हर रात बिना नागा किये पढ़नाई होगा धीरे धीरे कुछी सब्ता के भीतर आप देखेंगे कि आप बदल रहे हैं आप में काफे कुछ बदलाव आ रहा है दूसरे लोग भी यही बात देखेंगे सौवे दिन तक आप एक जीते जागते चमतकार होंगे एक नए आदमी जिसमें सौंदर है, चमतकार है, महत्वकांचा और योगता है तब और केवल तब आप किसी ऐसे आदमी को खोजे जिसे मदद की जरूरत है जैसे कि पुराने दिनों में आपको थी उसे दो चीजे देना, अपना रैग पिकर का गुप्ट तावीज और इस्वर का मिमोरेंडम और इसके साथ उन्हें एक और चीज देना मत भूलना, जो मैंने तुम्हें दिया था प्रेम मेरा सपना है जिसमें मैं हजारों लोगों को रैग पिकर के तावीज पहने देख रहा हूँ लोग एक दूसरी से बाजार में सडकों पर, मंदिरों में, बसों में, स्कूलों में, ओफिशों में मिलेंगे और वे एक दूसरी के पिन और रैक की तरफ देखेंगे और अपने भाई बहनों की तरफ देखकर मुस्कुराएंगे वे जान लेंगे कि सामने वाला आदमी भी इसी मिसन पर है उसका भी वही लच्छ है जो कि उनका है अपनी जीवन को बहतर बनाना और इस तरह पूरे विश्व को बदल कर बहतर बनाना फिर भी मैं बता दो कि आपके सामने कई मुस्किल परिस्थितिया आएंगी मिस्टर ओग अगर आप इस्वर के मैमरंडम को सार्वजनिक रूप से अपनी भावी पुस्तक में प्रकासित करेंगे तो आप से कई सवाल पूछे जाएंगे आपका प्रकासिक पूछेगा प्रमोस्टनल टूर में आप से इंटर्व्यू करने वाले पूछेंगे आप किस तरह से इस्वर के मिमरेंडम को समझाएंगे जबकि आपके लिए इसके रचेता को सामने लाना या उसके अस्तित्व को सिध्ध करना असंभव होगा आप तो यह भी साबित नहीं कर पाएंगे कि ऐसा कोई आदमी जीविद भी था आपके इमंदारी पर भी प्रशन चिन लगाए जाएंगे और जो लोग आपके कहानी में विश्वास नहीं करेंगे वे आपके दिमागी हलत पर भी सक करेंगे हो सकता है कि लोग आपके अनुभवों को सच न माने और इसके लिए हम उन्हें दोसी कैसे मान सकते हैं फिर भी मैं इस memorandum को पूरे भरोसे के साथ आपके हवाले कर रहा हूँ कि आप प्रीय बच्चे की तरह इसका ध्यान रखेंगे मैं जानता हों कि आपको चुनोतियों का सामना करने में मज़ा आता है और इसलिए मैं आपको चुनोति देना चाहता हूँ कि आप खुद इसका प्रियोग करें मैं आपको चुनोती देना चाहता हूँ कि आप इसे प्रकासित करें और मैं आपको चुनोती देता हूँ कि आप इसे दुनिया तक पहुँचाएं एक बार आपने कहा था कि आपको मेरे बारे में पुर्वा भास था जब आप इन सब्दों को पढ़ेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि हम एक दूसरे से लंबे समय तक नहीं मिल पाएंगे अब हम इकटे वक्त नहीं गुजार सकेंगे साथ बैठकर सुकून से सेरी नहीं पी सकेंगे और हमारी दोस्ती की वह गर्मी भी अब हमें हासिल नहीं होगी जो काल या स्थान की सिमाओं से परे थी और मुझे इस बात का दुख नहीं है बलकि इस बात की संतुष्टी और खुसी है कि काल चक्र के कुछ छनों के लिए हम इकटे होकर साथ साथ चले इससे अधिक की उमीद कौन कर सकता है किसी दिन जब दुनिया आपको दुखी कर दे जैसा कि समय समय पर होगा तो सेरी का एक गिलास भरना और इस बुढ़े रैगपिकर को याद कर लेना मेरा आसिरवाद सदा आपके साथ है आपसे मेरी इकलोते गुजारिस यही है कि आप लिखना मत छोड़ना चाहे परिस्थिद्या कैसी भी हो आपके पास कहने के लिए अभी बहुत कुछ है दुनिया को आपकी जरूरत है रैगपिकर्स को आपकी जरूरत है मुझे आपकी जरूरत है मेरे प्रियमित्र सुकरात ने अपने अंतिम छनों में कहा था मेरे जाने का समय आ चुका है और अब हमें अपने अपने रास्ते पर जाना होगा मैं मौत की तरफ जा रहा हूँ और अब जिन्दगी की तरफ इन्वे से बहतर रास्ता कौन सा है या तो इस्वर ही जानता है मिस्टर ओग मैं जानता हूँ कि कौन सा रास्ता बहतर है जिन्दा रहना बहतर है सुख में जीयो अनंत काल की सांती में प्रेम सहीत साइमन मेरी हाथ से पत्र छूट गया और मैं टाइप किये हुए पेजों की तरफ घूरता रहा मैंने पिन और सफीद रैक को उठा कर अपनी जैकेट में लगा लिया मैंने मेज पर रखे अपना पात साल का कैलेंडर उठाया मैंने आज की तारीख पर गोला लगाया और सौ दिन गिन कर वो तारीख ढूंडी जो अगले साल में पढ़ रही थी मैंने सौवे दिन की तारीख पर भी गोला लगा लिया आज की रात सूनी से पहले मैं इस्वर का मेमोरेंडम पढ़ूँगा जैसा उसने मुझे कहा था मेरे हाथ कसकर भीचे हुए थे मैंने अपना सिर मेज पर इतना नीचे जुका लिया कि मेरा मस्तक इस पर टिक गया मैं रोग क्यों रहा था क्या इसलिए क्योंकि साइमन मुझे छोड़कर चला गया था या फिर इसलिए क्योंकि अब बहुत देर बाद मुझे यह आभास हुआ था वो दरसल कौन था या इसलिए क्योंकि मैं जानता था कि मेरे जिंदकी मेरे सपनी मेरे दुनिया अब पहले जैसी नहीं रहेड़ी क्योंकि अब उसने अपना हाथ मेरे सिर पर रख दिया है मेरी बात ध्यान से सुनो मैं तुम्हारे डोनी की आवाज सुन लेता हूँ या आवाज अंधिरी से गुजरती है बादूलों से होती हुई सितारों की रौसनी में मिलती है और सूरी की किरन के रास्ते से होकर मेरे दिल तक पहुंचती है मैं हर दुख्यारे की आवाज को सुनकर दुखी होता हूँ चाहे वो जाल में फसे खरगोस की चीक हो या अपनी मा के घोस्टने से गिर गए चिरिया के बच्चे की आवाज हो या तालाब में डूबते हुई बच्चे की पुकार हो या फिर क्रोसफर अपना खून बहाते हुए मेरे पुत्र की आवाज हो या जान लो कि मैं तुम्हारी भी आवाज सुनता हूँ सांती से रहो, सांत रहो मैं तुम्हारे दुख दूर करूँगा क्योंकि मैं इसका कारण जानता हूँ और इसका इलाज भी तुम अपने बच्पन के उन सपनों के लिए दुखी हो, जो उम्र के साथ कहीं खो गए है तुम अपने आत्मगौरों को लेकर दुखी हो, जो औसफलता के स्पर्स से धुमिल हो चुका है तुम अपनी संभाउनाओं को लेकर दुखी हो, जिनने तुम इसलिए हासिल नहीं कर पाए क्योंकि तुमने सुरक्षा के राह चुनी थी। तुम अपनी रख्तिक्ता के लिए दुखी हो, जो भीड के पैरों तले कुचल दी गई है। तुम अपनी प्रतिभा के लिए दुखी हो जिसका दुरुपियोग करके तुमने उसे बर्बाद कर दिया है तुम अपने आपको हिकारत भरी नजरों से देखते हो और जब तुम पानी में अपनी छवी देखते हो तो तुम डर जाते हो या कौन इंसान तुम्हारी तरफ देख रहा है जो इंसानियत के नाम पर कलंग की तरह दिख रहा है या कौन है जिसकी आँखे सर्म से जुकी होई है तुम्हारे वेभार की सालीनता कहा है तुम्हारी आकृती की सुन्दरता कहा है तुम्हारी गती की चपलता कहा है तुम्हारे मस्तिस की स्पष्टता कहा है तुम्हारे सब्दों की प्रतिभा कहा है किसने तुम्हारा यह सामान चुरा लिया क्या तुम उस शोर को जानते हो मैं तो जानता हूँ कभी तुमने अपना सिर अपने पिता के खेत में घास के तकिये पर रखा था और बादलों के गिरजागर को देखा था और तुमने सोचा था कि बेबी लोन का सारा सोना एक दिन तुम्हारा होगा कभी तुमने कई किताबे पढ़ी थी और कई कौपियों में लिखा था और तुम्हें यह पूरा भरोसा था कि तुम्हें सॉलोमन के बराबर या उससे भी अधिक बुद्धी थी मौसम बदल कर साल बन जाएंगे और एक दिन तुम इडिन के अपने वगीचे में सर्विस्रिष्ट होगे क्या तुम्हें याद है कि किसने या योजनाएं या सपने आसा के या बीज तुम्हारे भीतर रोपे हैं तुम नहीं जानते तुम्हें वचन भी याद नहीं है जब तुम अपनी मा के गर्व से बाहर निकले थे और मैंने अपना हात तुम्हारे नर्म सिर पर रखा था और जब मैंने तुम्हें अपना आसिरवात दिया था तुम मैंने तुम्हारे छोटे से कान में एक रहस्य बताया था क्या तुम्हे वा रहस्य याद है? तुम्हे वा रहस्य याद रही नहीं सकता गुजरते हुए सालों ने तुम्हारी याददास्त को नश्ट कर दिया है क्योंकि तुम्हे अपने दिमाग में डर, संका, तनाव और अपरादबोध और नफरत जैसी भावनाएं भर ली है इस कारण तुम्हारे दिमाग में सुखद यादों के लिए कोई जगह ही नहीं बची है जहां ये जानवर रहते हो, वहाँ सुखद यादें कैसे रह सकती है रूना छोड़ दो, मैं तुम्हारे साथ हूँ और यह चन तुम्हारी जीवन का महत्वपूर्ण मोड है जो समय गुजर चुका है, उसे यह मान लो कि तुमने वह समय अपनी मा के गर्व में सोकर गुजा रहा है जो गुजर चुका, वह मर चुका है मरे हुए को दफना दो आज के दिन तुम जीवित मिर्तियों से वापस लोटोगे इस दिन एलीजा और विध्वा के पुत्र के प्रसंद की तरह मैं तीन बार तुम्हें छूलूंगा और तुम एक बार फिर जिन्दा हो जाओगे इस दिन एलीजा और सुने माइट के प्रसंद की तरह मैं अपने मुह को तुमारे मुह पर और अपनी आखों को तुम्हारी आखों पर और अपने हाथों को तुम्हारे हाथों पर रखता हूँ और तुम्हारा जिस्म एक बार फिर से गर्म हो जाएगा इस दिन जैसा इसा ने लैजारस की कबर पर किया था मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि तुम बाहर निकलो और मौत की अपनी गुफा से बाहर आकर नए जीवन के शुरुआत करो यह तुम्हारा जन दिन है यह तुम्हारे जन की नई तारीख है तुम्हारी पहले जिन्दगी किसी नाटक की तरह केवल एक रिहलसल थी इस बार परदा सच में उठ चुका है इस बार पूरी दुनिया देख रही है और तुम्हारी प्रसंसा में तालिया बजाने का इंतिजार कर रही है इस बार तुम असफल नहीं हो सकते अपने केंडल जला लो अपना केक काट लो अपनी सराब उढे लो तुम्हारा दूसरा जन हुआ है जिस तरह तितली अपने कवच से मुक्त होकर उड़ती है तुम भी उड़ सकोगे उतना उचा जितना तुम चाहो मानव जाती की ततईये या दूसरे नुकसान पहुचाने वाले प्रानी तुम्हारी राह नहीं रोक पाएंगे तुम्हारे मिसन में कोई बाधा नहीं डाल पाएगा तुम जीवन के सची समरिधी की खोज में आगे बरते चली जाओगे अपने सिर पर मेरे हाथों का सपर्स अनुभव करो एक पर फिर उस रहस्य को जान लो जो तुम्हारे पैदा होने पर मैंने तुम्हारे कानों में कहा था परन्तु तुम भूल गए तुम मेरे महांतम चमतकार हो तुम विश्व के महांतम चमतकार हो यह पहले सब्द थे जो तुमने सुने थे फिर तुम रोने लगे थे सभी रोने लगते हैं तब तुम्हें मेरी बात पर विस्वास नहीं हुआ था और इतने सालों में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिससे तुम्हारा या और विस्वास दूर हो तुम किस तरह चमतकार हो सकते हो जब तुम चोटी-चोटे कामों में असुफल होते हो तुम किस तरह चमतकार हो सकते हो जब तुम्हें छोटी छोटी जिम्मेदारियों को निभाने का आत्मिस्वास नहीं होता तुम किस तरह चमतकार हो सकते हो जब तुम कर्ज में डूबे हुए हो और इस बात पर चिंतित रहते हो कि कल का भोजन कहां से आएगा बहुत हो चुका, नाली में बहादूद अब कभी वापस नहीं आ सकता परंतो मैंने कितने सारे प्रॉफिट, कितने सारे समझदार आदमी, कितने सारे कवी, कितने सारे कलाकार, कितने सारे संगीतकार, कितने सारे रग्यानिक, कितने सारे दाशनिक और संदेश वहग तुम्हारे पास भीजे जो तुम्हें तुम्हारा दैविय स्वरूक तुम्हारी इस्वरूये संभावनाए और उपलब्धी के रहस्य बताए और बदले में तुमने उनके साथ कैसा विभार किया फिर भी मैं तुमसे प्रीम करता हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं उस प्रॉफिट की बात को सच कर रहा हूँ जिसने या घोशना की थी कि इस वर दुबारा अपना हाथ उठा कर अपने लोगों को मुक्ती देगा मैंने अपना हाथ उठा लिया है या दूसरी बार है तुम मेरे अपने हो या पूछना व्यर्थ है कि क्या तुम्हें पता नहीं था क्या तुम्हें या सुरुवात से ही बताया नहीं गया था क्या तुम्हें धर्ती की निव से इससे समझा नहीं था तुम्हें इससे जाना नहीं था तुमने इसे सुना नहीं था, तुमने इसे समझा नहीं था, तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम दरसर छुपे हुए दिवदूत हो, तुम इस्वर की तरह ही हो, परन्तु इसके बाद भी तुम मूर की भूमी का निभा रहे हो, तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम मेरी अद्वुत रचना हो, जिसमें प्रचूर बुद्धी, अनंत संभावनाए, सुन्दर और सरानिय आकृती और गती, देवदूत जैसे कार्य, इस्वर जैसी समझ है, तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम इस धर्ती के नमक हो, तुम्हें पहाड हिलाने का रहस्य है, असंभाव को संभाव करने का रहस्य बताया जा चुका है, तुमने किसी पर विश्वास नहीं किया, तुमने सुख की राह दिखाने वाले नक्से को जला दिया, तुमने मन की सांती हसल करने की सारी संभावनाओं को नश्ट कर दिया, तुमने प्रसिद्धी के पत पर राह दिखाने वाले कैंडलों को बुझा दिया और फिर तुम लड़ खड़ा गए, डर गए, वेर्थता और आत्मदया के अंधेरे में खो गए और फिर तुम अपने ही बनाए हुए नर्क में गिर गए फिर तुम रोए और अपनी चाती पीट कर अपनी तकदीर को दोस देने लगे कि तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ तुमने यह नहीं माना कि तुम्हें अपने घटिया विचारों और आलसी कारियों के कारण घटिया परिनाम मिले तुमने अपनी असफलता का दोस देने के लिए एक बहाने की तलास थी और वह बहाना तुम्हें कितनी आसानी से जल्दी मिल गया तुमने मुझे दोस दिया तुम रोई के तुम्हारी सारी कमिया तुम्हारे आउसरों की कमी तुम्हारी असफलताएं तुम्हारी औसत जिंदगी यह सब ईस्वर की इच्छा थी तुम गलत थे हम ठीक से लेखा जोखा कर ले पहले तो हम तुम्हारी कम्यों को गिन ले क्योंकि मैं तब तक तुमसे नया जीवन सुरू करने के लिए नहीं कह सकता जब तक कि तुम्हारे पास इसके लिए सही औजार्थ ना हो क्या तुम अंधे हो क्या तुम्हारे देखे बिना सूर्य उगता और डूबता है नहीं आप देख सकते हैं और आपकी आँखों में मैंने जो अर्वो तंतू लगाए हैं उनकी वज़ा से आप किसी पत्ती, बर्फ के टुकड़े, तालाब, पक्षी, बच्चे, बादल, सितारे, गुलाब, इंद्रधन उसको देख सकते हो और आँखों की प्रेम की भासा भी देख सकती है इसे अपना पहला वर्दान माने क्या तुम बहरे हो? क्या बच्चे का हसना या रोना तुम्हें सुनाई नहीं देता? नहीं, आप सुन सकते हैं और आपके हर कान में मैंने जो 24,000 तंतु लगाए हैं वे आप तक पीडों से टकराती हवा, चटानों पर टकराती लहरों ओपरा के मधूरता, चेन्या की चैचाहाट, बच्चों के मस्तित पहुँचाते हैं और यह सब्द भी कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ इसे एक और वर्दान माने क्या तुम गूंगे हो? क्या तुमारे होट हिलने से सिर्फ थोक निकलता है? नहीं, आप बोल सकते हैं जो कोई दूसरा प्रानी नहीं कर सकता आपके सब्द क्रोधित मनुष्य को सांत कर सकते हैं निरास आदमी को आसा दे सकते हैं पलायनवादी को कर्म के लिए उकसा सकते हैं दुखी को खुश कर सकते हैं अकेले आदमी का दिल बहला सकते हैं, स्रिष्ट व्यक्तियों के प्रसंसा कर सकते हैं, पराजित लोगों को प्रुच्साहित दे सकते हैं, अज्यानियों को सिखा सकते हैं, और कह सकते हैं कि मैं तुमसे प्रीम करता हूँ, इसे एक और वर्दान मानें, क्या तुम्हें लक्व जो किसी छोटी से जगा पर हवा और दुनिया के थपेड़े बरदास्ट करने के लिए अभी सब्त हैं, आप दोड सकते हैं, नाज सकते हैं, और काम कर सकते हैं, मैंने आपके भीतर 500 मान स्पेशियां, 200 हड्डियां, साथ में लंबा नर्व फाइबर इसलिए लगाया है, ताक करते, क्या तुम दिन रात अकेले पन में रहते हो, नहीं, बिल्कुल नहीं, अब आप प्रेम का राज से जान चुके हैं, कि प्रेम पाने के लिए आपको पहले बिना पर्तिदान की आसा के प्रेम देना पड़ता है, प्रेम एक ऐसा उपहार है, जिसके बदले में कोई मां नहीं होती, अब आप जान चुके हैं कि निश्वार्थ भाव से प्रेम करना अपने आप में पुरस्कार है, और चाहे प्रेम के बदले में प्रेम न मिले, परन्तु आपका प्रेम व्यर्थ नहीं जाता, क्योंकि आपका प्रेम आपकी तरफ वापस प्रवाइत होकर आता ह और आपके हिर्दय को नर्म करके इसे सुद्ध कर देता है इसे एक और वर्दान माने दुबारा गिने क्या तुम्हारा हिर्दय कमजोर है? क्या या तुम्हारे जीवन को चलाने में समर्थ नहीं है? नहीं, आपका हिर्दय बहुत सक्तिसाली है अपने सीने को छूओ और इसके ले को महसूस करो दिन रात हर पल्य धड़कता रहता है या एक साल में तीन करोर साथ बार धड़कता है और चाहे आप जागे या सोई या जीवन पर यही करता रहता है या साथ हजार में लंबी सिराओं, धम्नियों और नसों में आपके खून को सुद्ध करता है या हर साल चाहलाग गैलन खून को पंप करता है इनसान आज तक ऐसी मसीन नहीं बना पाया है इसे एक और वर्दान माने क्या तुम्हें कोड हो गया है? क्या लोग तुम्हें आते देख कर डर जाते हैं? और दूर भागते हैं? नहीं, आपकी तवचा साफ है और या अद्वुत कृती है आपको सिर्फ इसका ध्यान रखना होता है इस पर साबुन और तेल लगा कर इसे साफ रखना होता है समय के साथ साथ मजबूत से मजबूत लोहे पर भी डाग लग जाएंगे और उस पर जंग लग जाएगी परंतु आपकी तवचा के साथ ऐसा नहीं होगा आखिरकार मजबूत से मजबूत धातु भी घिस जाएगी परंतु वह परत नहीं घिसेगी जो मैंने आपके चालों तरफ बनाई है यह अपने आपको लगातार नया करती रहेगी पुरानी कोसिकाओं के जगा पर नई कोसिकाएं आती रहेंगी जिस तरह कि आप पुराने के जगा नई बन जाएंगे इसे एक और वरदान मानें क्या तुम्हारे फेफडे में कोई गरबड है क्या जीवन भरी सांस को तुम्हारे सरीर में जाने के लिए संघर्ष करना पड़ता है नहीं आपने अपने चारों तरफ इतना प्रदूशन भरा माहौल बना लिया है कि इसके बावजूद आपके फेफडे आपके सरीर में आराम से उक्सीजन ले जाते है आपके फेफडे साथ करोर मांज के परतों तक उक्सीजन ले जाते है और असुद्ध गैसों को सरीर से बाहर निकालते है इसे एक और बरदान माने क्या तुम्हारे खून में गडबड है क्या इसमें पानी मिला हुआ है या पसपड़ा हुआ है नहीं आपके पांच क्वार्ट खून में 22 ट्रिलियन रक्त कोसिकाएं है और हर कोसिका में करोडो अनू है और हर अनू एक सेकेंड में एक करोड बार हिल रहा है हर सकेंड आपके 20 लाख रक्त कोसिकाएं मरती है और 20 लाख नई कोसिकाएं जिन्दा होती है और यह आपके जीवन के प्रारंब में होता आ रहा है यह हमेशा आपके भीतर होता रहा है अब यह आपके बाहर भी होगा इसे एक और बरदान माने क्या तुम्हारा दिमाग कमजोर है क्या तुम सोच नहीं सकते नहीं आपका मस्तिस्क इस ब्रह्मान्ड की सबसे जटिल रचना है मैं जानता हूँ तीन पॉंड के इस मस्तिस्क में 13 billion nerve sales है आपके मस्तिस्क में इतनी कोसिकाएं है कि यह संक्या धर्ती पर रहने वाले इंसानों से तीन गुना जादा है आपकी हर अनुभूती यहाँ पर दर्ज होती है हर आवाज, हर स्वाद, हर गंध, हर काम यानि बच्पन से लेकर आज तक आपको जो भी अनुभू हुए हैं वे सब यहाँ पर दर्ज होते हैं मैंने आपके कोसिकाओं में 1000 बिलियन बिलियन प्रोटीन अनुभी लगा रखे हैं आपके जीवन की हर घटना आपके याद करते ही आपको याद आ सकती है और आपके सरीर पर नियंद्रन करने के लिए मैंने 40 लाख दर्द की अनुभूती देने वाली सनरचनाओं को भी रचा है 5 लाख स्पर्स सुचक लगाए हैं और 2 लाख ताप सुचक भी लगाए हैं किसी देश का सोना भी इतनी हिफाज़त से नहीं रखा जाता होगा जितनी हिफाज़त से मैंने आपको रखा है विस्व के साथ आश्यरे भी आपसे बड़े आश्यरे नहीं है आप मेरी सबसे सुन्दर और स्रिष्ट रचना है आप में इतनी आनविक उर्जा है कि आप विस्व के बड़े सहरों को नश्ट कर सकते हैं और इन्हें फिर से बना सकते हैं क्या आप गरीब हैं? क्या आपके जेब में सुना या चांदी नहीं है? नहीं, आप अमीर हैं हमने अभी आपकी दौलत को गिना है इस सुची को ध्यान से पढ़ें वर्दानों को एक बार फिर से गिनें अपनी संपत्ति का हिसाब लगाएं आपने खुद के साथ दोखा क्यों किया? आप क्यों रोए कि आपके पास कुछ भी नहीं है? और मानौता के सारे वर्दान आप से छिन चुके हैं आप इस मुगलाते में क्यों रह कि आप अपनी जिन्दिकी को बदलने में सक्षम नहीं है क्या आप में प्रतिभा, योगिता, सुख, अनुभूती और गर्व नहीं है? क्या आप में आसा नहीं है? आप अंधेरे कोने में आपने सिर को क्यों चुपाए हुए हैं? आप क्यों दुमके हुए हैं? आप क्यों हारे हुए रक्षस की तरह अफसोस कर रहे हैं आप क्यों भयावा नर्क में जाने के लिए तयार खड़े हैं आपके पस इतना कुछ है आपके वर्दान आपके प्याले से छलक पड़ रहे हैं और आपको उन वर्दानों का एहसास ही नहीं है जिस तरह कोई पिता अपने बच्चों को लाड़ प्यार से विगार देता है उसी तरह मैंने तुम्हें उदारता से और लगतार दिया है मुझे जवाब दो, खुद को जवाब दो कोई भी बुढ़ा और बीमार, कमजोर और लाचार आदमी उन वर्दानों को हासिल करने के लिए अपनी तिजोरी में भारा सारा पैसा लुटा देगा जिनें आप इतने हलकेपन से ले रहे हैं सुख और शफलता के इस पहले रहस्य को जाने कि आपके पास इस वक्त वो सब कुछ है जो महान गौरव हासिल करने के लिए जरूरी है या सब चीजे आपका खजाना है आपके ओजार हैं जिनकी मदद से आप आज से नए और बेहतर जीवन की निव रखेंगे इसलिए मैं तुम से कहता हूँ अपने वर्दान गिनो और जान लो कि तुम मेरी महानतम रचना हो जीवित मिलतियों से वापस आने के लिए और विस्व का महानतम चमतकार करने के लिए तुम्हें मेरा यह पहला नियम मानना होगा और गरीबी में सिखेवे अनुभों के प्रती कृतग्य रहो क्योंकि गरीब वह नहीं होता जिसके पास कम है बलकि वह होता है जिससे बहुत ज़्यादा चाहिए होता है और सच्ची सुरक्षा उन चीजों में नहीं होती जो आपके पास है बलकि उन चीजों में होती है जिनके बिना आपका काम चल सकता है वे बाधाय कहां है जिनके वज़ा से आप असफल हुए हैं वे केवल आपके मस्तिस्क में निवास करती है अपने वर्धानों को गिने और दूसरा नियम भी पहले नियम की ही तरह है अपने दुरलवता को साबित करें आपने खुद को एक कुमार के आंगन में जीने के लिए विवस कर लिया है और आप वही पर पड़े हुए हैं आप अपनी असफलता के लिए खुद को माफ नहीं कर पाते आप अपने आपसे नफरत करके अपने आपको दोस्ट देकर अपने आपको मिटाए दे रहे हैं आप खुद के और दूसरों के खिलाफ किये कई अपराधों को लेकर खुद से नफरत कर रहे हैं और खुद को नश्ट कर रहे हैं क्या आप दुविधा में नहीं हैं? क्या तुम्हें अश्यर नहीं होता कि मैं तुम्हारी असफलता हूँ, तुम्हारे अपराध हूँ, तुम्हारे दैनी अवेभार को किस तरह छमा कर देता हूँ, जबकि तुम इसके लिए खुद को माफ नहीं कर पाते मैं तुमसे यह बातें तीन कार्णों से कह रहा हूँ, तुम्हें मेरी जरूरत है, तुम भेडों के जुन्ड की तरह एक भेड नहीं हो, तुम्हारा जन इसलिए नहीं हुआ है कि तुम औसत जीवन के सूखे चारागाह में विनास की तरफ आगे बढ़ो, और तुम एक महान दुरलग रचना हो, रिबरा की पेंटिंग या डेगौस की कांसे के मूर्ती या स्टेडी वैलियस के वाइलिंग या सेक्सफियर के नाटक के बारे में विचार कीजिए, यह सब दो कारणों से बहु मुल्य हैं, उनके बनाने वाले बहत प्रतिभासाली थे, और वे संख्य के आधार पर आप इस धर्ती पर रहने वाले सबसे मुल्यवान खजाने हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि आपको किसने बनाया है, और यह भी कि आप अपनी तरह के एक मातर इंसान हैं, 70 बिलियन लोग आज तक इस धर्ती के सुरू होने के समय से इस पर रह चुके हैं, पर आपको अपने दुरलब होने का ज्ञान ही नहीं है, आपके नजर में इसका कोई महतव नहीं है, कम से कम आपने अभीतक या थाबित नहीं किया है, परंतो आप एह जान ले कि आप इस संसार में सबसे दुरलब वस्थू हैं, अतिधित प्रेम के चण में आपके पिता से प् शरीर में तैरे और मर गए, सभी एक को छोड़कर आप, किवल आप ही अपनी मा के सरीर की नर्म आच में बचे रहे और अपने साथी को ढूंदते रहे, यानि आपकी मा की एक कोशिका को जो इतनी छोटी थी कि एक एक कौर्ण के छिलके में 20 लाग कोशिकाएं समा जाए, परन्तु अत्यंत विशम और असंभो सी नजर आने वाली परिस्थितियों में भी, अंधेरे और विनास के उस ब्रिहत समुद्र में आप लगन से तैरते रहे, आपने अपनी साथी कोशिका को ढूंदी लिया, आप उसके साथ जुड़ गए और आपनी एक नया जिवन सुरू किया, आपका जीवन, आप यहां आएं और हर बच्चे के तरह आप भी अपने साथ मेरा या संदीश लेकर आएगी, मानावता की तरफ से मैं अभी निरास नहीं हुआ हूँ, दो कोशिकाओं से मिलकर एक चमतकार बन गया, दो कोशिकाओं जिनमें से हर एक में 23 क्रोमोजोम थे, और हर क्रोमोजोम में सेक्रोजीन्स थे, जिन्होंने आपके हर लक्षन को निर्धारित किया, आपके आँखों के रंग से लेकर आपके आकरशन तक और आपके मस्तिस्ख के आकार तक सब कुछ तै किया, आपके पिता के 40 करोर सुक्रानों से, किसी भी एक सुक्रानों स और आपके मा और पिता के क्रोमोजोम के सैक्रोजीन्स के द्वारा मैं तीन लाख पिलियन इंसानों की रचना कर सकता था जो सभी एक दूसरे से अलग होते परन्तु मैंने किसकी रचना की? आपकी अपने आप में अनूठे दुरलब से भी दुरलब एक बेसकीमती खजाना जिसमें मस्तिस्क और भासा और गती और स्वरूप और कारियों के वे गुन थे जो ना तो आज तक किसे में हुए हैं ना आज हैं ना ही भविस्य में होंगे जब आपकी कीमत किसी समराट के खजाने से भी ज़्यादा है तो फिर आप अपने आपको सिक्कों में क्यों तौलते हैं आपने उन लोगों की बात क्यों सुनी जिन्होंने आपको नीचा दिखाया और इससे भी बोरी बात यह है कि आपने उनका विस्वास क्यों किया मेरा कहा मानो अपनी दुरलबता को अंधीरे में मत छुपाओ इसे सामने लाओ दुनिया को दिखा दो उस तरह चलने के कोशिज मत करो जिस तरह तुम्हारा भाई चलता है उस तरह बोलने के कोशिज मत करो जिस तरह तुम्हारा लीडर बोलता है औसत दर्जे के इंसानों के तरह स्रम मत करो किसी दूसरे के तरह कोई काम मत करो कभी नकल मत करो क्योंकि हो सकता है कि आप जिसके नकल कर रहे हैं वो बुरा आदमी हो और याद रहे, जो बुराई की नकल करता है वो हमेशा अपने मॉडल से भी आगे निकल जाता है जबकि जो भलाई की निकल करता है वो हमेशा अपने मॉडल से पीछे रहता है किसी की निकल मत करो आप अपने जैसे ही रहें अपनी दुरलगता को दुनिया के सामने साबित करें और दुनिया आप पर सोने के बारिस कर देगी या दूसरा नियम है अपनी दुरलवता को साबित करें और अब आपके पास दो नियम हो गए अपने वरदानों को गिने अपनी दुरलवता को साबित करें आप में कोई कमी नहीं है आप ओसत नहीं है आप सिर्ध ला रहे हैं आप मुस्कुराने पर विवस हो रहे हैं आप मान रहे हैं कि आपने खुद को धोखा दिया है अब आपकी अगली सिकायत के तरफ आते हैं औसर कभी आपके दरवाजे पर दस्तक नहीं देता मेरी बात मानो और ऐसा होगा क्योंकि अब मैं तुम्हें हर काम में सफलता का नियम बताने जा रहा हूँ कई सदी पहले यह नियम आपके पितामाओं को पहाड की चोटी से दिया गया था कुछ ने नियम का पालन किया और उनके जीवन में सुख, सफलता, सुर्ण और मन की सांती के फल मिले जादा तर लोगों ने उस नियम को अंसुना कर दिया क्योंकि वे किसी चमतकारी साधन की तालास में थे वे किसी टेड़े सौटकट की तालास में थे या फिर वे भाग्य नामक सैतान का इंतजार कर रहे थे कि वह आकर उन्हें जीवन में अमीर बनाएगा वे व्यर्थी इंतजार करते रहे जिस तरह की आप अब तक इंतजार करते रहे हैं और वे रोएं जिस तरह की आप रोए थे कि किस्मत उन पर इसले महबान नहीं है क्योंकि या मेरी इच्छा थी या नियम आसान है युवक हो या बुढ़ा बिखारी हो या राजा स्वेत या अस्वेत पूरुस या महिला सभी इस रहस्य से लाब उठा सकते हैं सफलता कैसे हासल की जाए इस बारे में जितने भी नियम है भासन है और सिधान्त है उन में से यही एक तरीका है जो आज तक कभी असफल नहीं हुआ जो भी आपको अपने साथ एक मिल चलने के लिए मजबूर करे उसके साथ दो मिल तक जाएं या तीसरा नियम है एक ऐसा रहस्य जो आपको इतनी अमेरी और सोहरत देगा जिसकी कल्पना आपने सपने में भी नहीं की होगी एक और मिल चलें सफलता का एक मात्र निश्चित तरीका यह है कि आप आसा से अधिक और बहतर सिवा प्रदान करें चाहे आपका काम कोई भी हो इतिहास गवा है कि सभी सफल लोगों में यह आदत थी इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि औसत दर्जे का इंसान बनने के लिए आपको केवल उतना ही काम करना चाहिए जितना की आपसे कहा जाए या जितने काम की आपको तनख्वा मिलती हो आपको जितना वेतन मिल रहा है अगर आप उससे ज़्यादा काम कर रहे है पेंडूलम कल घूमेगा और आपको दस गुना फल आने वाले कल में मिलेगा और सक लोग एक और मिल नहीं जाते क्योंकि वे सूचते हैं कि ऐसा करना खुद को धोखा देना है आपको अपनी तरफ से एक और मिल चलने के पहल करना चाहिए आपको इससे बचना नहीं चाहिए आप इससे बच नहीं सकते अगर आप इसे नजर अन्दाज करेंगे अगर आप उतना कम काम करेंगे जितना के और लोग करते हैं तो अपनी औसफलता के लिए आप खुदी जिम्यदार होंगे अगर आप सेवा करेंगे तो आपको उसके बदले पुरसकार मिलेगा यह बात उसी तरह तय है, जिस तरह कि यह बात कि आप यदि सेवा नहीं करेंगे, तो आपको पुरसकार नहीं मिलेगा। कारण और परिनाम, साधन और लक्ष, बीज और फल इन्हें अलग नहीं किया जा सकता। परिनाम कारण में पहले से छुपा होता है, लच्ष साधन में छुपा होता है, और फल हमिशा बीज में छुपा होता है। एक और मिल चलें, अगर आपका मालिक कृतर्ण है, तो भी चिंता न करें, उसकी और अधिक सेवा करें, और उसके बज़ाए, आप यह मान लें कि आपका यह कर्ज मेरे नाम पर चढ़ा हुआ है। क्योंकि तब आप जान चाहेंगे कि आपके हर मिनट, आपके अत्रिक्त सेवा के हर कारे का आपको पुरसकार मिलेगा। और अगर आपको जल्दी पुरस्कार नहीं मिलता, तो भी चिंदा ना करें, क्योंकि पुरस्कार जितनी देर से मिलेगा, उतना ही आपके लिए अच्छा होगा और चक्रविर्धी ब्याज पर चक्रविर्धी ब्याज इस नियम का सबसे बड़ा लाब है आप सफलता को अदेश नहीं दे सकते, आप सिर्फ इसके काबिल बन सकते हैं और अब आप जान गए हैं कि सफलता हासिल करने का महान रहस्य क्या है एक और मिल चलें वह जगा कहा है, जहां से तुम चिलाई थे कि कोई औसर नहीं है देखो, अपने चारो तरफ देखो देखो, कल तुम आत्मदया के कच्रे में किसी बौने की तरह पड़े हुए थे अब आप सोने के गलीचे पर तनकर चल रहे हैं कुछ भी नहीं बदला, सिर्फ आप बदले हैं परंतु आप ही तो सब कुछ है आप मेरे महांतम जमतकार है आप विश्व के महांतम जमतकार है और अब सुख और सफलता के तीन नियम आपके पास है अपने वर्दानों को गिने अपनी दुरलवता को साबित करें एक और मिल चलें अपनी प्रगती को लेकर उतावले नहो धीरज रखें मिल चलने में समय लगता है यह काम पलग जपकते ही नहीं हो जाते परन्तु जो आपको बहुत अधिक मुश्खिलों के बाद हासिल होता है आप उसे लंबे समय तक संभाल कर रखते हैं याद रखें जिन्हें दौलत विरासत में मिलती है उन्हें इसका महतो समझ में नहीं आता परन्तु जो लोग खुद की मेहनत से दौलत बनाते हैं वे इसे ज़्यादा संभाल कर रखते हैं और अपने नई जीवन में प्रवेश करते समय डरे नहीं हर महान काम के साथ कुछ न कुछ जोखिम होता है अगर आप चाहें कि आपको एक चीज मिल जाए और दूसरी चीज से आप बच जाए तो ऐसा नहीं हो सकता अब आप जान चुके हैं कि आप एक चमतकार हैं और चमतकार में कोई डर नहीं होता गर्व करो आप किसे लापरवार अचेता की छनिक सनक का परिणाम नहीं है जो जीवन की प्रियोग साला में प्रियोग कर रहा था आप उन सक्तियों के गुलाम नहीं है जिन्हें आप समझ नहीं सकते आप किसी छोटी मोटी सक्ति के नहीं बलकि मेरी सक्ति की अभिवक्ति हैं, किसी दूसरे के प्रेम के नहीं, बलकि मेरे प्रेम की अभिवक्ति हैं, आपको किसी उद्देश के लिए बनाया गया है, मेरे हाथ के इस पर्ष को महसूस करो, मेरे सब्दों को सुनो, तुम्हे मेरी जरूरत है, और मुझे तुम्हारी जरूरत है। हमें दुनिया को फिर से बनाना है और अगर इस में चमतकार की जरूरत है, तो इस से हमें क्या परिशानी है। हम दोनों ही चमतकार हैं और अब हम एक साथ हैं। मैंने उस दिन से तुम्हें आस्ता कभी नहीं खुई जब मैंने तुम्हें एक बड़ी लहर से बुना और रिगिस्तान में तुम्हें उतार दिया अगर तुम समय का हिसाब लगाओ तो यह पांच सो मिलियन साल पहले की बात थी कई मॉडल, कई आकारो प्रकारों के बाद मैं 30,000 साल पहले तुम्हारे निर्मान में पूर्णता तक पहुँचा मैंने इसके बाद इतने सालों में तुम्हें सुधार करने का कोई प्रेयास नहीं किया क्योंकि चमतकार को मैं किस तरह सुधार सकता था देखने में तुम अद्वुत थे और मैं तुम्हें देखकर खुस होता था मैंने तुम्हें यह दुनिया दी और तुम्हें यहां का सासक बनाया तुम अपनी पूरी संभावना तक पहुँच सको इसके लिए मैंने तुम पर अपना हाथ रखा और तुम्हें ऐसी सक्तियां दी जो ब्रह्मान में किसी दूसरे प्रानी के पास नहीं है मैंने तुम्हें सूचने की सक्ति दी मैंने तुम्हें प्रेम करने की सक्ति दी मैंने तुम्हें इच्छा करने की सक्ति दी मैंने तुम्हें हसने की सक्ति दी मैंने तुम्हें कलपना करने की सकती दी मैंने तुम्हें रचना करने की सकती दी मैंने तुम्हें यूजना बनाने की सकती दी मैंने तुम्हें बोलने की सकती दी मैंने तुम्हें प्राथना करने की सकती दी तुम पर मेरे गर्व की कोई सीमा नहीं थी तुम मेरी सबसे बहतरीन रचना थे मेरा महांतम चमतकार एक संपूर्ण जीता जाकता प्रानी एक ऐसा प्रानी जो किसी भी मौसम के हिसाब से ढल सकता था किसी भी कठनाई और चुनोती का सामना कर सकता था जो मेरे हस्थ छेव के बिना अपनी खुद की तकदीर बना सकता था जो केवल सहज ज्यान से रही बलकि विचार और चिंतन से किसी अनुभूती या एहसास में या फैसला कर सकता था कि उसके लिए और सारी मानोता के लिए कौन सा कारे सरुसरिष्ट रहेगा अब हम सफलता और सुख के चौथे नियम पर आते हैं क्योंकि मैंने तुम्हें एक और सकती दी है इतनी महान सकती जो मैंने अपने देवदूतों को भी नहीं दी मैंने तुम्हें चुनने की सकती दी इस उपहार से मैंने तुम्हें अपने देवदूतों से भी उपर स्थान दिया क्योंकि देवदूत पाप का मार्ग चुनने के लिए स्वतंत्र नहीं है मैंने तुम्हें अपने भागे पर पूरा नियंत्रन दिया मैंने तुम्हें खुद अपनी स्वतंत्र इच्छा से अपना रास्ता निर्धारित करने की स्वतंत्रता दी तुम न तो स्वर्ग के थे न धर्दी के बलकि तुम अपनी इच्छा के अनुसार अपने आपको बनाने के लिए स्वतंत्र थे तुम्हारे पास यह स्वतन्दिता थी कि तुम चाहो तो निकरिष्ट प्राणियों की तरह पतन के मारопас पर चलो साथ ही तुम्हें आत्मा के ज्यान की वह सक्ति भी थी जो तुम्हें डैवी जक्तियों वाले उचाई के मारक पर ले जा सक्ती थी मैंने तुम्हारी महान सक्ति चुनाओ करने की सक्ति को कभी वापस नहीं लिया तुमने इस प्रबल सक्ति का कैसा प्रियोग किया अपनी तरफ देखो ज़रा सोचो अपी जिन्दिगी में तुमने क्या चुना था और उन कटू छनों को याद करो जब तुम घुटने टिक कर या प्राथना करते थे की कास तुम्हें एक बार फिर से चुनने का मौका मिल जाए जो गुजर गया उसे गुजर जाने दो और अभी तुम जान लो कि सुख और सफलता का चौथा महान नियम यह है अपनी चुनाव करने की सक्ति का समझदारी से इस्तमाल करो नफरत करने के बज़ाए प्रीम का चुनाव करो रोने के बज़ाए हसने का चुनाव करो नश्ट करने के बज़ाए रचने का चुनाव करो बुराई करने के बज़ाए तारीफ करने का चुनाव करो चोट पहुँचाने के बज़ाए मरहम लगाने का चुनाओ करो चोरी करने के बज़ाए देने का चुनाओ करो काम टालने के बज़ाए काम करने का चुनाओ करो सडने के बज़ाए बढ़ने का चुनाओ करो साब देने के बज़ाए प्राथना करने का चुनाओ करो मरने के वज़ाए जिंदा रहने का चुनाव करो अब तुम जान गए होगे कि तुम्हारे दुरभाग मेरी इच्छा से नहीं आए क्योंकि सारी सक्तितों तुम्हारे ही पास थी जिन विचारों और कर्मों के वज़ा से तुम कचरी के धेर पर पड़े हुए थे वे सभी तुम्हारे ही थे, मेरे नहीं थे तुम्हारी छोटी प्रकृति के मान से मेरे 37 साली उपहार बहुत बड़े साबित हुए अब तुम उचे और समझदार हो गए हो और अब इस धर्ती के सभी फल तुम्हें मिलना चाहिए यह जान लो कि तुम आदमी ही नहीं हो बलकि महान आदमी बन सकते हो तुम में महान चमतकार करने की छमता है तुम्हारी संभावना ओसीमित है मेरी बनाई इस रिस्टी में तुम्हारे अलावा किस दूसरे प्रानी ने अगनी को अपना गुलाम बनाया है किसने गुर्टवाकर्शन को जीता है किसने आस्मान को चीरा है किसने बिमारी और महमारी और अकाल को जीता है अपने आपको फिर कभी छोटा मत समझना जिंदिगी के बचे कुछे टुकडों से कभी संतुष्ट मत होना आज के बाद कभी अपनी प्रदिभा को मत छिपाना उस बच्चे को याद करो जो कहता है जब मैं बड़ा बच्चा बन जाओंगा और उसके बाद बड़ा बच्चा कहता है जब मैं और बड़ा हो जाओंगा और जब वो बड़ा हो जाता है तब वो कहता है जब मेरी साधी हो जाएगी और साधी के बाद क्या होता है इसके बाद वो विचार बदल कर यू हो जाता है जब मैं रिटायर हो जाऊंगा और फिर रिटायर्मेंट आता है और वो पलट कर अपने पिछले जीवन की तरफ देखता है वो पच्टाता है और सूचता है कि उसने कितने सारे अवसर गवा दिये और अब उसके हाथ में कुछ भी नहीं बचा इस दिन का आनंद लो आज ही कल भी और परसो भी तुमने दुनिया का सबसे महान चमतकार कर दिखाया है तुम जीवित मिर्टियों से वापस लोट आए हो अब तुम कभी आत्मनिया से पीडित नहीं रहोगे और हर नया दिन तुम्हारे लिए चुनावती और आनंद लेकर आएगा तुम्हारा फिर से जन्म हुआ है परन्तु पहले की तरह तुम असफलता और निरासा या सुख और सफलता में से किसी एक का चुनाव कर सकते हो चुनाव तुम्हारा है चुनाओ पूरी तरह से तुम्हारा है मैं पहले की तरह सिर्फ देख सकता हूँ गर्व से या दुख से सुख और शफलता के इन चार नियमों को याद रखना अपने वर्दानों को गिने अपनी दुरलवता को सावित करें एक और मिल चले अपनी चुनाओ की सत्ती का समझदारी से इस्तमाल करें और हाँ इन चारो नियमों के साथ एक बात और इन सभी को प्रेम से करें या प्रेम आपके लिए हो बाकी लोगों के लिए हो और मेरे लिए हो अपने आसु पोश्ट आ लिए आगे हाथ बढ़ाईए मेरा हाथ पकड़िए और सीधे खड़े हो जाईए आप जिन कबर के कपड़ों में बंधे हुए हैं उनके बंधन से मैं आपको मुक्त करता हूँ इस दिन मैं आपको यह प्रमान पत्र देता हूँ आप इस दुनिया के सबसे महान चमतकार है मैं सूचता हूँ कि आफिस में क्रिसमस की जो पार्टियां होती है वो नहीं होना चाहिए परिसान आदमे अपना गम गलत करने के लिए इस दिन थोड़ा ज़्यादा पी लेता है और तमासा खड़ा कर देता है लड़ता जगरता है या फिर बेहोसी की हालत में कार चला कर अपनी या किसी दूसरे की जान ले लेता है इस तरह के घटनाओं को रोकने क्या कोई तरीका नहीं है वो विचारा अपने कुंठाओं दमित इच्छाओं और दुख के कारण ज़्यादा पी लेता है मैं जानता हूँ मैंने भी यही मुर्खता दो बार की है बहुत पहले इसके अलावा थंडी बत तक ओफिस के गलीचे पर अपने स्थाई निसान छोड़ जाती है जिसे किसी प्रकार पूरी तरह साफ नहीं किया जा सकता हर साल मैं संकल्प लेता हूँ हाम तोर पर क्रिस्मस के बाद कि पहले कारे दिवस पर कि अब हमारे ओफिस में पार्टी नहीं होगी हम मुर्खता पून ढंक से खर्च करने के बज़ाए इस पैसे को किसी जरूरतमन परिवार को दान में दे देंगे और हर साल जब पार्टी मनाने की योजना बनाने वाली समीतिया बनती है तो मैं कमजोर पढ़ जाता हूँ और विना विरोध के हार मान लेता हूँ और ऐसा होने देता हूँ इसलिए जब रिकॉर्ड प्लेयर पर खराब आवाज में वाइट प्रिसमस गीत की धजिया उड़ रही थी तो मैंने दो पैग पिये और मुस्कराने की कोशिस की फिर मैं चहल कदमी करने लगा लोगों के कंदों पर हाथ रखते हुए और गाल चुमते हुए मैं अपने आपको किसी जासूस की तरह महसूस कर रहा था मैं बार-बार खुद को तसलिदे रहा था कि सभी लोग सही सलामत घर पहुँच जाएंगे और वे रास्ते में और सराब पीने के लिए नहीं रुकेंगे मैंने 20 डॉलर के नोट को पहले ही क्रिस्मस कार्ट के साथ पैट की डिस्क पर रख दिया था दहां सफाई करने वाले की नजर निशित रूप से पढ़ जाए मैं सराब के अपने आखरे गिलास को अपने ओफिस में लेकर गया मैं ठक कर सोफे पर बैठ गया गिलास को मैंने मेज पर रख दिया गिलास को घूरते समय मैं जैसे समूहित हो गया साइमन हमने सेरी के जो गिलास इकठे भरे थे और खाली किये थे साइमन साइमन तुम कहा हो अचानक मैंने एक फैसला किया और अपनी डेस्क पर गया, मैंने अपने टेलिवीजन इंडेक्स गैजिट पर एक बटन दबाया, और फ्रेड फेल का नमबर लगाया, जब मैंने कहा, हैपी क्रिस्मस, तो वो ततकाल मेरी आवाज पहचान गया, ओग, तुम्हारी आवाज सुनकर कितना अच्छा लग रहा है, तुम कैसे हो, सिकागो का मौसम कैसा है, यहाँ पर बर्फ गिर रही है, यहाँ पर दो दिन से पानी गिर रहा है, मुझे लग रहा है, जैसे लॉंग आइलेंड दूबने वाला है, तो मियामी की तरफ चले है, और तुम्हारे क्या हाल है, हमारे यहाँ ओफिस की क्रिस्मस पार्टी, अभी हाल ही में खत्म हुई है, और तुमने कुछ पैग पी लिए, और थोड़े भावख हो गए, और तुम्हें अपने पुराने प्रकासक की याद आ गई, यह सब तो सही है, परन्तु एक और का पॉक्सों में इतने व्यस्थ हो गए हो, कि तुम्हारे पस अब और लिखने के फुर्सत ही नहीं है, तुम क्या करना चाते हो, पुछ तक किस बारे में है, मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, मैं इसे किसी तरह से नहीं समझा सकता, न तो फोन पर, नहीं आमने सामने की मुल यह सब मत पूछो, क्या यह, दे ग्रिटिस सेल्समेन इन दे वर्ल्ड की तरह ही है, उससे भी बढ़िया, मुझे इसमें कल्पना की उड़ान नहीं भरना पड़ेगा, ठीक है ओग, मैं जानता हूं कि तुम पर दबाव डानने से कोई फाइदा नहीं होगा, तुम्हें कॉ नवरी 1975 लिख लीजिए, इसका मतलब है, आज से एक साल और एक महीने बाद, तुम्हें इतना लंबा समय चाहिए? हाँ, ठीक है, इसे पक्का समझो, हमारा रिस्ता कितना अच्छा है, मुझे हैरत होती है कि कितने प्रकासक इस तरह पुस्तकों के कॉंट्रेक्ट देते हों जबकि उन्हें यह भी पता नहीं होगा कि वे क्या खरीद रहे हैं, मिलर के प्रकासक, वैलेस के प्रकासक, अब डाइक के प्रकासक, फाॉस के प्रकासक, मिशनर के प्रकासक, हैरियेट के प्रकासक, मेरी कृस्मस ओग, तुम्हें वी फ्रिड, I love you, I love you too, जब मैं ऑफिस स बाहर निकला तो बाहर बहुत अंधिरा था बर्फ अब भी गिर रही थी और मैं पार्किंग इस्थल तक अपने पैरों के निशान छोड़ता हुआ गया मुझे अपने भीतरिक जलते हुए खालीपन का एहसास हुआ और मैं जानता था इसका कारण क्या था पार्किंग इस्थल के पार मैं उस अपार्टमेंट को देख सकता था जहां मैंने इतने सुकद घंटे गुजा रहे थे गिरते हुई बर्फ में यहां वा रौसनी की चमप दिखाई दे रही थी इस समय तक हम लोग एक दूसरे को मेरी क्रिस्मस कह रहे होते और गिलास टकरा रहे होते और उसकी सुन्दर आवाज मेरे कानों में टकरा रही होती जब उसने मेरे खरीदे हुए तौफे को खोला होता साइमन, साइमन मुझे तुम्हारी याद आ रही है मैं जोर से बोल रहा था हवा से और गिरती हुई बर्फ से फिर मैं उन आसुओं और सिसिक्यों से लड़ने लगा जो अंदर से बाहर निकलने की कुशिस कर रही थी मैं पूरी तरह अकेला था और मैं हार गया मैंने अपनी कार की चाविया टोटो ली और दर्वाजे को खुला मैंने चावि को लगाया तभी अचानक मेरे मन में इच्छा होई कि एक और पैग पी लिया जाए परन्तु मैं जानता था कि क्या होगा एक पैग की जगर बीस पैग हो जाएंगे और चाहे मैं कितने ही बार में क्यों न चला जाओं मुझे सैमन कहीं नहीं मिलेगा मैंने अपनी कार को पीछे किया और बाहर के दर्वाजे के तरफ तेजी से काटा इसकी टायर ताजी की रिबर्थ पर आवाज करते हुए चल रहे थे मैंने अपनी खिडकी खोली और अपनी चावी को गेट खोलने के छेद में घुमाया गेट खोल गया और आस्मान के तरफ उठ गया मैंने गियर बदले और गेट की नीचे से होता हुआ बाहर निकलाया मेरी कार की हेडलाइट दूसरी मंजिल के अपार्टमेंट की खिडकी पर पड़ी जहां अंधेरा था मैंने अपनी आँख जबकाई और अपने सेर को हिलाया मैंने दुबारा देखा मेरी हेडलाइट की रौसनी एक बार फिर खिडकी में रखे बॉक्स पर पड़ी मैं आसा करता हूँ कि ये किताब अपको बहुत अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी नहीं लगी तो हो सकता है कि मेरे बोलने की सैली सही अच्छी नहीं लगी होगी क्योंकि ओग मेंडिनों ने सच मुछ बहुत ही जबरजस्त बुक लिखी है और मैं आपसे आगरा करता हूँ कि अगर सच में आपको ये बुक बहुत ही अच्छी लगी तो आप ये बुक खरीद कर ओग मेंडिनों को मोटिवेट करो हो जिससे वो इससे भी भेतरीन किताब लिखें मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा आप वहां से प्रांथना करते हो या प्रांथना में बिलीव करते हो तो एक बार औग मेंडिनों के लिए भी प्राथना करना थैंक यू